हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास ट्वेल्थ का अंतिम One Shot जिसका नाम है प्रायिकता। ठीक है, तो आज क्लास ट्वेल्थ का अंतिम चैप्टर का आज हम लोग One Shot रिवीजन करने वाले हैं। प्रायिकता का, probability का One Shot हम लोग रिवीजन करने वाले हैं। बेसिकली लास्ट चैप्टर है, इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इससे पहले हमने रैखिक प्रोग्रामन का One Shot देखा था, आसान सा चैप्टर था, एक डेढ़ घंटे का One Shot था। ये चैप्टर थोड़ा लॉन्ग होगा, इसमें हमारे पास तीन एक्सरसाइज है। पहली एक्सरसाइज में हमें बात करनी है सह प्रतिबंध प्रायिकता के बारे में, कंडीशनल probability के बारे में, फिर प्रायिकता का गुणन और स्वतंत्र घटनाओं पर आधारित प्रश्न दिए गए उनकी बात करेंगे, और लास्ट में अंतिम टॉपिक हमारा बचता है वेज प्रमेय। ठीक है, तो तीनों से ही क्वेश्चन आते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि किसी एक से ज्यादा इंपॉर्टेंट है दूसरा कम इंपॉर्टेंट है। वेज प्रमेय इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बस एक कारण ये है कि इससे लॉन्ग क्वेश्चन बनता है, इससे मतलब क्वेश्चन एक तो आएगा ही, कंफर्म है। इन दोनों से भी क्वेश्चन तुम्हें मिलेंगे, इससे शॉर्ट क्वेश्चन बनता है, इससे भी शॉर्ट क्वेश्चन बनता है, और छोटे क्वेश्चन भी बनते हैं, दो या तीन मार्क्स के भी क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, लॉन्ग क्वेश्चन इनसे कम बनते हैं इन टॉपिक से, वेज प्रमेय से लॉन्ग क्वेश्चन बनने का टाइम ज्यादा रहता है। ठीक है, तो अब दो वैसे, वैसे भी दो पार्ट अपने कम हो गए हैं, प्रायिकता बंटन वगैरह के बारे में हमें नहीं पढ़ना है, हमारा सिलेबस में नहीं है। यही तीन चीजें हैं, बेहद इंपॉर्टेंट है। फिर भी थोड़ा सा लॉन्ग होगा क्योंकि मैं डिटेल में ही पढ़ाऊंगा, ऐसा नहीं है कि कुछ ऊपर ऊपर जाएगा, सब कुछ डिटेल में ही चलेगा। प्रायिकता हम लोग टेंथ से पढ़ते चले आ रहे हैं, टेंथ में भी रहती है, इलेवंथ में भी है और ट्वेल्थ में भी है। ट्वेल्थ वाली प्रायिकता की ही हम बात करेंगे। बेसिक हम लोग मानते हैं कि बेसिक इंट्रोडक्शन आपका क्लियर है, तो एकदम बहुत ज्यादा बेसिक में नहीं, लेकिन इतन, जितना ट्वेल्थ में है उसका पूरा पार्ट आपका कवर हो जाएगा और एकदम सब चीजें क्लियर हो जाएंगी। बस आराम से आप पूरे लेक्चर को अच्छे से मन से देखिए। ठीक है, पूरे लेक्चर को आप एक बार अटेंड कर दीजिए, आपका पूरा probability का रिवीजन हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, तो मैं स्टार्ट करता हूं बिना किसी देरी के। लास्ट लेक्चर है और इसको जल्द ही कंप्लीट करना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा लॉन्ग होगा One Shot, तो ज्यादा मैं इधर उधर की बातें ना करते हुए सीधे अपना लेक्चर को स्टार्ट करता हूं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। बेसिकली सबसे पहले जो टॉपिक है, सबसे पहला जो पार्ट है हमारे पास सह प्रतिबंध प्रायिकता, कंडीशनल प्रॉपर्टी के बारे में। कंडीशनल probability क्या होती है, तो सह प्रतिबंध प्रायिकता होती क्या है, इसमें बेसिकली दो चीजें हैं हमारे पास। दो चीजें कौन कौन सी है? एक मान लो हमारे पास कोई दो घटना है, एक हमारे पास घटना ए है, ये हमारे पास एक घटना ए है, यहां से मैं लिख लेता हूं घटना ए, ठीक, और एक मान लो हमारे पास घटना बी है। दो घटनाएं हमारे बेसिकली हमारे पास। एक हमारे पास मान लो ए घटना है, ए भी एक घटना है और बी भी एक घटना है, दो हमारे पास घटना है। घटना मतलब कोई इवेंट है, कुछ भी है, घटना कुछ भी हो सकती, उन्हीं घटनाओं के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो बेसिकली हमारे पास दो घटनाएं, एक घटना ए है और एक घटना बी है। तो इसमें दो फार्मूले होते हैं, डायरेक्ट फार्मूले की ही बात करते हैं। एक होता है पी ए बटे बी, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है पी ए बटे बी की जो ऊपर लिखा है उसके घटित होने की प्रायिकता जो नीचे लिखा है जबकि वो घटना घट चुकी हो। कहने का मतलब ये है घटना ए के घटित होने की प्रायिकता, घटना ए के घटित होने की प्रायिकता, होने की प्रायिकता जबकि घटना बी घट चुकी हो। कहने का मतलब यह है कि जैसे जो नीचे लिखा है वह घटना घट चुकी होगी और ए इसकी हमें प्रायिकता ज्ञात करनी होगी। इसी प्रकार दूसरा फार्मूला हमारे पास होता है पी बी बटे ए का। पी बी बटे ए में कुछ खास अंतर नहीं है, बस वही सेम चीज है। इस बार बी ऊपर है तो कहने का मतलब है बी के घटित होने की प्रायिकता जबकि घटना ये घट चुकी हो, सीधी सी बात है। तो बेसिकली इसमें दो ही फार्मूले हैं हमारे पास, एक हमारे पास ये जो हमने ऊपर देखा, एक ये हमारे पास। इसमें क्या है, इसमें ये हमें देखना है, ये हमारे पास हो गई घटना बी और ये हो गई घटना ए। ठीक, दो प्रकार के फार्मूले, इन्हीं पर हमारे पास क्वेश्चंस है। आसान से फार्मूले, इनका फार्मूला होता क्या है, इन दोनों बातों का मतलब तो आपने समझ लिया। मतलब बी होता है जो नीचे लिखी है वो घट चुकी है, यहाँ पे ए नीचे लिखी है तो ए घट चुकी है। आप जिसको मानोगे, बेसिक बात यह है कि आपने घटना ए वो मान ली जो घटना की आपको प्रायिकता निकालनी है, बी घटना तुमने वो मान ली जिसकी प्रायिकता हमें घट चुकी है, तो ये वाला फार्मूला लगेगा। अगर तुमने यहाँ पर बी को मान लिया कि बी ऐसी प्रायिकता है जिसको हमें निकालना है जबकि ए घट चुकी है, तो ये फार्मूला लगेगा। फार्मूले अलग अलग नहीं, फार्मूले सेम है, बस लिखने के दो पैटर्न हो सकते हैं, वो पैटर्न मैंने बताए। फार्मूले एक ही प्रकार से बनेगा, ये पी ए बटे बी इक्वल टू हमारे पास होता है पी ए इंटरसेक्शन बी और बटे का पी बी। कहने का मतलब है जो हमारे पास दो घटनाएं हैं उनका ऊपर इंटरसेक्शन रहेगा, नीचे सेम इसकी प्रायिकता आ जाएगी। अगर ये पी बी बटे ए है तो कहने का मतलब ये है कि ऊपर तो सेम रहेगा, चाहे ए इंटरसेक्शन बी लिखो चाहे बी इंटरसेक्शन ए लिखो, दोनों का मतलब एक होता है। चाहे ए इंटरसेक्शन बी लिखो चाहे बी इंटरसेक्शन ए लिखो, दोनों बातों का एक मतलब होता है। तो ऊपर तो इन दोनों का हमारे पास क्या हो गया, ऊपर दोनों का इंटरसेक्शन हो गया, नीचे वो प्रायिकता जिसकी हमें घटना घट चुकी है, तो नीचे जो पी ए लिखा वो डायरेक्टली नीचे आ जाएगा। यही दोनों फार्मूले हैं, इन्हीं पर आधारित कुछ क्वेश्चन है, उनकी हम बात करते हैं। पहले डायरेक्ट फार्मूले पर आधारित कुछ क्वेश्चन बनते हैं जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू में, या एक मार्क्स बहुत ज्यादा दो तीन पार्ट में दे देगा तो दो मार्क्स के क्वेश्चन में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो मैं अब करने वाला हूं। ठीक है, और इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन तो पक्का ही आएगा, एक मार्क्स में तो एक पक्का ही मान लो, किस्मत अच्छी रही तो दो मार्क्स में आ जाएगा क्योंकि सिंपल है तो आसानी से हम कर भी लेंगे। देखो कैसे करना है, जैसे कि ये क्वेश्चन है हमारे पास, पीए दिया गया है, पीबी दिया गया है, पीबी बटे ए भी हमें ज्ञात करना है, पी बी बटे ए हमें दिया गया है और ज्ञात कीजिए क्या, P A intersection B, P A बटे बी और पी ए यूनियन बी, तीन चीजें हमें ज्ञात करनी है। फार्मूला एक ही है, उसी फार्मूले से सारी चीजें निकलेंगी। कैसे, देखो तीसरा क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन में हमें क्या क्या दे रखा है, हमें पी ए दे रखा है, मैं लिख लेता हूं जो जो दिया है, जीरो दशमलव आठ, हमें पी बी दिया है, पी बी हमें कितना दिया है जीरो दशमलव पांच, और पी बी बटे ए दिया है, तो पी बी बटे ए कितना दिया है, पी बी बटे ए दिया है हमारे पास जीरो दशमलव चार। तो सबसे पहले इसी का फार्मूला खोल देते हैं, पी बी बटे ए का, पहले पार्ट की बात कर लेते हैं। फर्स्ट पार्ट, पी बी बटे ए का फार्मूला होता क्या है वैसे, पी बी बटे ए का फार्मूला होता है पी ए इंटरसेक्शन बी, ऊपर तो दोनों का इंटरसेक्शन रहता है, नीचे हमारे पास सिंपल वही आ जाता है जो नीचे लिखा है। तो पी ए, पी बी बटे ए जीरो दशमलव चार दिया है, ये हमारे पास क्या है, पी ए इंटरसेक्शन बी, और पी ए हमारे पास क्या है, ये हमारे पास दी है प्रायिकता जीरो दशमलव आठ, तो यहां से हम निकाल देते हैं इसकी प्रायिकता, ये कितनी आ जाएगी, इसको ऊपर ले लेते हैं, यहीं पे निकाल देते हैं, ठीक। तो यहां से इसका इधर गुणा कर दो तो पी ए इंटरसेक्शन हमारे पास बी जो हमारे पास आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, आठ चौको बत्तीस, तो जीरो दशमलव तीन दो आ जाएगा। तो पी ए इंटरसेक्शन बी कितना आ गया, जीरो दशमलव तीन दो, पहले पार्ट का आंसर हो जाएगा सीधे, ठीक। दूसरे पार्ट में हमें पी ए बटे बी निकालना है, पी ए बटे बी, तो पी ए बटे बी का मतलब क्या हो गया, पी ए बटे बी का मतलब हो गया पी ए इंटरसेक्शन बी और बटे में हमारे पास क्या हो जाएगा, पी बी। अब ए इंटरसेक्शन बी तुम पहले ही निकाल चुके हो, ये जीरो दशमलव तीन दो, बस रख दो वैल्यू, आंसर आ जाएगा। तो पी ए बटे बी ये हमने कितना निकाला, जीरो दशमलव तीन दो, और पी बी हमारे पास प्रायिकता दी गई है जीरो दशमलव पांच, ठीक, दशमलव हटाया जीरो लगाया, तो पी ए बटे बी हमारे पास कितना आ जाएगा, सीधे निकाल लो, आठ चौको बत्तीस, अठ पंचालीस, चार बटे पांच आ गई। क्लियर, कोई दिक्कत? डायरेक्ट फार्मूले पर है, यही एक फार्मूले, उन्हीं से इंटरसेक्शन कभी पूछ रहा होगा, कभी तीन चीजें दे के दूसरी चीज पूछ रहा होगा, कभी दो चीजें दे देगा तो चौथी चीज पूछ रहा होगा। इसी प्रकार से क्वेश्चन करने हैं। तीसरे पार्ट में हमें क्या निकालना है, यूनियन। तीसरे पार्ट में यूनियन निकालना है। यूनियन का एक फार्मूला तुमने पढ़ा था समुच्चय का, पी ए यूनियन बी बराबर क्या होता है, ये होता है P A plus P B और माइनस का पी ए इंटरसेक्शन बी, याद है ना? ये सिंपल फार्मूला हम लोगों ने पढ़ा हुआ था इलेवेंथ क्लास से, समुच्चय चैप्टर में भी था कि एन ए यूनियन बी होता था तो N A plus N B minus N A intersection B करते थे, बस वही फार्मूला लगाना और कुछ नहीं। तो पी ए यूनियन बी बराबर क्या आ जाएगा, पी ए हमारे पास प्रायिकता जीरो दशमलव आठ है, पी बी हमारे पास प्रायिकता जीरो दशमलव पांच है और पी ए इंटरसेक्शन जीरो दशमलव तीन दो है। इसको कैलकुलेट कर लेना, जो आएगा वही आंसर है आपका, ठीक। तो यही डायरेक्ट क्वेश्चन हमारे पास बनते हैं जो हमारे पास फार्मूले पर आधारित होंगे, जो ये दो फार्मूले, इन्हीं दोनों फार्मूले पर डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं इस प्रकार से, समझ गए ना। ये तीन पार्ट में है, ऐसे ही पार्ट के क्वेश्चन पूछेगा, कभी कुछ दे देगा कभी कुछ पूछ लेगा, बाकी फार्मूला यही है, इसी पर आधारित क्वेश्चंस करने हैं। थोड़ा सा समुच्चय का पार्ट हमें रिवाइज होना चाहिए, बस उसी पार्ट से हम सारे लोग क्वेश्चन ये कर लेंगे। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, एक और क्वेश्चन ऐसा ही करते हैं, जैसे ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन दिया गया है, इसी प्रकार का है लेकिन थोड़ा सा अलग है, इसमें कुछ नया सीखने को भी हमें मिलेगा। कह रहा है क्वेश्चन में, कह रहा है एक न्याय पासे को उछाला गया, घटना ई है एक हमारे पास, एक घटना एफ है, एक जी है। अच्छा, एक पासा अगर उछाला जाता है तो सैंपल स्पेस जो बनता है वो क्या होता है, एस, मतलब कि कुल जो परिणाम संभव परिणाम आते हैं वो क्या होगा, पासा उछाला जाएगा या तो एक आएगा या दो या तीन या चार या पांच या छह, यही आएगा। इसमें से हमें ई एक घटना दे रखी है, ई घटना में कितने अवयव हैं, कौन कौन से अवयव हैं, एक तीन और पांच है, ठीक।
एक हमारे पास घटना एफ दे रखी है, इसमें अवयव कौन से हैं, दो और तीन है। ठीक, कह रहा है जी घटना है जिसमें दो तीन चार पांच है, दो तीन चार पांच। ठीक, ये इतनी चीजें हमें क्वेश्चन में गिवन है, जो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है। न्याय पासा उछालने की वजह से हमने क्या निकाल लिया, हमने सैंपल स्पेस निकाल लिए एस, फिर इसके बाद हमने ई एफ जी लिख लिए जो क्वेश्चन में गिवन है। अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन का पार्ट, जिसमें हमें क्या क्या निकालना है उसकी अगर हम बात करें, पहले पार्ट की बात कर लेते हैं। पहले पार्ट में कह रहा है हमें पी ई बटे एफ और एफ बटे ई दोनों निकालने, तो पहले पी ई बटे एफ की बात कर लो, आराम से डायरेक्ट फार्मूला लगाएंगे आंसर आ जाएगा। तो पी ई बटे एफ क्या होता है, पी ई इंटरसेक्शन एफ, क्योंकि ऊपर दोनों का इंटरसेक्शन, जो भी घटनाएं लिखी उनका इंटरसेक्शन, नीचे जो घटना लिखी उसकी प्रायिकता डायरेक्ट। ठीक, अब पहले हमें क्या जरूरत पड़ेगा, E intersection F. E intersection F का मतलब क्या है कि दोनों के कॉमन अवयव ई और एफ के, कोई कॉमन अवयव दिख रहा है ई और एफ में? हाँ, ये तीन दोनों में कॉमन है। इंटरसेक्शन तो निकाल लेते हैं ना यार, सर्वनिष्ठ जो दोनों में कॉमन हो, तो ये तीन इसमें कॉमन था, तो तीन एक अवयव आ गया। तो सिंपल हमारे पास इसकी प्रायिकता क्या आ जाएगी, एक अवयव अनुकूल परिणाम एक, कुल परिणाम छह, तो एक बटे छह, यही तो हमें पता है ना। पी ई इंटरसेक्शन एफ क्या होगी, तो उसके अवयव लिखे, एक अवयव है इसमें तो एक अवयव इसमें, छह टोटल अवयव, अनुकूल बटे कुल, तो एक बटे छह। पी एफ कितना हो जाएगा, एफ में अवयव कितने हैं, दो, दो बटे छह, तो दो बटे छह आ जाएगा यहां से। ठीक, ये ऊपर गया, ये इधर गया, छह से छह गया, <coughs> तो सॉरी हमारे पास कितना आंसर आ गया, एक बटे दो, तो एक बटे दो इसका राइट आंसर हो गया। दूसरा आ जाओ, दूसरा इसी का, अच्छा इसी का सेकेंड पार्ट है, इसमें सेकेंड पार्ट में क्या कह रहा है, पी एफ बटे ई, पी एफ बटे ई, पी एफ बटे ई में क्या करोगे, देखो पी एफ इंटरसेक्शन ई बटे पी ई, देखो चाहे ई इंटरसेक्शन एफ लिखो चाहे एफ इंटरसेक्शन ई लिखो, दोनों बातों का मतलब एक ही है। ठीक है, अलग अलग कुछ भी नहीं है, चाहे ए और एफ का, ई और एफ का इंटरसेक्शन लोगे, चाहे एफ और ई का लोगे, अवयव तो सेम ही आएंगे। तो पी इंटरसेक्शन एफ तो अभी हमने निकाला ही था, वही है एक बटे छह। पी ई इस बार कितना है, पी ई मतलब हो गया तीन बटे छह, क्योंकि इसमें तीन अवयव है, तो तीन बटे छह, छह से छह गया, मतलब कि एक बटे तीन आ गई प्रायिकता। समझ गए ना? तो ये हो गया पहला पार्ट। इसी के सेकेंड पार्ट पे चलते हैं। सेकेंड पार्ट में देखो क्या निकालना है, पी ई बटे जी, तो ई बटे जी के साथ क्या हो जाएगा, ऊपर दोनों का इंटरसेक्शन, ई इंटरसेक्शन जी, नीचे हमारे पास क्या हो जाएगा, पी जी। ठीक, तो ई इंटरसेक्शन जी हमें जरूरत पड़ेगा, तो ई इंटरसेक्शन जी इधर निकाल देते हैं, ई इंटरसेक्शन जी। तो ई इंटरसेक्शन जी में कौन कौन से अवयव आ जाएंगे, ई इंटरसेक्शन ई और जी में देखो एक तीन पांच, एक तीन, तीन और पांच आ जाएगा केवल, तीन और पांच इनके इंटरसेक्शन में आ जाएगा, तीन यहां पर भी, पांच यहां पर भी, तीन यहां पर, पांच यहां पर भी। तो सीधे फार्मूले में वैल्यू रखो, तो तीन बटे पांच मतलब कि ये आ गया दो बटे छह, इसमें दो अवयव है। पीजी, जी में कितने अवयव है, जी में चार, चार बटे छह, ये प्रायिकता कितनी आ जाएगी, एक बटे दो आ जाएगी। ठीक, लास्ट वाली कौन सी बचती है, पी जी बटे ई, ये आसान क्वेश्चन है, फर्जी क्वेश्चन है, तुम लोग कर लोगे वैसे। जी इंटरसेक्शन ई करो, फिर हमारे पास पी पी ई कर दो, ये तो फर्जी क्वेश्चन है, कर लोगे। ऊपर तो ये हमने निकाल ही लिया था दो बटे छह, पी ई का मतलब क्या हो गया, ई मतलब हो गया तीन, तीन बटे छह, छह से छह गया मतलब दो बटे तीन आ गई प्रायिकता। कर लेंगे ना ये डायरेक्ट जो पहला और सेकंड पार्ट है वो तो आराम से कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं। ये भी और ये भी डायरेक्ट फार्मूले पर क्वेश्चन है, सारी चीजें इधर गिवन है, जो जरूरत पड़ेगा वो तुम निकाल लोगे इन सेट के माध्यम से और आराम से निकाल दोगे। थोड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट तीसरा वाला है, ये थोड़ा स्टार मार्क करेंगे इसे, ये थोड़ा अच्छा पार्ट है, इसमें कुछ नया सीखने को मिलेगा। इसमें देखो डायरेक्ट नहीं लिखा, इसमें अंदर भी यूनियन लगा रखा है, इसमें अंदर भी इंटरसेक्शन लगा रखा है, फिर निकालने को कहा है, लेकिन है आसान, कर लेंगे इसको। सेकेंड पार्ट को मैं सेकेंड पेज पे लिखता हूं। जैसे तीसरे पार्ट की अगर बात करी जाए तो तीसरे पार्ट में कह रहा है हमें क्या निकालना है, पी ई, एक्चुअल में हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है P E union F, P E union F और बटे में क्या है जी, तो बटे में जी लगा दो। अभी जैसे फार्मूला बना रहे थे वैसे बनाएंगे, जो ऊपर है नीचे दोनों का इंटरसेक्शन, तो ऊपर तो आ जाएगा इन दोनों का इंटरसेक्शन, मतलब ई यूनियन एफ और इनका इंटरसेक्शन किसके साथ, जी के साथ, और बटे में पीजी। तो हमें कुछ खास करना नहीं है, सिंपल बात समझो। अब हमें करना क्या है, हमें ई यूनियन एफ निकालना पड़ेगा, उसका इंटरसेक्शन जी के साथ निकालना पड़ेगा, फिर उसकी प्रायिकता निकाल देंगे। तो ई यूनियन एफ हमारे पास क्या होगा, देखो इधर देखो, ई यूनियन एफ यहां पे मैं लिख देता हूं ई यूनियन एफ। तो ई यूनियन एफ में कौन से अवयव आ जाएंगे, ई यूनियन एफ कहां पे है, ई और एफ, ये एक दो तीन पांच, एक दो तीन पांच, यही अवयव आ जाएंगे। क्या गए, ई ये है और एफ ये है, तो एक दो तीन पांच, और इसका इंटरसेक्शन ले लो जी के साथ, इसका इंटरसेक्शन ले लो ई यूनियन एफ का इंटरसेक्शन ले लो जी के साथ, तो इंटरसेक्शन ले लो जी के साथ, जी कहाँ पे है ये, तो यहां से देखो दो है, दो है, तीन है, तीन है, पांच है, पांच, तो दो तीन पांच आ जाएगा। ठीक, एक छोड़ के बाकी आ जाएंगे, एक नहीं है इसमें तो दो तीन पांच आ जाएगा। तो एक्चुअल में इसमें तीन अवयव आ गए। अब इसमें तीन अवयव आ गए, टोटल तो हमारे पास छह ही है सैंपल स्पेस में। पीजी हमें पता ही है ये कितने हैं, चार बटे छह, तो सिंपल एक दो तीन चार, तो ये हो जाएगा चार बटे छह, छह से छह गया, सीधा प्रायिकता आ गई तीन बटे चार। कहने का मतलब ये है, यहाँ पर थोड़ा स्पेशल बात ये है कि जैसे हमें ये निकालना था कि ई यूनियन एफ बटे जी, तो आप इन दोनों का वैसे ही इंटरसेक्शन लेंगे बटे ये, ये पार्ट हमें निकालना पड़ेगा, सेट हमें दिए गए, आराम से निकाल लेंगे और आंसर आ जाएगा। इसी का अगला पार्ट क्या है जिसमें हमें निकालना है पी ई इंटरसेक्शन एफ, यहां से हो जाएगा P E intersection F intersection F और बटे में जी। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पी ई इंटरसेक्शन एफ और इंटरसेक्शन हो जाएगा हमारे पास जी के साथ, और बटे में तो पी जी है ही।
अब तीनों का इंटरसेक्शन चाहिए, देखो ई इंटरसेक्शन एफ में कौन से अवयव है, यहाँ इसे मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, ई इंटरसेक्शन एफ में कौन से अवयव है, सिर्फ तीन है, ठीक। इसका इंटरसेक्शन जी के साथ दोगे उसमें भी तीन आएगा, ये ये ये, इन तीनों में इंटरसेक्शन देखो तो तीनों में कौन सा अवयव कॉमन है, सिर्फ तीन है इन तीनों में कॉमन, तो तीन कॉमन है तो सिंपल प्रायिकता इसकी हो जाएगी एक बट्टे छह, पीजी की प्रायिकता चार बट्टे छह, छह से छह गया मतलब एक बट्टे चार इसका आंसर हो जाएगा डायरेक्ट, ठीक। तो ये हमारे पास वो क्वेश्चन हो गए जो डायरेक्टली फार्मूले पर आधारित है, जो हमने पीछे ये दो फार्मूले पढ़े इन्हीं पर आधारित ये क्वेश्चंस हो गए, ठीक है। यहां तक बात क्लियर सभी को, कोई डाउट तो नहीं यहां तक, कोई समस्या तो नहीं किसी को भाई? चले आगे। अब फार्मूले के आधार पर ये क्वेश्चंस हो गए हम लोगों के। इसके अलावा जो इनके थ्योरी रूप में क्वेश्चन बनते हैं कि सह प्रतिबंध प्रायिकता में क्या होगी, हमारे पास हमें पता है जो ऊपर लिखा होता है इसकी ज्ञात करनी होती है, जो नीचे लिखा होता है उसकी प्रायिकता घट चुकी होती है। जैसे तीसरा उदाहरण मैंने लिखा हुआ है, तो इन क्वेश्चंस में हम क्या करेंगे, जैसे हमें किसी क्वेश्चन में क्या है, किसी क्वेश्चन में हमें यह दिया गया है कि ये क्वेश्चन है, जैसे बात समझो, क्वेश्चन को पढ़ के फिर समझते हैं। कह रहा है एक बक्से में दस कार्ड है, एक से दस तक पूर्णांक लिखे हुए हैं। एक बक्सा है उसमें कोई दस कार्ड रहे होंगे और एक से दस तक के उसमें पूर्णांक लिखे हैं। कहने का मतलब ये है कि मतलब इसमें टोटल सैंपल स्पेस अगर तुम लिखना चाहो तो ऐसे कार्ड होंगे एक दो तीन चार ऐसे लिखे हुए, टोटल दस पूर्णांक लिखे एक से लेके दस तक के, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। उन्हें अच्छी तरह से मिलाकर, इन्हें आपस में सफल करके मिलाकर इस बक्से से एक कार्ड यादृच्छा निकाला जाता है। इस बक्से से एक कार्ड रैंडमली निकाला, यादृच्छा मतलब रैंडमली बिना देखे, ऐसे मैंने देखा और निकाल लिया एक कार्ड, ठीक है। और यदि यह ज्ञात हो कि निकाले गए कार्ड की संख्या तीन से अधिक है तो इसकी स, इस संख्या के सम होने की प्रायिकता बताओ। इसमें हमेशा क्या होगा, क्वेश्चन में याद रखना, क्वेश्चन पढ़ते टाइम तुम्हें समझ जाना है कि एक घटना तुम्हें दी होगी और एक घटना के निकालने की बात कर रहा होगा। जो घटना तुम्हें दी होगी उसे हम घटना बी मानकर चलेंगे। ऐसा नहीं है कि घटना ए नहीं मान सकते, मान सकते हैं। हम एक ही फार्मूले की बात करेंगे जो हमने ये पढ़ा था कि पी ए बटे बी, पी ए बटे बी का मतलब क्या है कि बी की घटना जो है वो घट चुकी है, मतलब ये घटना हमें ज्ञात है, घट चुकी है मतलब कि हमें ज्ञात है कि ऐसा हो चुका है, और इसके होने की प्रायिकता पूछ रहा है। इसमें क्या होता है बी बटे ए में कि ए घट चुकी है, बी के घटित होने की प्रायिकता पूछ रहा है। हम नॉर्मली अब जनरली जो केस लेंगे वो यही लेंगे कि पी ए बटे बी वाला फार्मूला लगाना पड़े, ये लगाने ऐसा नहीं आंसर अलग आएगा, एक ही केस लेके चलेंगे तो कंफ्यूजन नहीं होगा। अब ये याद रखो, बस आप आपसे ये मान के चलो कि जो घटना तुम्हें दी जाएगी उसे हम घटना बी मानेंगे और जो निकालनी होगी उसे घटना ए मानेंगे। अगर आप ऐसा करोगे कि घटना ए तुमने ये मान ली कि वो दी गई है और बी तुम्हें मान लो ज्ञात करनी है, तो ये फार्मूला लगाना पड़ेगा और कोई मतलब नहीं, फार्मूले में कोई खास अंतर है नहीं। तो हम एक केस लेके चलेंगे जो ऊपर वाला हमने फार्मूला पढ़ा है, जो प्रायिकता हमें दी गई होगी उसे हम क्या मानेंगे, घटना बी।
कैसे पहचानोगे कौन सी घटना दी गई है? देखो कैसा लिखा होगा, ऐसे ही कथन में लिखा होगा, यदि यह ज्ञात है, यदि यह दिया गया है, यदि यह हमें पता है कि ऐसा हो चुका है, तो वही घटना घटित हो चुकी है। तो एक्चुअल में जो घटना बी है वो क्या है, यहाँ पर जो घटना बी है उसको लिखोगे, लिखना कैसे, इनको क्वेश्चन को एग्जाम में कर, कैसे करना है वो मैं एक एग्जाम में पूरा लिख के दिखा रहा हूं, वैसे ही आपको करके आना है, ठीक है। घटना बी क्या है, कह रहा है यदि यह ज्ञात है कि निकाले गए कार्ड पर संख्या तीन से अधिक है, कि घटना बी यह है कि जो कार्ड निकाला गया उस पर संख्या जो है वो तीन से अधिक है। क्या है, संख्या तीन से अधिक प्राप्त होना, यह हमारे पास घटना बी है। मतलब जो कार्ड निकाला गया उसमें हमारे पास संख्या जो थी वो तीन से अधिक थी, मतलब चार था, पांच, छह, छह था, सात था, मतलब ऐसे ही है। तो घटना ए क्या है हमारे पास, जो हमें घटना निकालनी है। घटना ए क्या है कि तो इस संख्या के सम होने की प्रायिकता क्या है, कह रहा है संख्या के सम होने की प्रायिकता बताओ, संख्या के सम होने की प्रायिकता, इसको हमने घटना ए मान लिया, ठीक, कोई दिक्कत। अब देखो घटना बी में, बी में कौन से अवयव आ जाएंगे सर, बी में जो अवयव हमारे पास आ जाएंगे वो कह रहा है तीन से अधिक संख्या प्राप्त होना, तो चार है, पांच है, पांच है, छह है, सात, कितनी है, सात, हाँ ठीक है, दस तक जाना, सात है, आठ है, नौ है, दस है, ठीक। घटना ए में क्या है, घटना ए में कह रहा है कि संख्या सम होनी चाहिए, सम संख्या है कौन सी, दो, चार, छह, आठ, दस, यही तो है। टोटल संख्याओं में सम संख्या कितनी है, यही है दो, चार, छह, आठ, दस। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है पी ए बटे बी, यही तो निकालना है। हमने यही कहा ना कि बी वह घटना है जो घट चुकी है, जो ज्ञात घट चुकी होती है वो नीचे लिखते हैं, जिसकी प्रायिकता ज्ञात करनी होती है वो ऊपर लिखते हैं। तो हमें ये प्रायिकता निकालनी है, तो पी ए बटे बी क्या हो जाएगा sir, P A intersection B और बटे का पी बी। तो ए इंटरसेक्शन बी क्या है, यहां पे लिख लो धीरज से, ए इंटरसेक्शन बी में कौन कौन से अवयव हैं, ए इंटरसेक्शन बी में देखो तो चार मिलेगा, छह मिलेगा, आठ मिलेगा, दस मिलेगा। क्या मिलेगा, चार, छह, आठ, दस, यही तो मिलेगा, यही चार अवयव मिलेंगे, चार, छह, आठ, दस। तो सिंपल हो गई चार बटे दस। और पीबी, बी कहाँ है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, सात बटे दस, दस से दस गया, चार बटे सात प्रायिकता आ गई, डायरेक्ट आंसर हो गया चार बटे सात। समझ में आया, कोई दिक्कत तो नहीं। फार्मूला लगाया A intersection B P B, A intersection B निकाल लोगे, दोनों समुच्चय तुमने बना लिए, जो कथनों के हिसाब से तुमने समुच्चय बनाए, इनसे इनका इंटरसेक्शन निकाला, इनके प्रायिकता क्या होगी चार, टोटल कितने हैं एक से दस तक, अनुकूल बटे कुल, अनुकूल बटे कुल, आंसर आ गया, ठीक है। तो चार बटे सात इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन होंगे जो थ्योरी रूप में हमें दिए जाएंगे और ऐसे ही आपको करने। एक घटना आप मानोगे जो घटित हो चुकी होगी और एक मानोगे जिसकी आपको प्रायिकता निकालनी होगी। तो हम यही केस मान के चलना, ज्यादा कंफ्यूज ना होना कि घटना बी वो मानते हुए चलेंगे जिसकी प्रायिकता में घट चुकी है और घटना ए जिसकी हमें प्रायिकता निकालनी है, बस इसी हिसाब से चलेंगे तो कंफ्यूजन नहीं रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे, एक और ऐसा ही क्वेश्चन करते हैं थ्योरी रूप का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है एक पासे को दो बार उछाला गया है। मैंने उस सारे सैंपल केस लिख लिए हैं, मैं डायरेक्ट लिखेंगे थोड़ा टाइम लगेगा। तो एक से छह तक जो हमारे पास दो पासे उछाले जाते हैं तो हमारे पास पता है टोटल छत्तीस केस बनेंगे। तो ये पूरे छत्तीस केस मैंने लिख लिए हैं कि यहाँ पर एक कॉमा एक, एक कॉमा दो ऐसे करके छत्तीस केस लिख लिए हैं, ठीक है। प्रकट हुई संख्या का योग छह पाया गया, देख रहे हैं, प्रकट हुई संख्या का योग छह पाया गया मतलब ये हो गया, छह पाया गया मतलब घटना बी क्या है, प्रकट हुई संख्या का छह पाना गया। तो यहां पे लिखो डायरेक्ट, शुरू करो वहीं से जहां जो कथन में दिया गया क्वेश्चन पढ़ी के समझ में आ जाएगा। घटना बी क्या क्या पाया गया, प्राप्त संख्या का योग छह पाया गया, संख्याओं का योग छह पा, योग संख्याओं का योग छह प्राप्त होना, ठीक। फिर कह रहा है संख्या के चार, कह रहा है संख्या चार के न्यूनतम एक बार प्रकट होने की प्रायिकता क्या है। घटना ए हमसे कह रहा है जो प्रायिकता हमें निकालनी है, कह रहा है कि जो संख्या चार है वो न्यूनतम एक बार प्रकट हो, मतलब कम से कम एक बार चार आने की प्रायिकता क्या है, यही बात कह रहा है। एक्चुअल में मतलब यह है कि कम से कम एक बार चार आने की प्रायिकता, ये आपसे पूछ रहा है। देखो अब घटना बी तो पहले में देखो कौन कौन से केस बनेंगे। संख्या का योग छह प्राप्त होना, संख्या योग कहां पे कहां पे छह मिल रहा है, ध्यान से देखना इसमें। देखो पांच एक छह, चार दो छह, तीन और तीन छह, दो और चार छह, एक और पांच छह। सिर्फ इस लाइन में तुम जाओगे ऐसे तो वहीं पर तुम्हें दोनों संख्याओं का योग कितना प्राप्त होगा, छह प्राप्त होगा। ये लाइन पूरी, ये लाइन तुम्हें दिख रहा है और कहीं छह नहीं होगा। पांच कॉमा एक, चार कॉमा दो, तीन कॉमा तीन, दो कॉमा चार, एक कॉमा पांच। मैं डायरेक्ट लिख देता हूं यहां पर ताकि अच्छे से क्लियरिटी मिल जाए। तो घटना बी में हमारे पास कौन कौन से अवयव आ गए, एक तो आ गया पांच कॉमा एक, एक हमारे पास आ गया चार कॉमा दो, एक हमारे पास कौन आ गया तीन कॉमा तीन, फिर हमारे पास कौन आ गया दो कॉमा चार, और फिर कौन आ गया एक कॉमा पांच। ये तो हमारे पास कौन हो गई, घटना बी हो गई, जो बात हो गई। ये हमारे पास एक्चुअल में एस लिखा है, टोटल सैंपल स्पेस लिखे, घटना बी ये हो गई। घटना ए कह रहा है कि कम से कम एक बार चार आने की, मतलब कम से कम एक बार तो चार आया ही हो, तो कम से कम तुम्हें एक बार चार कहां दिख रहा है, देखो एक तो ये केस हो जाएंगे, देखो ये ये यहां पे हर जगह तुम्हें एक पूरी लाइन में चार एक दिख ही रहा है, और एक बार ये केस हो जाएंगे। इसको दूसरे पेन से बना दे, इससे बना दो। देखो ये एक लाइन तुम्हें दिख रही होगी पूरी, ये बॉक्स, और एक ये बॉक्स दिख रहा होगा जिसमें कम से कम एक बार तो तुम्हें चार दिख ही रहा होगा, दिख रहा है ना। तो छह ये और पांच ये, क्योंकि एक ये कॉमन, छह पांच ग्यारह टोटल केस है। तो मैं डायरेक्ट लिखता हूं, कोई दिक्कत नहीं, ये हमारे पास दिख रहा है येलो वाला, तो मैं यहां से लिख रहा हूं हमें क्या निकालना है, हमें तो वही निकालना है पी ए बटे बी, कि ए के घटित होने की प्रायिकता जबकि बी घट चुकी हो, तो ए इंटरसेक्शन बी बटे पी बी। लिख लेता हूं, मुझे लग रहा है लिखना ही पड़ेगा, काम चलेगा नहीं।
मैं लिख देता हूं एक बार। ए घटना के जो हमारे पास अवयव हैं कौन कौन से हैं, चार कॉमा एक, चार कॉमा दो, चार कॉमा तीन, चार कॉमा चार, चार कॉमा पाँच, चार कॉमा छः, फिर <laughs> फिर हमारे पास एक कॉमा चार, दो कॉमा चार, तीन कॉमा चार और चार कॉमा चार तो हो ही गया, पाँच कॉमा चार और छः कॉमा चार, टोटल ग्यारह अवयव आ गए। ठीक, ये टोटल ग्यारह अवयव आ गए। अब इनकी प्रायिकताएं लिख देते हैं हम। पी ए बटे बी डायरेक्ट मैं लिखता हूं। ए इंटरसेक्शन बी में कौन कौन से अवयव आ जाएंगे, ध्यान से देखो। ए इंटरसेक्शन बी में, जिसमें इसमें चार, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, तो पी ए इंटरसेक्शन में यही दो बी अवयव, यही दो अवयव आएंगे, एक तो ये, एक तो ये। तो यहाँ पर यही दो अवयव दोनों में कॉमन मिलेंगे, ए और बी में कॉमन देखो ना, ये और ये दो ही का अवयव कॉमन मिलेंगे ना, ये जिसमें चार इसमें है, चार इसमें है, तो सिंपल ये तो हो गया दो बटे छत्तीस, और बटे में हमारे पास क्या आ जाएगा पीबी, एक दो तीन चार पांच, तो पांच बटे छत्तीस। अनुकूल बटे कुल, कुल तो हमारे पास छत्तीस ही है, तो छत्तीस से छत्तीस गया, दो बटे पांच इसका राइट आंसर हो गया। ठीक है, बात क्लियर? कोई डाउट हो तो बताओ भाई, यहां तक सबको समझ में आ रहा है, कोई समस्या तो नहीं लग रही भाई, ऐसा तो नहीं लग रहा कुछ भी चल रहा है, आसानी से सब चीजें क्लियर है। कथन लिखो पहले, सबसे पहले घटनाएं मानो, घटना बी उसे मानो जिसकी प्रायिकता तुम्हें, जिसकी प्रायिकता तुम्हें दी गई है, मतलब घट चुकी है वो, और घटना ए उसे तुम मानो जिसकी प्रायिकता तुम्हें ज्ञात करनी है। फिर दोनों कथनों के हिसाब से आप ये समुच्चय बनाओ कि कथन के हिसाब से समुच्चय क्या बनेगा, क्योंकि सैंपल स्पेस तो आपको पता ही चल जाएगा पहली लाइन से देख के कि क्या किया गया है, पासा उछाला गया है, सिक्का उछाला गया है, कभी कोई बॉल निकाली गई है, तो उससे तुम सैंपल स्पेस ये लिख ही लोगे पूरा। ठीक, फिर घटना बी कथन के हिसाब से, घटना ए कथन के हिसाब से, और दोनों का इंटरसेक्शन देख लो। जब तुम समुच्चय लिख लोगे तो समुच्चय के हिसाब से आप उनके इंटरसेक्शन निकाल लोगे, आंसर आ जाएगा डायरेक्ट। बस यही करना है हर क्वेश्चन में, सह प्रतिबंध प्रायिकता के हर क्वेश्चन में तुम्हें यही करना है और कुछ नहीं। इसमें दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक एग्जाम्पल में है, एक एक्सरसाइज में है, जो थोड़ा अलग हट के है कुछ। बाकी तो सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो आराम से आप कर सकते हो। सैंपल स्पेस बनाओ, घटना जो दी गई उसके हिसाब से लिखो और फार्मूला लगाओ, आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब क्वेश्चन तुम लगाओगे। दो क्वेश्चन इसमें स्पेशल, ये एक सातवां नंबर ये उदाहरण है, एक ये पंद्रहवां नंबर, ये इंपॉर्टेंट है। इन दोनों को स्टार मार्क कर लेना, कुछ नया सीखने को मिलेगा। मतलब इससे अच्छा क्वेश्चन नहीं है इस एक्सरसाइज में। ठीक है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से सुनना। कह रहा है एक सिक्कों को उछालने के परीक्षण पर विचार कीजिए। एक सिक्का उछाला गया है, ठीक, मैं देखो लिखता हूं, पहले ध्यान से सुनना पहले क्या हो रहा है। एक सिक्का उछाला गया, अगर एक सिक्का उछाला जाता है तो या तो हेड आएगा या एक्चुअली में टेल आएगा, या तो हेड आएगा या टेल आएगा। ठीक, आगे क्या कह रहा है, यदि सिक्के पर चित्त प्राप्त हो, चित्त मतलब कि हेड, ठीक, पट मतलब कि टेल, चित्त प्राप्त हो तो सिक्के को पुनः उछालते हैं, मतलब कि सिक्का उछाला गया और हेड आ गया तो फिर से सिक्का का उछाल देते हैं, तो सिक्के को फिर से उछालेंगे तो फिर से दो परिणाम मिल जाएंगे, या तो हेड आएगा या टेल। परंतु यदि सिक्के पर पट आता है, यदि सिक्के पर पट आया होता तो पासे को फेंकते हैं, अगर पट आया होगा तो पासे फेंकेंगे, पासा फेंकते हो तो तुम्हें पता है कि छह परिणाम बनेंगे, एक दो तीन चार पांच छह, ये कंडीशन बनेगी, यही तो होगा। यदि घटना कम से कम एक प्रकट हो, एक पट प्रकट होना, घटित होना दिया गया है, तो घटना दी जाती है उसे हम घटना बी मानते हैं। मैं इधर ही लिख देता हूं, घटना बी क्या है, कम से कम एक पट प्रकट होना, यही तो है, कम से कम एक पट प्रकट होना, ठीक, यह दिया गया है, ठीक, हो चुका है। तो पासे पर चार से बड़ी संख्या प्रकट होना की सह प्रतिबंध प्रायिकता में निकालनी है, मतलब घटना ए हमें क्या दी गई है कि पासे पर चार से बड़ी संख्या प्राप्त होना, चार से बड़ी संख्या प्राप्त होना, इसकी हमें सह प्रतिबंध प्रायिकता निकालनी है। ध्यान से सुनना, पहले सैंपल स्पेस लिखते हैं क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट इसका सैंपल स्पेस है, वो क्या बनेंगे। अभी तक तो सिर्फ एक ही केस होता था, या पासा उछाला जा रहा था या सिक्का उछाला जा रहा था या कोई दस पूर्णांक दिए गए थे तो वो उन्हीं पूर्णांकों की बात हो रही थी। अब दो केस मिक्स है, सिक्के में पासा मिक्स है। अच्छा समझो, मान लो आपने सिक्का उछाला था पहले, हेड आया, अगर हेड आया होगा तो हेड के साथ दो केस बनेंगे, एक हेड का हेड के साथ, एक हेड का टेल के साथ। क्यों? क्योंकि जब सिक्के उछालने पर अगर हेड आया होगा तो फिर से सिक्का उछाला गया होगा, तो सिक्का उछाला गया होगा फिर से दो परिणाम बनेंगे, हेड या टेल। तो सिंपल बात ये हो गई कि आपने सिक्का उछाला और हेड आ गया, तो हेड के साथ एक परिणाम तो बनेगा हेड के साथ हेड का, हेड कॉमा हेड, ठीक, एक बनेगा हेड कॉमा टेल, ठीक, कि हेड के साथ टेल आ गया। मान लो सिक्का उछालने पर हेड ना आके पहले जब सिक्का उछाला गया था तो टेल आया था, अगर टेल आया था तो तुमने पासा उछाला होगा, तो पासा उछाला होगा तो टेल के साथ या तो वन आया होगा, या टेल के साथ टू आया होगा, या टेल के साथ थ्री आया होगा, या टेल के साथ फोर आया होगा, या टेल के साथ फाइव आया होगा, या टेल के साथ सिक्स आया होगा। तो टोटल सैंपल स्पेस में जो केसेस बनेंगे वो ये बनेंगे। ये बात तो सबको समझ में आ गई। जो प्रतिदर्श समष्टि होगा, सैंपल केस जिनको बोलते हैं, वो हमारे पास यही होंगे। हेड के साथ दो केस, बाकी टेल के साथ ये छह केस, एक से छह, क्योंकि टेल आने पर हम पासा उछाल रहे हैं और हेड आने पर पुनः पास सिक्का उछाल रहे हैं, तो वो दो केस ये हो गए और ये छह केस हो गए। ठीक है, अब हम लिखते हैं घटना बी। घटना बी क्या है?
अपने पास पेज है, चलो ठीक है, कोई नहीं, इधर ही करेंगे। घटना बी हमारे पास क्या है? घटना बी कह रहा है कि कम से कम एक पट प्रकट होना, कम से कम एक पट प्रकट हो। तो कम से कम एक पट प्रकट होने का मतलब क्या है कि कम से कम एक टेल आया हो, तो कम से कम एक टेल आने का मतलब है हेड कॉमा टेल, एक यहां पर आया है, टेल के साथ वाले सारे केस आ जाएंगे, tail comma one, tail comma two, tail comma three, tail comma four, tail comma five और टेल कॉमा सिक्स। ठीक, घटना ए क्या कह रहा है? घटना ए कह रहा है चार से बड़ी संख्या प्राप्त होना, इकतालीस क्यों लिखी, पांच, पांच से, पांच से नहीं, चार से बड़ी संख्या प्राप्त होना। चार से बड़ी संख्या प्राप्त होना कहाँ है? चार से बड़ी चाहिए तो टी कॉमा फाइव और टी कॉमा सिक्स आना चाहिए, केवल दो केस होंगे, क्योंकि चार से बड़ी ये पांच आ रहा है या छह आ रहा है। ठीक, अब एक्चुअल में अभी तक जो कर रहे थे उसके हिसाब से क्या होना चाहिए, ये हमने पूरा केस लिखा, इसके हिसाब से सैंपल स्पेस बनाया, घटना बी लिख ली, घटना ए लिख ली। इसके बाद से हम क्या आगे लिखते हैं, सीधे हम लिखते हैं कि पी ए बटे बी, इसका मतलब होता है पी ए इंटरसेक्शन बी और बटे का पी बी, यही होता है ना। तो ए इंटरसेक्शन बी में तुम्हें दिख रहा है यही दो अवयव कॉमन है, दो। टोटल सैंपल स्पेस में कितने अवयव, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ अवयव ये है। बटे में पीबी है, पीबी में कितने अवयव हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात, ये है सात बटे आठ, क्योंकि टोटल केस आठ, आठ से आठ कट गया, आंसर आ गया दो बटे सात। किसको लगता है ये आंसर सही है? बट ये आंसर सही नहीं है, ये गलत हो जाएगा। ऐसा अगर हम करके आ गए यहां के बाद तो ये आंसर गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा सर? अभी तक तो ऐसे ही कर रहे थे, हर केस में यही किया था, ए और बी बनाते थे, सीधे फार्मूला लगाते थे, वैल्यू जो आ रही थी वो रख के सीधे आंसर निकाल लेते थे। अभी तक होता क्या था, दोनों में अंतर क्या था, इस केस और उस केस में अंतर क्या था कि अभी तक जो सब ये हम सैंपल स्पेस एस लिखते थे, इसमें प्रत्येक अवयव की जो प्रायिकता होती थी वो हमारे पास इक्वल होती थी। कहने का मतलब ये है, देखो बात समझो, मैं इसको पेज ऐसे इस क्वेश्चन पे ना जाना, मैं मान लो मैंने सैंपल स्पेस एक लिखा, इसमें क्या लिखा कि एक पासा उछाला गया तो एक दो तीन चार पांच छह, यही छह परिणाम बनेंगे। ध्यान से सुन लो पहले, ये केस समझ लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, समझ जाएंगे तो कभी फिर भूलेंगे नहीं। एक पासा अगर उछाला जाता है तो यही छह परिणाम बनते हैं। अच्छा, अगर मैं कहूं पासे पर एक आने की प्रायिकता एक बटे छह होगी, दो आने की प्रायिकता एक बटे छह होगी, तीन आने की प्रायिकता एक बटे छह, चार आने की भी प्रायिकता एक बटे छह, पांच आने की प्रायिकता एक बटे छह, छह आने की प्रायिकता भी एक बटे छह। एक सिक्का उछाला गया तो या तो हेड आएगा या टेल आएगा, तो हेड आने की प्रायिकता एक बटे दो, टेल आने की भी प्रायिकता एक बटे दो। मतलब सैंपल स्पेस में जो भी ये अवयव होते थे उन सभी की प्रायिकता इक्वल होती थी, एक बटे एक बटे छह चल रही है, एक बटे दो, एक बटे दो चल रही है। तब हम ये फार्मूला लगा सकते हैं जब ये प्रत्येक सैंपल स्पेस के प्रत्येक अवयव की प्रायिकता इक्वल हो, तो ये फार्मूला आराम से लगा दोगे और इसके हिसाब से आंसर सही होना चाहिए। पर यहां पर केस डिफरेंट है, केस डिफरेंट क्या है बात समझो। यहां पर अगर तुम देखो, इसको मैं हटाता हूं, यहां पर केस ये डिफरेंट है कि यहां पे ये चीज एक देखने वाली है कि देखो यहां पर अगर तुम इसकी प्रायिकता देखो, जो आगे के दो अवयव मैंने येलो से जिसके नीचे हेडलाइन किया हुआ है, पी हेड कॉमा हेड, या आप पी टेल कॉमा टेल की देख लो, या पी हेड कॉमा टेल की देख लो, तो इनकी प्रायिकता क्या है? इनकी प्रायिकता अगर तुम लिखना चाहो तो हेड आने की प्रायिकता क्या है, मैं इसको पहले हटा देता हूं। इसकी प्रायिकता तुम्हें निकालनी है पी हेड कॉमा हेड की, दोनों आना चाहिए, मतलब हेड आना चाहिए, दूसरी बार में हेड आना चाहिए, मतलब दोनों चीजें होनी चाहिए। तो हेड आने की प्रायिकता एक बटे दो सिक्के पर, फिर से हेड आने की प्रायिकता, क्योंकि दोनों चीजें होनी चाहिए, हेड भी आए और ये भी हेड आए, मतलब पहली बार भी हेड आए दूसरी बार भी हेड आए, तो दोनों आनी चाहिए, तो गुणा का चिन्ह, तो ये प्रायिकता कितनी हो गई, एक बटे दो मिलकर एक बटे दो मिलकर कितनी हो गई, एक बटे चार हो गई। अगर आपसे मैं ऐसी सेम प्रायिकता किसकी है, जो पी हेड कॉमा टेल लिखा हुआ है, यही इसकी भी होगी, क्योंकि हेड आने की प्रायिकता एक बटे दो, टेल आने की भी प्रायिकता एक बटे दो, तो भी एक बटे चार आएगा। अब तुम आगे वाले अवयव देखो, जैसे ये लिखा है पी टेल कॉमा वन, तो टेल आने की प्रायिकता तो एक बटे दो सिक्के पर टेल आएगा, और एक आने की प्रायिकता, एक कहां पर आ रहा है, एक तो पासे पर आएगा, और पासे पर एक आने की प्रायिकता एक बटे छह, तो ये कितना हो जाएगा एक बटे बारह। मतलब ये एक बटे चार आ रही है, एक बटे बारह आ रही है, ये सब की एक बटे बारह आएगी। जो ये अवयव हैं जो टीएल के साथ लगे हुए हैं, इन सब की प्रायिकता कितनी होगी, एक बटे बारह। इन सब की प्रायिकता कितनी आएगी, पी टेल कॉमा टू हो चाहे, पी टेल कॉमा थ्री हो चाहे, पी टेल कॉमा फोर हो चाहे, इन सब की प्रायिकता कितनी आएगी, टेल कॉमा फाइव हो चाहे और पी टेल कॉमा सिक्स हो चाहे, इन सब की प्रायिकता कितनी आएगी, इन सब की प्रायिकता एक बटे बारह आएगी। मतलब इन दो अवयवों की प्रायिकता एक बटे चार है, जबकि इन सारे अवयवों की प्रायिकता एक बटे बारह है। मतलब सैंपल स्पेस में प्रत्येक की probability जो है, प्रायिकता जो है वो इक्वल नहीं है, अलग अलग है। अवयवों की जब प्रायिकता अलग अलग होती है सैंपल स्पेस में, तो ये फार्मूला ऐसे नहीं काम करता है। फिर कैसे काम करेगा, फार्मूला वही रहेगा, फार्मूले में कोई चेंज नहीं है। थोड़ा सा हमें कुछ इधर उधर करना पड़ेगा, जगह बनानी पड़ेगी। देखो इसको थोड़ा सा साइड में कर लेते हैं, ठीक। ये तो बात समझी गए, कोई दिक्कत तो है नहीं, दिख रहा होगा वैसे, साफ स्पष्ट दिख रहा होगा, हाँ दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं। मैं इधर लिखता हूं, फार्मूला हमारे पास वही है कि पी ए बटे बी बराबर होता है पी ए इंटरसेक्शन बी बटे पी बी, यही तो होता है। अब ए इंटरसेक्शन बी में तुम्हारे पास अवयव कौन से हैं, ए इंटरसेक्शन बी में जो तुम्हारे पास अवयव है वो यही दोनों अवयव है, एक है टेल कॉमा फाइव और एक है टेल कॉमा सिक्स, ठीक। ए और बी में कॉमन अवयव कौन से है, यही दोनों अवयव कॉमन है, अरे ये और ये, ठीक, देखो तो पी ए इंटरसेक्शन बी मतलब पी ए की घटित होने की प्रायिकता, पी बी की घटित होने की प्रायिकता, तो दोनों की घटित होने की प्रायिकता बतानी है। तो ये देखो यहां से हो जाएगा टेल और ए, पी टी कॉमा फाइव की घटित होने की प्रायिकता क्या हो जाएगी, पी टी कॉमा फाइव की घटित होने की प्रायिकता अभी हमने लिखी ये एक बटे बारह प्लस बी के घटित होने की प्रायिकता ये भी एक बटे बारह है। ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं, क्योंकि देखो ये भी है और ये भी है, तो ये टी कॉमा फाइव की और टी कॉमा सिक्स की, तो इन दोनों की एक बटे बारह प्लस एक बटे बारह। ऐसे ही पीबी, पीबी में आओ, ये सारे अवयव है, इसकी प्रायिकता कितनी होगी एक बटे दो, इसकी प्रायिकता कितनी होगी फिर से एक बटे बारह, एक बटे बारह, एक बटे बारह, एक बटे बारह, छह बार एक बटे बारह, तो प्लस छह गुणे एक बटे बारह। समझ गए ना, कोई दिक्कत तो नहीं। कैसे लिखी फिर से देखो, हमने लिखना है कि ए और बी दोनों के घटित होने की प्रायिकता बतानी थी, इसलिए देखो यहां पर हमने ए और बी दोनों के घटित होने की प्रायिकता की वजह से गुणा लगाया था एक बटे दो, एक बटे दो, H comma T, A B एक बटे दो, एक बटे दो होकर एक बटे चार हो गई थी। अब हमें चाहिए दोनों, तो यहां से एक बटे बारह प्लस एक बटे बारह, क्योंकि यहां से क्या हो गई इसके और या इसके, तो एक बटे बारह प्लस एक बटे बारह, और एक बटे दो किसकी आ गई, ये हेड कॉमा टेल की, और ये एक बटे बारह किसकी आ गई, जो टेल कॉमा वन है, tail comma two, tail comma three, four, five, six, और छह बार है तो छह से गुणा कर लिया। इसको कैलकुलेट कर लेना यार, ये आ जाएगा कितना एक बटे बारह और प्लस एक बटे बारह, एक बटे छः हो जाएगा, और ये हो जाएगा छः दूना बारह, तो ये हो जाएगा कितना एक, कितना हो जाएगा एक बटे छः, एक सेकेंड, पहली वाली प्रायिकता कहाँ पे गई, पी बी कहाँ है, अच्छा ये एक बटे चार है ना यार, सॉरी सॉरी सॉरी, ये एक बटे चार है, हम्म ठीक है, ये एक बटे चार है ना। देखो ये क्या था, head comma tail, head comma tail की एक बटे चार थी, वही मतलब टेल कॉमा हेड एक बटे चार, तो ये आ गया एक बटे चार और प्लस का एक बटे दो, तो ये इसको सॉल्व कर लेना यार, ये आ जाएगा एक बटे छः, ये आ जाएगा कितना आ जाएगा, चार ले लोगे तो एक प्लस दो तीन बटे चार आ जाएगी, तीन बटे चार में डायरेक्ट लिख देता हूँ, तो ये ऊपर गया ये इधर गया, तो ये कितना आ जाएगा चार बटे अठारह, तो चार बटे अठारह आ जाएगा, तीन छः छः त्रिक अठारह, तो दो दूना चार, दो नौ अठारह, दो बटे नौ आ जाएगी। देख लेना यार कैलकुलेशन एक बार चेक कर लेना, प्रोसेस यही है, आंसर ऐसे ही आएगा, तो दो बटे नौ इसका आंसर हो जाएगा, राइट। ठीक है, यहाँ तक बात सभी को क्लियर है। ऐसे ही करना है, ये क्वेश्चन सेम इसी प्रकार का अगला क्वेश्चन है, वैसे ही आप वो क्वेश्चन करोगे जो हमारे पास अगला क्वेश्चन है। तो अगला क्वेश्चन देखो पंद्रह नंबर जो है, इसमें भी सैंपल स्पेस पहले बनाने हैं हमें। यहाँ पे देखो इसको भी समझ लेते हैं पहले, दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है एक पासे को फेंकने का परीक्षण कीजिए। अब इस बार पहले पासा फेंका गया, जैसे उस बार पहले सिक्का चल रहा था, इस बार पासा है। अगर पासा फेंका जाएगा तो तुम्हारे पास छह परिणाम होंगे, या तो एक आ रहा होगा, या दो, या तीन, या चार, पांच, छह, ठीक, एक से छह तक की कोई भी संख्या आ सकती है। कह रहा है यदि पासे पर प्रकट संख्या तीन का गुणज है, तीन का गुणज होने का मतलब क्या है, तीन के मल्टीपल है, मतलब तीन आया हो या फिर छह आया हो, तीन का मल्टीपल कौन है, तीन और छह। तो पासे को पुनः फेंकते हैं, अगर तीन और छह आएगा पासे को फेंकने पर तो फिर से पासा फेंक दिया गया, तो एक दो तीन चार पांच और छह, अगर पुनः पासा फेंका जाएगा तो फिर से एक से छह तक के केस बन जाएंगे, ठीक। और एक बार फिर से पासा फेंका गया छह आने पर भी, तो भी फिर से छह केस बनेंगे, एक दो तीन चार पांच और छह, टोटल यही छह केस बनेंगे, ठीक। छह ये और छह ये केस बन जाएंगे। अब बेसिकली बात क्या हो रही है, आगे बात समझो। पुनः पासे को फेंकते हैं अन्य संख्या प्रकट होने, एक सिक्के को उछालें। अच्छा देखो, यदि कोई अन्य संख्या प्रकट हो तो एक सिक्के को उछालें। अन्य कोई संख्या का मतलब यह है, इसको थोड़ा सा अन्य संख्या मतलब एक दो चार पांच आता है तो आप क्या करते हो, सिक्के को उछाल देते हो तो हेड आएगा या टेल आएगा। सिक्के को उछाल दोगे तो हेड आएगा या टेल आएगा, दो आने पर। यहां पर भी दो केस बनेंगे, या तो हेड आएगा या फिर ये टेल आ जाएगा। पांच आएगा तो भी दो केस बनेंगे, हेड आएगा या टेल, क्योंकि इसके अलावा और कोई चीज आती है और कोई संख्या आती है पासे पर तो आप एक सिक्के को उछाल देते हो तो हेड और टेल, हेड और टेल के केस बन गए। अब घटनाएं लिख लो। घटनाएं क्या क्या है, घटनाएं ये है कि घटना बी हमारे पास क्या है, जो घटना घट चुकी है, कह रहा है तो एक सिक्कों को उछाले, ठीक है। घटना न्यूनतम एक पासे पर संख्या तीन प्रकट होना दिया गया है। न्यूनतम एक संख्या एक पासे पर तीन प्रकट होना मतलब कम से कम, न्यूनतम मतलब कम से कम की बात होती है, कम से कम एक पासे पर तीन प्रकट होना, यह हमें दिया गया है, ठीक। घटना ए क्या है जिसकी प्रायिकता हमें निकालनी है, किसकी प्रायिकता निकालनी है, सिक्के पर पट प्रकट होने की सह प्रतिबंधित प्रायिकता निकालो। सिक्के पर पट प्रकट होना मतलब सिक्के पर क्या आना चाहिए, टेल आना चाहिए। सिक्के पर पट प्रकट होने की प्रायिकता, प्रकट होने की प्रायिकता हमें निकालनी है, ठीक है। स्टार्ट करो, वैसे ही सैंपल स्पेस बनाओ पहले। सैंपल स्पेस क्या बनेंगे, आपने मान लो पासा उछाला, एक आया, एक आता है तो आप क्या करते हो, सिक्का उछालते हो, तो एक के साथ हेड आ सकता है या एक के साथ टेल आ सकता है। दो आया होगा तो भी या तो हेड आ सकता है या टेल आ सकता है। लेकिन अगर तीन आया होगा तो आपने क्या किया है, आपने पासा उछाला है, तो तीन के साथ एक बनेगा, तीन के साथ दो आ सकता है, तीन के साथ तीन आ सकता है, तीन के साथ चार आ सकता है, तीन के साथ पांच आ सकता है और तीन के साथ छह आ सकता है। सेम इसी प्रकार अगर चार आया होगा तो कोई दिक्कत नहीं, हेड और टेल ही बनेंगे, दो ही केस।
ठीक। लेकिन जब पांच आया होगा तो भी दो ही केस बनेंगे, हेड या टेल। लेकिन फिर से जब अगर छह आएगा तो फिर से छह केस बनेंगे, छह कॉमा एक, छह कॉमा दो, छह कॉमा तीन और छह कॉमा चार और छह कॉमा पांच और छह कॉमा छह। क्योंकि जब भी हमारे पास क्या होता है, जब भी हमारे पास पासे पर छह आता है हम फिर से पासे को उछाल देते हैं, और पासे को उछालोगे तो फिर से छह केस बनाओगे। ये सैंपल स्पेस में अवयव आ गए, एस ये बन गया। घटना ए में कौन से अवयव आएंगे? घटना ए हमें निकालना है सिक्के पर पट प्रकट होना। सिक्के पर कहां कहां तुम्हें पट दिख रहा है? पट मतलब क्या होता है? टेल। एक तो ये है वन कॉमा टी, दूसरा कहां है टू कॉमा टी, फिर तीसरा कहां है चार कॉमा टी, चौथा पांच कॉमा टी। यही बनेंगे, इससे ज्यादा तो नहीं बनेगा। टेल प्राप्त होना चार कॉमा टी, पांच कॉमा टी, यही बनेंगे। सिक्के पर यही तो है, सिक्के पर पट प्रकट होने की प्रायिकता। घटना बी हमारे पास क्या है, उसमें कौन कौन से अवयव आएंगे? कथन के हिसाब से पढ़ लो। कम से कम एक पासे पर तीन प्रकट होना, एक पासे पर कम से कम तीन प्रकट हो तो ये तो हो जाएगा तीन कॉमा एक, तीन के तो सारे केस हो जाएंगे, तीन कॉमा दो, तीन कॉमा तीन, तीन कॉमा चार, तीन कॉमा पांच और तीन कॉमा छह। फिर एक बनेगा छह कॉमा तीन का भी, क्योंकि छह के साथ भी एक तीन आया होगा, और कहीं कुछ है, बस यही बनेंगे, इतने ही केस बनेंगे। छह कॉमा तीन वाला और बन जाएगा बस। अब यहां पे एक मजेदार बात क्या हो गई, इंपॉर्टेंट बात क्या हो गई, अगर आप ए इंटरसेक्शन बी देखो, ए इंटरसेक्शन बी मतलब दोनों में कुछ कॉमन है, क्योंकि ए इंटरसेक्शन बी की तो जरूरत पड़ेगी, यहां पे भी निकाली थी, ए इंटरसेक्शन बी में दो अवयव आ गए थे। यहां देखो ए इंटरसेक्शन बी में कोई अवयव है नहीं है, कोई कॉमन अवयव नहीं है, फाई है, रिक्त समुच्चय है, एक भी अवयव नहीं है मतलब शून्य है। तो सिंपल इसकी सह प्रतिबंध प्रायिकता भी शून्य हो जाएगी। पी ए बटे बी बराबर होता है P A intersection B. Formula तो वही होता है ना, फार्मूला तो वही लगाओगे ना, जब ऊपर हमारे पास पहले ही जीरो आ गया, नीचे कुछ भी हो प्रायिकता जीरो हो जाएगी डायरेक्ट, तो आंसर इसका जीरो हो जाएगा। बस इंपॉर्टेंट बात यह है, हमें समझाना यह था कि यहां से यहां तक तो करना ही पड़ेगा, यहां तक आपको समझने की इंपॉर्टेंस बात है। फिर आपसे अगर मान लो ये जीरो ना हो रहा होता, कुछ अवयव यहां पर आ रहे होते, तो आप क्या करते, इसकी प्रायिकता अलग, इसकी अलग निकालते, इसकी अलग, इसकी, इन सबकी सेम होती तो इन सबकी अलग निकालते, तीन कॉमा, क्योंकि इसकी एक आने की प्रायिकता एक बटे छह, टेल आने की प्रायिकता एक बटे दो, मतलब इन सब की प्रायिकता एक बटे बारह होती। और इन सब की प्रायिकता कितनी होती, देखो पासे पर तीन आने की प्रायिकता कितनी, एक बटे छह, और एक आने की प्रायिकता एक बटे छह, मतलब एक बटे छत्तीस हो जाती, ठीक, क्योंकि ये हमारे प्राय सबकी, क्योंकि दो पासे जब उछाले जाते हैं प्रायिकता किसी भी एक युग्म आने की प्रायिकता एक बटे छत्तीस होती है, तो ये एक बटे छत्तीस, एक बटे छत्तीस, एक बटे छत्तीस, ये सारी एक बटे छत्तीस की केस होते, फिर फार्मूला लगा के वैसे ही निकाल लेते, लेकिन इसमें कुछ कॉमन नहीं तो फाइव रिक्त समुच्चय डायरेक्ट आंसर जीरो हो जाएगा। क्लियर है बात यहां तक? ये दोनों क्वेश्चन क्लियर है कि नहीं क्लियर है भाई बताओ? ये दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसको कोई डाउट लगे तो एक बार ऐसा जरूर करना कि आप इस बार एक बार फिर से इस क्वेश्चन को रिपीट करना, फिर से आपको समझ में आ जाएगा, और एक बार फिर से अपने मन से लगाना, सारी चीजें यहां से क्लियर हो जाएंगी। देख लो एक बार, दे रहे हैं दस सेकंड, देख लो।
फिर चलते हैं आगे। ये टॉपिक पहले एक्सरसाइज हम लोगों ने फिनिश कर ली, सह प्रतिबंध प्रायिकता पे इससे टफ क्वेश्चन नहीं बनेगा, ये बहुत अच्छे क्वेश्चन है दोनों। और बाकी जो क्वेश्चन सबसे ज्यादा आने के चांसेस हैं वो ये पीछे वाले हैं जो हमने ये पढ़े। इस पर क्वेश्चन, ये इस टाइप का क्वेश्चन जरूर बनता है दो या तीन मार्क्स में, और अच्छा क्वेश्चन होता है, बढ़िया से आप आराम से कर लोगे, सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे इसके बाद प्रायिकता का गुणन, कि प्रायिकता का गुणन क्या होता है। मैं स्टार्ट करता हूं। प्रायिकता का गुणन आसान टॉपिक है, ये इलेवन से ही हम लोग पढ़ रहे होते हैं, बस यहां पर फार्मूले के माध्यम से पढ़ना है, वहां हम डायरेक्टली यूज कर रहे होते हैं, वहां फार्मूला नहीं बताया जाता है। होता क्या है देखो, इसको क्वेश्चन के माध्यम से समझते हैं तो अच्छे से क्लियर होगा। कह रहा है एक कलश में दस काली गेंदे और पांच सफेद गेंदे हैं। कहने का मतलब है कि एक आपके पास कलश है, कलश में तुम्हारे पास दस तो काली गेंदे हैं और पांच सफेद गेंदे, ठीक, दस काली गेंदे पांच सफेद गेंदे। कह रहा है दो गेंद एक के बाद एक निकाली जाती, इस कलश एक रखा है, इस कलश में से आपके पास दस सफेद और पांच, दस काली और पांच सफेद गेंदे इसमें अंदर पड़ी हैं, उसमें से तुमने दो गेंदे एक के बाद एक निकाली, पहले एक गेंद निकाली, इसको बाहर रख दिया, फिर दूसरी गेंद निकाली। देखो क्या कह रहा था आगे, दो गेंदें निकाली, इसमें पहली गेंद दूसरी निकालने के वापस नहीं रखी जाती। कहने का मतलब वही है कि जब आपने एक गेंद निकाली तो उसको वापस नहीं रखा कलश में, उसको बाहर कर दिया, फिर दूसरी गेंद निकाली। मान लीजिए कलश में से प्रत्येक गेंद का निकलना असंभव है, जब आप कलश में हाथ डालते हैं तो एक गेंद का निकलना तो संभव प्रायिकता है, मतलब संभव है कि वो तो निकलेगी, तो दोनों के काले होने की क्या प्रायिकता है ये हमें बतानी है। कहने का मतलब ये है, इसमें दो घटनाएं होंगी। मान लो हमारे पास घटना एक, हमने घटना ए मानी कि पहली बार में काली गेंद आ गई है, पहली बार, क्योंकि दोनों काली गेंदें चाहिए, जो चाहिए वही मान लेते हैं। पहली काली गेंद निकलना, काली गेंद निकलना, घटना हमने बी मानी, दूसरी काली गेंद निकलना, ठीक, पहली काली गेंद निकलना, दूसरी काली गेंद निकलना। अब एक घटना घटित हो चुकी, कहने का मतलब तुमने जब बॉल ऐसे पहली के निकाली गेंद तो वो तुम्हें पता है कि वो काली निकल चुकी, तुमने उसको इधर रख दिया, फिर दूसरी बार हाथ डाला, दूसरी बार निकाली, वो भी काली गेंद निकलने की प्रायिकता, ये प्रायिकता हमें निकालनी है। अब बात समझो, हमें निकालनी किसकी प्रायिकता है, हमें प्रायिकता निकालनी है ए इंटरसेक्शन बी की। ए इंटरसेक्शन बी हमने क्यों लिखा, बात समझना, ये बात हमने क्यों लिखी। हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है कि पहली गेंद भी काली हो, ये देखो ए क्या है घटना, पहली गेंद काली निकलना, बी घटना क्या है, दूसरी भी गेंद काली निकलना, और इंटरसेक्शन का मतलब और ये भी हो और ये भी हो, तो पहली भी काली गेंद निकले और दूसरी भी काली गेंद निकले। तो इसकी प्रायिकता कैसे लिखेंगे, इसकी प्रायिकता लिखेंगे यहां से पी ए, मतलब पहली बार में काली गेंद निकाल लिया हो, फिर दूसरी क्या लिखोगे पी बी बटे ए। अब ये बात समझना, मैंने ये बात क्यों लिखी, ध्यान सुनना।
एक बार बिल्कुल ध्यान से, ए इंटरसेक्शन बी का मतलब ये था कि ए मतलब था पहली काली गेंद निकलना, इंटरसेक्शन मतलब और, बी मतलब हो गया दूसरी काली गेंद निकलना, पहली और दूसरी दोनों काली गेंदें निकलना। पी ए का मतलब पहली काली गेंद निकलना, पी बी बटे ए का मतलब क्या हो गया, जो ऊपर लिखा होता है उसकी प्रायिकता ज्ञात करनी, नीचे वाली घट चुकी, मतलब पहली वाली ये काली गेंद निकल चुकी है, पी ए, नीचे क्या लिखा है, ये घटना हो चुकी है, मतलब पहली बार में ये काली गेंद आ चुकी है। अब बी वाली जो घटना है उसमें भी काली गेंद निकलने की प्रायिकता क्या है, ये पी बटे ए बता रहा है। अब कैसे लिखोगे, पी ए पहली बार काली गेंद निकलना, टोटल काली गेंदें है कितनी दस, अनुकूल परिणाम कितने दस, टोटल गेंदें कितनी पंद्रह, तो पी ए की प्रायिकता क्या हो गई दस बटे पंद्रह, क्योंकि दस काली गेंदे टोटल पंद्रह। अब पहली घटना हो चुकी है, मतलब पहली बार में काली गेंद निकल चुकी है, काली गेंद अगर निकल चुकी है मतलब इन पंद्रह में से एक गेंद निकल चुकी है, तो गेंदें कितनी बची चौदह, क्योंकि वापस तो रखी नहीं गेंद, गेंद जो निकाली वो वापस बाहर नहीं, बाहर रख ली, अंदर नहीं डाली, तो एक गेंद तो निकल आई है, तो चौदह गेंदें बची। और जो गेंद निकली थी वो कौन सी थी, काली थी, तो काली गेंदें बची कितनी नौ, क्योंकि दस गेंदें थे, एक गेंद यहाँ पे काली निकालनी तो बची कितनी नौ, तो नौ बटे चौदह, तो तीन तिरका नौ, तिरपटी पंद्रह, दो सत्ती चौदह, दो पंचे दस, पांच से पांच के तीन बटे सात इसका राइट आंसर है, तीन बटे सात इज द राइट आंसर. समझ में आई बात, क्या कहना चाह रहे हैं? अब इसका फार्मूला मैं लिख देता हूं, क्वेश्चन के माध्यम से फार्मूला समझे तो ज्यादा अच्छे से क्लियरिटी मिलती है, मैं डायरेक्ट फार्मूला लिखता तो नहीं समझ में आता। फार्मूला सिंपल यही है कि ए इंटरसेक्शन बी अगर तुम्हें निकालना है, ये निकला कहां से ये समझो। मान लो तुमने अभी तक पढ़ा था पी ए बटे बी बराबर क्या पढ़ा था, P A intersection P B बटे में हमारे पास क्या था पी बी, इसको इस साइड भेज दो, तो पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर P B into P A but, अरे भाई अरे रुक जाओ, फिर से लिख देता हूं, इस पदों में लिख देता हूं ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। पी बी बटे ए का क्या लिखोगे, पी ए इंटरसेक्शन बी बटे का पी ए, पी ए को इस साइड भेज दो तो ये हो जाएगा पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर P A into P B बटे ए। यही फार्मूला है, इसी से निकला है, बस इसको इस साइड भेज दो। तो ए इंटरसेक्शन बी अब हमें निकालना है, मतलब ए घटना भी हो और बी घटना भी हो, मतलब दोनों के घटित होने की प्रायिकता। तो पहले पहले ए की घटित होने की प्रायिकता, फिर पी बी बटे ए, मतलब बी के घटित होने की प्रायिकता जबकि ए घट चुकी हो, क्योंकि ए कहां घट गई, यहां पर घट गई, बस यही बात कह रहा है। अगर यहाँ पे तीन घटनाएं हो, मान लो ये कहते हैं P A intersection B intersection C, तो ये तीनों घटनी चाहिए, चार हो पांच हो एन हो, कोई दिक्कत नहीं। तो कैसे लिखोगे, पहले पी ए के घटित होने की प्रायिकता, फिर आप क्या लिखोगे पी बी के घटित होने की प्रायिकता जबकि ए घट चुकी हो, फिर क्या लिखोगे, फिर आप लिखोगे ए और बी, यहाँ पे ए घट गई, यहाँ पर बी घट गई, तो मतलब ए बी के घटित होने, ए सी के घटित होने की प्रायिकता जबकि ए और बी घट गई हो। कहने का मतलब यह है कि ऐसे आप गुणा में चलते जाओ, पहली बार में ए के घटित होने की प्रायिकता, दूसरे में बी के घटित होने की प्रायिकता जबकि ए घट चुकी है। इस बार ए और बी दोनों घट गई तो सी के घटित होने की प्रायिकता जब ए और बी घट चुकी हो, जो नीचे लिखी है उसके घटित होने की प्रायिकता मतलब वो घट चुकी है, और जो ऊपर लिखी है उसकी प्रायिकता निकालनी। तो ऐसे ही फार्मूला बनता जाएगा। ये क्वेश्चन हमने उसी माध्यम से किया है। अगला एक और करते हैं, अभी और समझ में आ जाएगा। सिंपल क्वेश्चन होते हैं, आसान क्वेश्चन होते हैं। बावन ताश की अच्छी तरह फेंटी गई गड्डी में से एक के बाद तीन पत्ते निकाले गए, तीन पत्ते निकाले गए बावन ताश के पत्तों में से। हमारे पास बावन पत्ते थे, एक गड्डी थी हमारे पास ताश के पत्तों में से, इनसे तीन पत्ते निकाले गए। पहले पत्ते, पहली घटना को ए मान लो, दूसरी घटना को बी मान लेते हैं। अच्छा क्या कह रहा आगे पढ़ लेते हैं पहले। एक के बाद एक तीन पत्ते निकाले गए, ठीक है, इससे तीन पत्ते निकाले। पहले दो पत्ते बाद से हो और तीसरा इक्का का पत्ते निकलने की प्रायिकता क्या है। कह रहा पहले दोनों पत्ते बाद से होना चाहिए और तीसरा इक्का होने की प्रायिकता क्या है। सिंपल बात समझो, मतलब यह है बादशाह के निकलने की प्रायिकता को मैं के से लिख देता हूं कि के फॉर किंग होता है ना, के मतलब हो गया घटना के हो गई बादशाह निकलने की प्रायिकता। अच्छा एक चीज और बतानी थी, चलो अभी बता देते हैं। घटना के हो गई हमारे पास बादशाह निकलने की प्रायिकता, बादशाह निकलना, ठीक, निकलना, ठीक। और घटना ए, ए फॉर एस मतलब कि इक्का, ए हो गई इक्का निकलना, मैंने मान ली क्योंकि इसमें दो बादशाह ही हैं तो उनको दो बार के लिख लेंगे, करे परेशान ना होना, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा एक बात ये बतानी थी, इंपॉर्टेंट बात, जैसे ये पी ए इंटरसेक्शन बी लिखा है ना, इसको आप बुक में कहीं कहीं पाओगे P A into B. Intersection का मतलब होता है मल्टीप्लाई, इसलिए कभी पी ए बी डायरेक्ट भी लिख देते हैं। अगर ये यूनियन होता है तो हम प्लस लगाते हैं, मतलब कि ये लिख लेते हैं पी ए प्लस का पी बी, ऐसा कुछ। लेकिन सिंपल बात यही है, पहले इंटरसेक्शन की बात समझ लें, उसी का यूज आता है ज्यादा। ए इंटरसेक्शन बी कहीं लिखा है, इसको कहीं कहीं ये भी लिखा पाओगे पी ए पी बी, मतलब P A into B. Simple A into B का मतलब इंटरसेक्शन ही है कि दोनों घटनाएं घटित हो रही, तो ये कहीं कहीं लिखा पाओगे तो परेशान ना होना, ठीक है। इसको लिख देते हैं इधर साइड में ताकि कंफ्यूज ना हो, ठीक। आगे आओ, देखो अब यहां पर हमें प्रायिकता किसकी निकालनी, हमने प्रायिकता निकालनी है कि आपने तीन पत्ते गड्डी थी आपके पास, ध्यान सुनना, एक गड्डी थी, इससे तीन पत्ते तुमने निकाले, एक, फिर दो और फिर तीन। तो जो पहला निकाला पत्ता वो भी बादशाह था, दूसरा निकाला वो भी बादशाह था, और तीसरा पत्ता देखा तो वो इक्का था। तो मतलब तुम्हें पहली बार में भी बादशाह चाहिए था के, दूसरी बार में भी बादशाह चाहिए था के, और तीसरी बार में चाहिए था तुम्हें इक्का। ये मैंने ऐसे लिख दिया। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि पहली बार भी बादशाह इंटरसेक्शन दूसरी बार भी बादशाह इंटरसेक्शन तीसरी बार में इक्का। ये लिखो चाहे ये लिखो, दोनों बातों का मतलब एक है, ठीक है, कंफ्यूज ना होना।
तो पी के पहली बार में बादशाह आ गया, दूसरी बार में तुम्हारे पास फिर से बादशाह आया, जबकि एक बादशाह तुम निकाल चुके हो, पी के अपॉन के, कोई दिक्कत तो नहीं, क्योंकि आपने पहली बार में बादशाह, दूसरी बार बादशाह निकलने की प्रायिकता, जबकि एक बादशाह तुम निकाल चुके हो। तीसरी बार में, तीसरी बार में तुम्हें क्या चाहिए? तीसरी बार में सर इक्का हमें चाहिए, जबकि इस बार हम दो बादशाह निकाल चुके हैं, इक्का हमें चाहिए जबकि हम दो बादशाह निकाल चुके हैं। ठीक है, लिख दो। बादशाह निकलने की प्रायिकता होती कितनी है यार? एक बावन ताश के पत्तों में चार तो के होते हैं और चार ही ए होते हैं, मतलब चार बादशाह होते हैं, चार ही इक्के होते हैं, चार किंग होते हैं, चार एस होते हैं। अब चार बादशाह होते हैं तो चार में से कोई भी पत्ता निकला है, बावन में से उन चार में से कोई निकला है, तो चार बटे बावन, चार बादशाह होते हैं, टोटल बावन पत्ते होते हैं तो चार बटे बावन, तो ये हो गई। अब एक बादशाह तो निकल आया, मतलब यहां पर एक पत्ता ऑलरेडी निकल आया और वो पत्ता भी निकला तो बादशाह निकला, तो एक पत्ता निकल आया तो पत्ता कितने बचे? इक्यावन, उसमें से एक बादशाह भी निकल आया, मतलब ये तीन बटे इक्यावन, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब दो पत्ते निकला, एक पत्ता यहां निकला, एक पत्ता यहां निकला, पचास बचे, बावन थे, दो पत्ते निकला है, पचास बचे, उसमें से दोनों इक्के निकले, एक दोनों बादशाह निकले, इक्का एक भी नहीं निकला, इक्के कितने होते हैं? चार, तो चार बटे पचास, यही इसका आंसर है। कैलकुलेट कर लेना भैया, दैट्स योर आंसर, गुणा भाग कर लेना। आसान क्वेश्चन है यार एकदम, कुछ है ही नहीं, बस थोड़ा सा ध्यान देना है और आपका आंसर आपके सामने होगा। ठीक है, समझ गए ना? चले आगे। यहां तक अच्छा बात सबको क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं यहां तक बताओ, कोई समस्या हो तो यहां तक बताओ फिर भाई। अब ये क्वेश्चन जो है ये स्वतंत्र घटनाओं का क्वेश्चन है। स्वतंत्र घटनाएं क्या होती हैं, स्वतंत्र घटनाओं का मतलब समझ लेते हैं, एक छोटा सा इंट्रोडक्शन कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिया नहीं है, चलो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अलग से, इधर ही समझ लेते हैं, कुछ खास ऐसा है नहीं, समझ में आ जाएगा विदाउट उसके भी। स्वतंत्र घटनाएं, स्वतंत्र घटनाओं का मतलब ये है कि जैसे कोई भी दो घटनाएं थी, जैसे अभी पीछे हमने जो घटनाएं पढ़ी थी उसमें थी सहप्रतिबद्ध कंडीशनल probability, मतलब कोई घटना एक दूसरे पर आश्रित ना हो, स्वतंत्र हो, इंडिपेंडेंट हो, मतलब घटना ए का बी से कोई लेना देना नहीं हो, ना कि घटना बी का ए से कोई लेना देना हो, मतलब ए और बी दोनों अलग अलग घटनाएं हो, सिंपल सी बात ये समझो, ठीक। अगर कोई भी दो घटनाएं हमारे पास, ये दोनों घटनाएं अलग अलग होंगी, जैसे अभी हम लिख रहे थे पी ए बटे बी बराबर, तो ये सिंपल क्या होता है, मान लो हमें क्या करना है, ए के घटित होने की प्रायिकता निकालनी जबकि घटना बी घट चुकी हो। पी ए बटे बी का मतलब यही होता है कि ए के घटित होने की प्रायिकता जबकि बी घट चुकी हो। तो ये अभी तक हम लिखते थे P A intersection B upon P B, अब डायरेक्ट ही हो जाएगी पी ए के बराबर, मतलब बी से कोई लेना ही देना नहीं है, तो ये सिंपल पी ए की घटना पे डिपेंड करेगा। तो सिंपल ये क्या होगा, पी ए बटे बी बराबर होगा पी ए के, कोई लेना देना नहीं कि हमारे पास ए इंटरसेक्शन बी क्या है या बी के घटित होने की प्रायिकता, क्योंकि अभी तक उस पर डिपेंडेंट होते थे घटना बी पे। अब घटना बी से हमारा कोई लेना देना नहीं होगा, अभी क्वेश्चन के माध्यम समझ में आ जाएगा। ए इंटरसेक्शन बी खोलो तो ये होता है पी ए इंटरसेक्शन बी बटे में होता है पी बी, ये हो जाएगा पी ए। तो आपको जब कोई दो घट स्वतंत्र घटनाएं प्रूफ करना होगा तो आप क्या कथन प्रूफ करोगे कि पी ए इंटरसेक्शन बी जो होगा वो बराबर होगा P A into P B के। बस यही मेन कथन है यहां पर कि जब आपको कोई दो घटनाएं स्वतंत्र प्रूफ करनी होंगी तो यही कथन आप प्रूफ करोगे, यही काम आएगा ज्यादा। ये भी एक बात है कि स्वतंत्र घटनाओं का मतलब ये होता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि दो अगर स्वतंत्र घटनाएं हैं तो उनका इंटरसेक्शन जो होगा वो दोनों प्रायिकताओं के अलग अलग मल्टीपल के बराबर होगा। यही हम स्वतंत्र घटनाओं में प्रूफ करते हैं, मतलब उन पर कोई आश्रित नहीं होगी कोई घटना। फॉर एग्जाम्पल जैसे क्वेश्चन था, ये कह रहा है एक अभिनत मतलब अनबायस्ड पासे को दो बार उछाला गया, दो बार उछाला जाएगा तो यही केस बनेंगे। मान ले घटना ए पहली उछाल पर विषम संख्या प्राप्त होना है। अच्छा, पहली उछाल पर विषम संख्या, पहली उछाल पर विषम संख्या तुम्हें कहां दिख रही है, मैं इसमें बनाता हूं। पहली उछाल पर विषम संख्या, एक तो ये पूरी लाइन में एक आ रहा है, एक आ रहा है, ये विषम है, तो एक तो ये पूरी लाइन में दिख जाएगा, ठीक, ये विषम संख्या है, ये छह केस ये बन जाएंगे। एक ये हमारे पास है, सब जगह ये हमारे पास विषम संख्या है, तीन आ रहा है, एक हमारे पास ये पहली उछाल पर हर जगह विषम संख्या है, एक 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 चल रहा है, ये फिर तीन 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 चल रहा है, फिर पांच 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 चल रहा है, मतलब टोटल ये अठारह केस हो जाएंगे। घटना ए में कितने केस आ जाएंगे टोटल हमारे पास अठारह आ जाएंगे, छह ये, छह ये और छह ये, तो छह तीन, छह तीन बारह अठारह आ जाएंगे। घटना बी कह रहा है द्वितीय उछाल पर विषम संख्या प्राप्त होना। अगर द्वितीय उछाल पर विषम संख्या चाहिए तुम्हें तो द्वितीय उछाल पर विषम संख्या में ये देखो बाद में एक आ रहा है तो एक तो ये हो जाएगी, मतलब छह तो ये हो जाएंगी, यहाँ पे दो आ रहा है द्वितीय उछाल में, यहाँ पे ये तीन आ रहा है, ये आ जाएंगी छह संख्या। यहाँ चार आ रहा है द्वितीय उछाल में, यहाँ सब जगह पांच आ रहा है द्वितीय उछाल में, दूसरी बार पासा फेंकने पर, तो ये छह, मतलब ये भी हमारे पास अठारह हो जाएंगे, अठारह ये हो जाएंगी और टोटल अठारह ही ये हमारे पास हो जाएंगी। अठारह और अठारह मतलब टोटल तो छत्तीस केस हैं ही, कोई दिक्कत नहीं है। अठारह हमारे पास पहली बार में मतलब विषम आ रही है और दूसरी बार में विषम आ रही है, ये अठारह हो गए। हम प्रूफ क्या करते हैं, जब भी हमें क्या दिखाना है, देखो कह रहा है घटना ए व बी हमारे पास जो है ये स्वतंत्र घटना है, स्वतंत्र परीक्षण कीजिए इनका, स्वतंत्र घटना है ये प्रूफ करना है। तो पहले आप मान लो पी ए निकाल लो, पी ए मतलब क्या है, ए हमारे पास क्या है, घटना ए लिख देते हैं, घटना ए हमारे पास है पहली उछाल पर विषम संख्या, पहली उछाल पर विषम संख्या। घटना बी हमारे पास क्या है, दूसरी उछाल पर विषम संख्या, उछाल पर विषम संख्या, ठीक। तो पी ए हमारे पास क्या हो जाएगा, टोटल केस तो हमारे पास कुल परिणाम तो 36 है, अनुकूल परिणाम कितने हो गए, पहली उछाल पर 6 6 6 18, मतलब 18 दूना 36, एक बटे दो आ गया। पीबी कितना हो जाएगा, वो भी हमारे पास अठारह बटे छत्तीस हो जाएगा, वो भी एक बटे दो आ जाएगा। अच्छा पी ए इंटरसेक्शन बी कितना हो जाएगा, तो उसके लिए हमें ए इंटरसेक्शन पहले बी चाहिए। ए इंटरसेक्शन बी क्या होगा, ए इंटरसेक्शन बी में कौन कौन से अवयव है, देखो ए इंटरसेक्शन बी में वो अवयव होंगे जहां पे ये दोनों पॉइंट एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे होंगे। जैसे फॉर एग्जांपल एक तो ये अवयव है, दोनों में आ रहा है, ठीक, जहां रेड और ब्लू जो दोनों दोनों मिल रहे हैं, एक ये है, एक ये है, एक ऐसे ये है, ये है, फिर ये है, एक ऐसे ये है, फिर ये है और ये, जहां पे दोनों एक दूसरे को काट रहे हैं वो मतलब कॉमन है। इसमें भी आ रहा है रेड वाले में, ब्लू वाले में, मतलब वो वैनिश्ड है ए और बी में, ये भी वैनिश्ड है, ये भी vanished, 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 vanished. तो तीन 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 छह तीन नौ, तो नौ अवयव ऐसे हैं जो हमारे पास इंटरसेक्शन में आ रहे हैं। तो सिंपल मैं इसको ऐसे कर देता हूँ, इसमें अवयवों की संख्या सीधे लिख देता हूँ नौ, ठीक है, नौ है अवयवों की संख्या। अब नौ है अगर अवयवों की संख्या, तो हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए simple P A intersection B. तो पी ए इंटरसेक्शन बी हमारे पास क्या हो जाएगा, ये नौ है, अनुकूल परिणाम कुल परिणाम छत्तीस है, मतलब कि एक बटे चार आ जाएगा। अब देख लो तुम्हारे पास सामने दिख रहा है कि पी ए इंटरसेक्शन जो बी है, अरे ए इंटरसेक्शन बी जो है वो बराबर है P A into P B के। पी ए इंटरसेक्शन बी चार एक बटे चार है, ये भी एक बटे दो इंटू एक बटे दो मतलब बराबर है एक बटे चार के। कथन सत्य है, यहां से लिख दोगे ये दोनों कथन बराबर आ गए, अतः ये स्वतंत्र घटना है। बस यही प्रूव करके दिखाना है, अतः स्वतंत्र घटनाएं हैं। जब भी ऐसा आप प्रूव करके दिखा दोगे, बस स्वतंत्र घटनाओं में यही प्रूव करके दिखाना होता है कि ये ये कथन जो है ये प्रूव होना चाहिए, ये वाला। दोनों के पहले अलग अलग प्रायिकता निकाल के इंटरसेक्शन के साथ निकाल देना, वही आंसर हो जाएगा। यहां तक बात सबको समझ में आ गई? अच्छा, यहां तक क्लियर है सभी को? इसके बाद चलते हैं आगे, देख लो एक बार, ठीक है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, जो उदाहरण नंबर हमारे पास थर्टीन है। अब इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें वैसे तो ये थोड़े अच्छे क्वेश्चन है, उसी लेवल पे कुछ नया सीखने को मिलेगा यहाँ से। अब कह रहा है इस क्वेश्चन में कि सिद्ध कीजिए कि यदि ए और एफ दो स्वतंत्र घटनाएं हैं तो ई और एफ डैश भी स्वतंत्र होंगी। कहने का मतलब ये है, क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है अगर देखें कि ई और एफ जो है हमारे पास ये स्वतंत्र घटनाएं हैं, ई और एफ हमारे पास स्वतंत्र घटनाएं।
स्वतंत्र घटनाएं। अब हमें ये बात पता है कि अगर कोई भी दो घटनाएं स्वतंत्र हैं, इसकी परिभाषा हम लोग पढ़ रखे हैं, तो उसकी परिभाषा के अनुसार क्या होता है कि पी ई इंटरसेक्शन एफ, मतलब दोनों घटनाओं का जो इंटरसेक्शन होगा वो दोनों की प्रायिकताओं के गुणनफल के बराबर होगा, पी और पी एफ के बराबर होगा। ये बात हमें पता है परिभाषा से स्वतंत्र घटनाओं की। और आगे में सिद्ध करने को ये बोला है उसने कि सिद्ध करना है हमें, क्या सिद्ध करना है? सिद्ध ये करना है कि जो हमारे पास ई और एफ डैश होगी वो भी स्वतंत्र घटनाएं होंगी, एफ डैश भी स्वतंत्र घटनाएं होंगी। ये हमें यहां से क्या करना है, इसे सिद्ध करना है। इस बात का मतलब ये हो गया कि दोनों का इंटरसेक्शन एफ डैश है इस बार, ये हमारे पास बेसिकली बराबर होगा पी ई और ये पी एफ डैश के, ठीक, इसके बराबर होगा। ये बात हमें सिद्ध करनी है। अभी समझ में आ जाएगा, आसान सा क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा ध्यान समझना। हम लोगों को परिभाषाएं क्लियर है तो हम लोग अच्छे से समझ लेंगे। इसके लिए मैं एक छोटा सा वेन डायग्राम बनाता हूं, बात समझो। मैं एक यहां पर क्या करता हूं, एक वेन डायग्राम बनाता हूं, ठीक। मैंने ये वेन डायग्राम बनाया, इसमें दो घटनाएं हमने ले ली, ये मान लो हमने दो घटनाएं ले ली, ये हमारे पास घटना ई है, ये हमारे पास घटना एफ है। अब अगर हम ये घटना दिखाना चाहें कि पी या ये ऐसा समझो ई इंटरसेक्शन एफ डैश, अगर मैं दर्शाना चाहूं कि ई इंटरसेक्शन एफ डैश क्या होगा, ई इंटरसेक्शन एफ डैश का मतलब क्या है, ध्यान से देखो एक बार, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट, बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, यूज होगा, बस समझ में आ जाएगा। अगर हम ई से इंटरसेक्शन कर रहे हैं एफ डैश वाला पार्ट, एफ डैश वाला पार्ट कौन सा होगा, एफ डैश का पार्ट मतलब ये हो गया कि एफ को हटाकर ई से हम क्या करेंगे, इस ई वाले पार्ट से हम इंटरसेक्शन करेंगे एफ डैश का। एफ डैश है कौन सा, एफ डैश ये बेसिकली जो है, जो एफ वाला पार्ट हटा दो तो ई के साथ इंटरसेक्शन होगा, तो ये वाला पार्ट निकलेगा, केवल ये वाला पार्ट जो है यही होगा। हमने क्या किया, इस ई से ये इंटरसेक्शन वाला पार्ट जो है ये सिंपल हट गया, ये पूरा एफ हट गया। बेसिकली क्या है, ई और एफ से पूरा एफ निकाल दो तो ये ई इंटरसेक्शन एफ डैश आ गया। इसका मतलब ये कैसे मिला, इसकी अगर हम प्रायिकता लिखना चाहें तो ये प्रायिकता हमारे पास डायरेक्टली यहां से बराबर होगी, ई से हम क्या कर दें, इस ई वाले से ये इंटरसेक्शन वाला पार्ट हटा दें, पी ई इंटरसेक्शन एफ हटा दें। यही मतलब तो है, ध्यान से देखो एक बार फिर से बताते हैं, इसी लाइन का मेन मतलब है, इसी से क्वेश्चन पूरा सॉल्व हो जाएगा। मैंने वेन आरेख बनाया, मैं ये जो सिद्ध करना उसका एलएचएस मैं यहां पर बना के दिखा रहा हूं। E intersection F dash, E intersection F dash का मतलब क्या हुआ, ई और एफ डैश नहीं, ई तो होना चाहिए और एफ डैश नहीं होना चाहिए। एफ डैश का मतलब क्या है, ये एफ है, अगर हम पूरा एफ निकाल दें, पूरे पूरे जो हमारे पास ये अगर देख रहे हो यू से, अगर हम ये एफ निकाल दें तो एफ डैश आ जाएगा। तो और ई के साथ उसका इंटरसेक्शन लेना, तो ये निकाल दिया और ई के साथ इंटरसेक्शन लिया तो ये पार्ट हो गया।
ये बराबर एक्चुअल में क्या किया कि पीई से अगर हम ये इंटरसेक्शन वाला पार्ट हटा दें, ये पूरे ई से अगर हम इंटरसेक्शन वाला पार्ट हटा दें तो ये इसके बराबर ही लिखा है, ठीक। अब देखो कैसे होगा। अब आगे हम क्या करते हैं, मैं यही लाइन पहले लिखता हूं, यहां से हो गया P E intersection F dash बराबर P E minus P E intersection F है, ये वैल्यू हमें दी है क्वेश्चन में, देखो पी ई इंटरसेक्शन एफ बराबर है पी ई और पी एफ के, मैं यहां पे लिख देता हूं पी इंटू पी एफ के। यहां से क्या करोगे, यहां से हमने क्या किया, पी ई कॉमन ले लिया। अगर पी ई कॉमन ले लिया तो बचा क्या, वन माइनस ये पी एफ है ना, हाँ वन माइनस पी एफ, और वन माइनस पी एफ को हम क्या लिख सकते हैं, पी एफ डैश। इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं पी एफ डैश। बस यही तो प्रूफ करना था, यही प्रूफ करना था भाई, सिद्ध हो गया, यही प्रूफ करना था। देखो एक बार ध्यान से, कुछ ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है, बस आराम से एक वेन डायग्राम के माध्यम से एक एलएचएस के स्टेटस को समझा, इसके कथन को, स्टेटमेंट को समझा, और इसके बाद ये हमारे पास इसकी बात क्लियर हो गई। समझ गए यहां तक, कोई डाउट तो नहीं? चले आगे। अब अगले क्वेश्चन इन्हीं पर आधारित कुछ अच्छे क्वेश्चंस करते हैं। स्वतंत्र घटनाओं पे ज्यादा लॉन्ग क्वेश्चन तो नहीं बनते हैं, लेकिन जो भी क्वेश्चंस बनते हैं उनकी बात करते हैं। जैसे बारह नंबर क्वेश्चन है, आसान है ये भी क्वेश्चन। देखो क्या कह रहा है, कह रहा है एक पासे को तीन बार उछाला जाता है तो कम से कम एक बार विषम संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता क्या है। एक पासा है उसको तीन बार उछाला गया है तो कह रहा है एक बार कम से कम विषम संख्या आना चाहिए, कम से कम एक बार तो आनी चाहिए, समझ रहे हैं ना। तो ऐसा हो रहा है, अगर समझ लो घटना मान ले कोई, यहां से मान लिया कि हमारे पास एक घटना है ई, पासे को उछालना, पासे पर विषम संख्या आना, सीधा लिखो पासे पर विषम संख्या आना, ठीक। तो पीई, पीई क्या लिखें, सीधा समझो ई में कौन कौन से अवयव आएंगे अगर वो लिखना चाहें तो ये हमारे पास कौन से आएंगे, एक, तीन और पांच। टोटल हमें एस पता ही है, एस में हमारे पास छह अवयव होंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, क्योंकि पासा उछाला गया है। अगर पासा उछाला गया है इन छह में से विषम संख्या आना एक, तीन, पांच दिखाएगा। अब कह रहा है कि जब पासा उछाला जाए तो कम से कम एक हमारे पास कम से कम कह रहा है कम से कम एक बार विषम संख्या प्राप्त होना, इसकी प्रायिकता हमें निकालनी है।
अगर हम क्या करें, बात समझना, अगर हम क्या करें टोटल में से, टोटल प्रायिकता कितनी होती है एक, उसमें से हम वो केस माइनस कर दें कि जिसमें हमें एक बार भी पहली बार उछाला उसमें भी विषम संख्या नहीं प्राप्त हुई, विषम संख्या नहीं प्राप्त होना पीई डैश, विषम संख्या प्राप्त होना पीई, विषम संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता पीई होगी, और एक बार सिक्का उछाला जा रहा तो ये तीन बटे छह मतलब कि कितनी आ जाएगी, एक बटे दो आ जाएगी। विषम संख्या नहीं प्राप्त होने की प्रायिकता कितनी हो जाएगी, वन माइनस एक बटे दो, वो भी एक बटे दो हो जाएगी। ठीक, बात समझ गए ना। विषम संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता एक बटे दो, विषम संख्या नहीं प्राप्त होने की भी प्रायिकता एक बटे दो। हमने क्या किया, टोटल में से वो केस माइनस कर रहे हैं जिसमें हमें पहली बार में विषम संख्या नहीं प्राप्त हुई, दूसरी बार उछाला उसमें भी विषम संख्या नहीं प्राप्त हुई, और तीसरी बार उछाला उसमें भी विषम संख्या प्राप्त नहीं हुई। इस कथन का एक बार मतलब समझना, बस थोड़ा ध्यान से सोचना मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि मैंने क्या किया कि पूरे केसेस में से, सारे केसेस में से मैंने वो केस माइनस कर दिए जिसमें से पहली बार में भी विषम संख्या नहीं आई, दूसरी बार में भी विषम संख्या नहीं आई और तीसरी बार में विषम संख्या नहीं आई। तो तीनों बार में अगर विषम संख्या नहीं आने वाले केस माइनस कर दिए तो कौन से केस बच गए जिसमें विषम संख्या आई होगी। और हमें वही बताना है कि कम से कम एक बार, मतलब न्यूनतम एक बार तो आई होगी, ज्यादा से ज्यादा बहुत कितनी बार भी आ जाए, तीनों बार आ जाए कोई दिक्कत नहीं। तो हमने टोटल में से वो प्रायिकताएं माइनस कर दी जिसमें पहली बार में विषम संख्या नहीं आई थी, दूसरी बार में भी नहीं आई थी और तीसरी बार में नहीं आई। तो बची हुई जो हमारे पास probability रखी होगी वो हमारे पास उसमें विषम संख्या आई होगी। सीधी सी बात ही हो गई। तो वन माइनस ये कितना हो गया, one by two into one by two into one by two, इन सब की प्रायिकता हमें पता थी। वन माइनस ये कितना हो गया, एक बटे दो दूना चार दूना आठ, मतलब कि आठ एकम आठ, सात बटे आठ, सात बटे आठ इसकी प्रायिकता हो जाएगी। बात क्लियर सभी को? कोई समस्या हो तो बताओ, आसान क्वेश्चन है एक बार, ठीक है। हमने तीनों बार वाले वो केस माइनस कर दिए। अगर हम वैसे केस लेते चलते कि पहली बार में आ गई, फिर दूसरी बार, तीसरी बार, तो बहुत सारे केस बन जाते। तो हमेशा याद रखो एक में से माइनस कर दो, वो ज्यादा आसान रहेगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ये बारहवां क्वेश्चन हो गया। अगला हमारे पास चौदहवां क्वेश्चन है, प्यारा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन, इसमें भी सोचने वाली बात है। देखो क्या कह रहा है, कह रहा है एक विशेष समस्या को ए और बी दो स्वतंत्र रूप से हल करने की प्रायिकताएं दी गई हैं एक बट्टे दो और एक बट्टे तीन। कहने का मतलब है कोई समस्या है, कोई प्रॉब्लम है, उसको हल करने की जो ए और बी के द्वारा जो उनकी प्रायिकताएं हैं कि ए हल कर लेगा या बी, ए या बी कोई दो व्यक्ति मान सकते हो, तो वो ए के द्वारा हल करने की प्रायिकता कितनी है एक बट्टे दो और बी के द्वारा हल करने की प्रायिकता कितनी है एक बट्टे तीन। कह रहा है समस्या हल करने का प्रयास करते हैं स्वतंत्र रूप से, अलग अलग, मतलब ए और बी पर कोई आश्रित नहीं है, ए अपना अलग समस्या हल कर रहा है, बी अपना अलग समस्या हल कर रहा है। स्वतंत्र रूप से समस्या को हल करने का प्रयास करते हैं तो प्रायिकता हमें ज्ञात करनी है कि समस्या हल हो जाती है। पहला केस है हमारे पास, कह रहा है कि समस्या हल हो जाती है, ठीक, अगर समस्या हल हो जाती है तो या तो ए ने हल कर दिया होगा या बी ने हल कर दिया होगा, या हो सकता है दोनों ने हल कर दिया हो। तीन केस बनेंगे। मान लो ए ने हल कर दिया था, बी नहीं हल कर पाया था तो भी समस्या हल हो जाएगी। बी ने हल कर दिया था, ए नहीं कर पाया था तो भी समस्या हल हो जाएगी, क्योंकि स्वतंत्र रूप से किसी को पता तो है नहीं, ए अपना अलग कर रही है, बी अपना अलग कर रहा है, इसने हल कर लिया, इसने हो सकता नहीं कर पाया तो भी समस्या तो हल ही हो गई। इसने कर लिया लेकिन ये नहीं कर पाया तो भी समस्या हल हो गई। हो सकता दोनों ने कर दिया तो भी समस्या हल हो गई। तो हमें पता तो है नहीं एक दूसरे को कि बता रहे हैं। तो बेसिकली बात क्या है यहाँ पर, बात यह है कि हमें प्रायिकता ज्ञात करनी, मान लो ए ने हल कर लिया, बी नहीं हल कर पाया, बी डैश लिख दिया, ठीक, या इंटरसेक्शन है इसके बीच के समय, तो P A intersection B dash, B dash मतलब है वो हल नहीं कर पाया। तो जैसे पी ए डैश हमें निकालना है तो पी ए डैश का मतलब क्या है कि one minus one by two, तो ये भी वन बाई टू हो जाएगी, और पी बी डैश कितना हो जाएगी, बी के द्वारा ना हल करने की प्रायिकता वो भी कितना हो जाएगी वन माइनस एक बटा तीन, तो वन माइनस एक बटा तीन कितना हो जाएगा, दो बटा तीन ना, हाँ दो बटा तीन, ये दो बटा तीन हो जाएगी, ठीक। तो ए ने हल कर लिया लेकिन बी हल नहीं कर पाया, या फिर हो सकता है कि बी ने हल कर लिया हो, ए नहीं हल कर पाया हो, या फिर हो सकता है दोनों ने हल कर लिया, तो भी समस्या हल हो जाएगी। ये बात हमें समझ में आ गई, बस लिख दो P A into B dash. A हमारे पास पी के हल होने, ए के हल होने की प्रायिकता एक बटे दो, बी डैश मतलब कि दो बटे तीन, प्लस पी बी एक बटे तीन, ए डैश मतलब एक बटे दो, P A into B one upon two, one upon three. Calculate कर लो भाई से, ये हो गए दो बटे छः प्लस एक बटे छः प्लस एक बटे छः, मतलब तीन बटे छः, ए, दो एक चार बटे छः, ये हो गया चार बटे छः, मतलब दो बटे तीन आ जाएगी इसकी प्रायिकता पहले पार्ट की। दूसरा पार्ट पे आओ, दूसरे पार्ट में कुछ खास नहीं है। दूसरे पार्ट में इसने कहा उनमें से तथ्यता कोई एक समस्या आ गई। तथ्यता तथ्यता का मतलब होता है एग्जैक्टली, तथ्यता मतलब एग्जैक्टली, ठीक, एग्जैक्टली एक व्यक्ति ने ही हल करी हो, मतलब ये दोनों वाला केस नहीं आएगा कि ए और बी दोनों हल कर रहे हैं, या तो ए ने कर ली हो बी ना कर पाया हो, या बी ने कर ली हो ए ना कर पाया हो, तो सिंपल यही केस आ जाएंगे और कुछ नहीं। इसको उठा लो, अरे रुक जा, ये केस उठा लो, समझ गए ना। ए ने हल कर ली, बी नहीं कर पाया, बी ने कर ली, ए नहीं कर पाया, इसको कैलकुलेट कर लो, ये बेसिक आ जाएगा हमारे पास दो बटे छः प्लस एक बटे छः, मतलब एक बटे दो आ जाएगी इसकी प्रायिकता, ठीक है। तो दोनों पार्ट के आंसर यही हो जाएंगे, एक दो बटे तीन हो जाएगी, एक एक बटे दो हो जाएगी, बस यही यहाँ पे बताना और कुछ नहीं बताना। तथ्यता मतलब एग्जैक्टली है, तो कोई एक हल कर ले रहा होगा, दूसरा नहीं कर पा रहा होगा, सीधी सी बात ही है, ठीक है। चौदह नंबर अच्छा क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछने लायक क्वेश्चन है, ये तीनों क्वेश्चन जो, ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन मतलब जो भी क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ ना इसमें, मतलब One Shot के माध्यम से जो क्वेश्चन मैं लाता हूँ, मैं वही क्वेश्चन लाता हूँ जो बेहद इंपॉर्टेंट है।
और जो लॉन्ग क्वेश्चंस में बनते हैं, जो टफेस्ट क्वेश्चन हो सकते हैं, वो क्वेश्चन मैं खुद से लेता हूँ, ताकि ऐसा ना हो कि सिंपल सिंपल वाला कवर हो गया सर, लगा One Shot तो बहुत अच्छे से हो गया, और फिर बाद में जब हम क्वेश्चन करने बैठे तो क्वेश्चन नहीं लग रहे हमसे। One Shot करने का मतलब ये है कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे तुम्हें लगे कि नहीं, इन क्वेश्चंस को करने में थोड़ा सा सोचना पड़ा, दिमाग लगाना पड़ा, तो मतलब जो बुक के वो क्वेश्चंस हैं जिनसे आपको डर लगता है, जिन पे ज़्यादा चांसेस हैं एग्जाम में आने का, या फिर जो इंपॉर्टेंट भी है, उस टाइप के क्वेश्चन मैं यहाँ पे कवर कराता हूँ। चाहे सारे One Shot की आप बात कर लो, आप स्टार्टिंग से कोई भी देख लो, तो लास्ट चैप्टर चल रहा है अपना। अब आगे चलते हैं। अब सिंपल इस पे अगर बात करें, एक दो क्वेश्चन और इस पे करते हैं, फिर चलेंगे वेज प्रमेय के पास। इस पे और जो अच्छे अच्छे क्वेश्चन हो सकते हैं। ये चौथा क्वेश्चन है, प्यारा क्वेश्चन है ये भी। फिर वेज प्रमेय पे चलेंगे, वहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे, वहां से भी सबसे टफेस्ट क्वेश्चन मैंने ले रखे हैं जो आपको जिनसे डर लगता है। पहले इसकी बात कर लेते हैं। कह रहा है हमारे पास चौथा क्वेश्चन है, एक न्याय सिक्के को और एक अभिनत पासे को उछाला गया, एक सिक्का और एक पासा उछाला गया। अगर एक सिक्का और पासा उछाला जाएगा तो टोटल केसेस कैसे बनाओगे, मतलब सैंपल स्पेस कैसे बनाओगे, प्रतिदत्त समष्टि कैसे बनाओगे। सिक्का और पासा उछाला जाएगा, मान लो सिक्का और पासा उछाला गया तो सिक्के पर हेड आया तो उसके साथ हो सकता पासे पर वन आया हो, सिक्के पर हेड आया हो सकता पासे पर दो आया हो, सिक्के पर हेड आया और पासे पर तीन आया, सिक्के पर हेड आया पासे पे चार आया, सिक्के पर हेड आया पासे पर पांच आया, सिक्के पर हेड आया पासे पे छह आया। ऐसे ही टेल आया सिक्के पर तो पासे पे वन आया, फिर टेल आया सिक्के पर पासे पे टू, थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, फिर हमारे पास आ जाएगा सिक्स। यही केसेस बनेंगे। सिक्के और पासे को अगर मिक्स रूप से उछाला जाएगा तो सिक्के पर हेड या टेल आ रहा होगा, पासे पर एक से छह तक की कोई संख्या, तो हेड के साथ वही छह कॉम्बिनेशन, टेल के साथ वही छह कॉम्बिनेशन। ठीक है, कह रहा है ए घटना सिक्के पर चित्त आने को प्रकट करता है। घटना ए है इसमें, घटना ए क्या कह रहा है, पासे पर चित्त प्रकट करता है, पासे पर चित्त प्रकट करता है। अगर ए घटना पासे पर चित्त को प्रकट कर रहा है, मतलब हेड को प्रकट कर रहा है, हेड आने की प्रायिकता है पासे पर, तो इसमें कौन कौन से केस आ जाएंगे? मैं पहले घटना बी लिख देता हूं, फिर दोनों साथ साथ बना देंगे। घटना बी क्या कह रहा है, घटना बी कह रहा है पासे पर संख्या तीन प्रकट होना, पासे पर संख्या तीन प्रकट होना। अच्छा, एक चीज इसमें ध्यान से देखो, अभी तक हमने पीछे भी ये क्वेश्चन किया था जब सैंपल स्पेस में प्रायिकताएं अलग अलग थी प्रत्येक अवयव की, जो हमने पीछे क्वेश्चन कहीं किया था, प्रायिकताएं हमारे पास अलग अलग थी, जैसे ये क्वेश्चंस किए थे इनमें प्रायिकताएं अलग अलग थी प्रतिदत्त समष्टि में, लेकिन यहां पर ऐसा कुछ नहीं है। यहां पर प्रत्येक अवयव की प्रायिकता सेम है। देखो एक सिक्का है और एक हमारे पास पासा है, सबकी प्रायिकता एक बटे बारह चल रही है, देख लो कोई भी देख लो। तो यहां पर अपने पास फार्मूला एक्टिव है सारे, आराम से वैसे ही चलेगा, कुछ नया नहीं है यहाँ पे, वैसे ही उसी के अकॉर्डिंग चलेंगे। अब ए में हमारे पास अगर ए की बात करें, कह रहा पासे पर चित्त प्रकट होना, तो ए में हमारे पास कौन कौन से अवयव आ जाएंगे, ए समुच्चय अगर लिखना चाहें तो कह रहा है पासे पर चित्त प्रकट होता है, चित्त मतलब यही छह केस आ जाएंगे पूरे, head comma one, Head comma two, head comma three, head comma four, head comma five और हेड कॉमा सिक्स। और पासे पर पट प्रकट होने वाला घटना बी है, तो पट हमारे पास एक आ रहा है ए, तीन, पासे पर तीन प्रकट होना, हेड के साथ एक बार तीन है, एक बार टेल के साथ तीन होगा, तो ये दो घटनाएं हो गई। ए इंटरसेक्शन बी में क्या आ जाएगा, ए इंटरसेक्शन बी में एक घटना आ जाएगी हेड कॉमा थ्री। क्या कहना है हमें क्वेश्चन में कह रहा है ये स्वतंत्र है या परतंत्र, ये हमें बताना है, मतलब स्वतंत्र है या नहीं। तो सिंपल वही काम करना है, पहले पी ए निकाल लो। तो पी ए हमारे पास कितना हो जाएगा, पी ए हमारे पास टोटल है तीन तीन छः, छः टोटल केस कितने हैं बारह, मतलब एक बटे दो। पी बी कितना हो जाएगा, पी बी हमारे पास है कितने दो बटे बारह, मतलब कि बराबर आ जाएगा एक बटे छः। पी ए इंटरसेक्शन बी कितना हो जाएगा, पी ए इंटरसेक्शन बी हमारे पास हो जाएगा एक बटे बारह, एक है अवयव, टोटल बारह है, एक बटे बारह बराबर तो आ रहा है। P A into P B बराबर है पी ए इंटरसेक्शन बी के। स्वतंत्र घटना है, स्वतंत्र घटना है, ठीक है, बात क्लियर। स्वतंत्र घटना है, देख सकते हो, कोई दिक्कत ही नहीं। सैंपल स्पेस बनाओ, ए बी कथन के हिसाब से समुच्चय लिखो, इंटरसेक्शन निकालो, probability निकाल दो, आंसर आ जाएगा। आसान से क्वेश्चन है, बस थोड़े से सीखने की जरूरत है, सब चीजें क्लियर हो जाएंगी। चले आगे, ये चौथा नंबर क्वेश्चन था, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अभी काफी क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं। सातवां क्वेश्चन वो क्या कह रहा है, कह रहा है ए और बी ऐसी घटनाएं हैं, पी ए बराबर ये यूनियन ये है, पी बी बराबर पी दिया है, तो पी का मान निकालना है, घटनाएं परस्पर अपवर्जी। नई चीज आ गई एक छोटी सी, परस्पर अपवर्जी, नहीं कुछ नहीं है, इलेवंथ में पढ़ी है आप लोगों ने, परस्पर अपवर्जी घटनाएं पढ़ी है, परस्पर अपवर्जी, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स। तो परस्पर अपवर्जी घटनाएं कब होती है, परस्पर, अरे भाई परस्पर तो सही लिखो, परस्पर अपवर्जी घटनाएं, अपवर्जी घटनाएं याद है किसी को कि परस्पर अपवर्जी घटनाएं कौन सी होती थी, याद है किसी को? अरे जब ए और बी का इंटरसेक्शन करते थे और वो अगर फाई के बराबर आ जाता था तो उन्हें परस्पर अपवर्जी घटनाएं कहते थे। दो घटनाएं पड़ी थी, निशेष घटनाएं और पड़ी थी वहां। अगर A intersection B, A union B करने पर यस आ जाता था तो वो निशेष घटनाएं होती थी, और ए इंटरसेक्शन बी करने पर अगर फाइव आ जाता था तो वो सिंपल परस्पर अपवर्जी घटनाएं होती थी। ये बात याद है? मतलब सिंपल बात है कि ए और बी में कुछ भी कॉमन नहीं होना चाहिए। जैसे यहां पर कुछ कॉमन आ गया था, एक अवयव कॉमन था, ए इंटरसेक्शन जहां भी निकाला कुछ कॉमन निकला था, या जब कुछ कॉमन ना निकले रिक्त समुच्चय के बराबर आ जाए तो वहां पर वो परस्पर अपवर्जी घटना होती है। कैसे करना है अभी बात समझ में आ जाएगा। मतलब इसकी प्रायिकता जो होगी वो शून्य हो जाएगी, अगर कोई अवयव ही नहीं है तो इसका मतलब ये हो गया इसकी प्रायिकता शून्य हो जाएगी, सीधी बात ये। ये याद रखना, मैं बता दिया हूं ताकि कोई दिक्कत ना रहे आपको।
छोटा सा एक करके ऐसे इधर साइड में चिपका देते हैं, दिख रहा होगा। ठीक, अब क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि हमारे पास पीए दिया है, पीए हमारे पास है एक बटे दो और ए यूनियन बी दे रखा है तीन बटे पांच और पीबी दे रखा है। पहले चल रहे हैं परस्पर, पहली वाली बात कर रहे हैं, परस्पर अपवर्जी घटना है, मतलब हमारे पास जब ए इंटरसेक्शन बी जो है वो फाई के बराबर हमें दे रखा है, कहने का मतलब ये है। पीबी बराबर कितना दे रखा है, पी, पी परस्पर अपवर्जी घटना है तो सिंपल हम पहले पी ए यूनियन बी का फार्मूला लगाते हैं, वही सबसे अच्छा तरीका है, सबसे basic formula, P A plus P B और माइनस का P A intersection B. P A union B कितना है, तीन बटे पांच, पी ए हमारे पास कितना है, एक बटे दो, पी बी हमारे पास कितना है, पी के बराबर, ये जीरो हो गया, इसकी प्रायिकता जीरो होगी, परस्पर अपवर्जी घटना है, फाई कोई अवयव कॉमन नहीं तो प्रायिकता जीरो होगी। पी की वैल्यू यहां से निकाल देना यार, पी बराबर हो गया तीन बटे पाँच माइनस एक बटे दो, दस छः, कितना बचा पाँच, मतलब एक बटे दस आ जाएगी। कैलकुलेट कर लेना भाई, कैलकुलेशन देखते रहना, कहीं मिस्टेक हो जाए तो सही कर लेना। कह रहा दूसरी घटना हमारे पास स्वतंत्र घटना है। स्वतंत्र घटना का मतलब हमें पता ही है कि पी ए इंटरसेक्शन बी जो होगा वो बराबर होगा पी ए और पी बी का। स्वतंत्र घटना का मतलब सिंपल यही है। तो यहाँ पर हमें क्या निकालना है, स्वतंत्र घटना है, तो फार्मूला फिर से लगाना पड़ेगा, ए यूनियन बी बराबर हो जाएगा P A plus P B. ये क्वेश्चन बनते हैं यार, एक एक दो दो नंबर, दो मार्क्स में क्वेश्चन बहुत सारे ज्यादा पूछे जाते हैं। ये क्वेश्चन बस फार्मूले पर क्वेश्चन है, हल्का सा दिमाग लगाना, क्वेश्चन आ जाएगा। वैल्यू रखो यहाँ पर, मैं पहले एक बार रख ही देता हूँ। पी ए यूनियन बी बराबर हो जाएगा P A P B, A intersection B की जगह स्वतंत्र घटना है तो ये आ जाएगा P A P B. A union B हमारे पास कितना दिया गया है, A union B, A union B तीन बटे पांच बराबर पी ए हमारे पास कितना है एक बटे दो, पी बी हमारे पास पी है, पी ए हमारे पास एक बटे दो और ये पी है तो पी बटे दो हो गया। ठीक है, ये हमारे पास आ गया तीन बटे पाँच माइनस एक बटे दो बराबर ये हो गया पी बटे दो, ये एक बटे दस आया था बराबर पी, तो पी बराबर आ गया एक बटे पाँच। ठीक, दोनों वैल्यू आ गई एक बटे दस एक बटे पाँच, राइट आंसर है। ठीक है, देख लेना कैलकुलेशन बाकी करना ऐसे ही है। बात क्लियर सभी को? कुछ नहीं है ऐसा इसमें, सीधा बस फार्मूला लगाना है, आंसर आ जाएगा। बस परस्पर अपवर्जी घटनाओं का मतलब है उनकी इंटरसेक्शन की जो probability चल रही होगी वो जीरो चल रही होगी, क्योंकि कोई अवयव कॉमन नहीं होगा। और स्वतंत्र घटनाओं के बारे में हमने देख ही लिया कि इंटरसेक्शन अगर है तो वो पी ए पी बी के बराबर होता, मल्टीप्लाई के बराबर होता।
चलते हैं अगले पार्ट पे। अगला पार्ट दसवां क्वेश्चन, ये प्यारा क्वेश्चन है, कुछ नया थोड़ा सा सीखने को मिलेगा। कुछ देख रहे हो, कुछ देखो इसमें इलेवंथ का कितना यूज है, देख रहे हो एक चीज, जो बच्चे इलेवंथ में कम ध्यान देते हैं फिर यही दिक्कत आती है। समुच्चय चैप्टर का बहुत सारा उपयोग है इस चैप्टर में, मतलब बेसिकली समुच्चय का ही उपयोग है, और आगे फिर परमुटेशन कॉम्बिनेशन का भी उपयोग आता है बीच बीच में। तो इलेवंथ की जो probability उसमें तो परमुटेशन कॉम्बिनेशन का बहुत ही उपयोग है, तो यहाँ पर भी कुछ ना कुछ कहीं काम आएगा। वैसे ज़्यादा तो यहाँ नहीं काम आया, लेकिन सेट का बहुत काम आया। समुच्चय का काम तो स्टार्टिंग से ही चल रहा है, सैंपल स्पेस से लेके कोई भी हमने कुछ भी काम किया, सब में इंटरसेक्शन यूनियन इन सब का इलेवंथ का चैप्टर इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर किसी को दिक्कत लग रही हो, किसी को probability चैप्टर में थोड़ा सा भी डाउट लग रहा हो, तो एक बार इलेवंथ का सेट का चैप्टर थोड़ा सा रिवाइज कर ले, उसके बाद इस चैप्टर को देखेगा तो ज़्यादा से अच्छे से पकड़ पाएगा। इंटरसेक्शन यूनियन ये छोटी छोटी चीज़ें समझ लेगा कि कैसे क्या वर्क करती है, तो ज़्यादा क्लियरिटी के साथ कर पाएगा, ठीक है। बाकी ऐसा कुछ रॉकेट साइंस नहीं है, थोड़ा भी आता होगा तो आराम से समझ में आ जाएगा। कुछ सेट ऐसे वैसे भी आसान चैप्टर था। देखो क्या कह रहा है कि ए और बी स्वतंत्र घटनाएं हैं, पी ए बराबर वन बाई टू है, हमें दे रखा है पी ए बराबर वन बाई टू और दे रखा है पी बी बराबर सात बटे बारह। कह रहा है पी ए नहीं, ए नहीं का मतलब हो गया ए डैश, ठीक, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, ए नहीं मतलब ए डैश और और का मतलब हो गया इंटरसेक्शन, बी नहीं बी डैश बराबर हमारे पास दिया है एक बटे चार। क्या ए और बी स्वतंत्र घटनाएं हैं, ये सिद्ध करना है। स्वतंत्र घटनाओं के लिए पी ए पी बी और पी ए इंटरसेक्शन बी चाहिए। पी ए और पी बी तो है, ए इंटरसेक्शन बी के लिए क्या करोगे, यहाँ एक बेसिक सी थ्योरम यूज हो रही है, De Morgan's theorem. De Morgan's theorem क्या कहती थी, डिमॉर्गन्स थ्योरम ये कहती थी, मैं लिख देता हूं, डिमॉर्गन भैया क्या कहते थे, डिमॉर्गन भैया ये कहते थे <laughs> कि अगर हमारे पास A union A dash union B dash है तो इसको हम लिख सकते हैं ए इंटरसेक्शन बी का होल डैश। मतलब ए डैश बी डैश अलग अलग है, इसका होल डैश करना है तो यूनियन को इंटरसेक्शन में बदल दो। और अगर ये हमारे पास इंटरसेक्शन है बीच में अलग अलग में, तो इसको तुम्हें होल में बदलना है तो इंटरसेक्शन को यूनियन में बदल दो, ये कहता था। यहां पर क्या है, पी ए इंटरसेक्शन हमारे पास बी डैश है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं पी ए यूनियन बी का होल डैश बराबर एक बटे चार लिख सकते हैं ना, P A union B dash. और P A union B dash का मतलब क्या है, one minus P A union B बराबर कितना है, एक बटे चार के। तो one minus one by four जो होगा वो बराबर होगा पी ए यूनियन बी का, मतलब यहां से हम पी ए यूनियन बी निकाल लेंगे, तो पी ए यूनियन बी हमारे पास कितना आ जाएगा, तीन बटे चार के बराबर आ जाएगा।
ठीक, हमें क्या चाहिए, इंटरसेक्शन। अब सब कुछ है तुम्हारे पास, फार्मूला वही है एक ही, पी ए यूनियन बी बराबर फार्मूला होता है P A plus P B minus का P A intersection B. A intersection B यहां से निकाल लेंगे, ये हमारे पास है तीन बटे चार है, पी ए दिया ही गया था एक बटे दो है, ये सात बटे बारह है, minus P A intersection B. इधर ले आओ इसको, तो ये हो जाएगा पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर एक बटे दो सात बटे बारह और माइनस का तीन बटे चार। बारह एलसीएम ले लो, दो छंग बारह, सात माइनस चार तीन बारह, तीन त्रिकन नौ, तो ये आ गया हमारे पास P A union A intersection B. तो पी ए इंटरसेक्शन बी कितना आ गया, यहाँ से आ गया सात छः तेरह और नौ, तेरह नौ हमारे पास नौ चार तेरह, चार बटे बारह मतलब एक बटे तीन आ गया, तीन चौको बारह। ए इंटरसेक्शन बी हमारे पास क्या आ गया, एक बटे तीन। ये हमारे पास कितना है, ये तो बहुत ज्यादा है, नहीं है स्वतंत्र घटना यार। पी ए पी बी बराबर कितना हो जाएगा, एक बटे दो गुणे सात बटे बारह, मतलब सात बटे बारह दूना चौबीस, सात बटे चौबीस आ जाएगा, है ना, यही तो आएगा। और पी ए इंटरसेक्शन बी एक बटे तीन आ रहा है यार, कहाँ बराबर है, स्वतंत्र ए और बी स्वतंत्र घटनाएं नहीं है, स्वतंत्र नहीं है, मैं लिख दे रहा हूँ डायरेक्ट ऐसे, स्वतंत्र नहीं है लिख देना तुम, ठीक है, देख लो निकाल के। उसे वैसे तो सही लग रहा है, स्वतंत्र नहीं है, कैलकुलेशन तो कहीं ऐसा कुछ है नहीं, कुछ मिस्टेक है। A dash B dash A union B का होल डैश एक बटे चार, ये इधर गया, ये माइनस का हो गया चार, तीन बटे चार, पी ए एक बटे दो, एक बटे बारह, ठीक है, नहीं होगा, कोई नहीं, नहीं हो सकता ऐसा कोई वो नहीं है। बट डी मॉर्गन थ्योरम भाई याद करना, याद कर लेना, अगर तुम्हें लगे कि ये डी मॉर्गन भैया नहीं ऐसा कुछ हमारे दिमाग में आ रहा है, इसको याद कर लेना, इस स्टेटमेंट को याद कर लेना, इसी के अनुसार ये क्वेश्चन लगेगा। दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और ऐसा एक्सरसाइज में दिया गया है, दसवां ग्यारहवां या नौवां में दिया गया है, उसको एक बार तुम खुद से लगाना, सेम पैटर्न का है, इसी डी मॉर्गन का वहां पे भी छोटा सा उपयोग है और क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, बस इसी के उपयोग। वहां नहीं वाला क्वेश्चन है, वहां पे डी मॉर्गन लगेगा, ये थ्योरम लगाओगे बस आंसर निकल आएगा, ठीक है, करना एक बार ट्राई करना उस क्वेश्चन को। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला हमारे पास यहां से स्टार्ट होती है वेस प्रमेय, ठीक। तो अब हमारे पास अंतिम एक्सरसाइज है, मतलब हमने दो एक्सरसाइज फिनिश कर ली है, ये लास्ट एक्सरसाइज है जिसमें हमें वेस प्रमेय के बारे में बात करनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट इस वजह से इससे लॉन्ग क्वेश्चन बनता है, ठीक, इससे लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा एक तो, और इससे जितने भी टफेस्ट क्वेश्चन है वो मैंने यहाँ पर ले रखे हैं। इसमें अगर आप यहाँ से बात करें छोटी सी एक, अगर एक छोटा सा फार्मूला है यहाँ पे, फार्मूला ये कहता है, मान लो कि हमारे पास कोई घटना ए है जो दी गई है, एक घटना ए दी गई है, ये हमारे पास दी गई घटना होगी, दी गई होगी। मान लो इसके अलावा एक ई वन घटना दी है, ठीक, एक ई टू घटना दी है, और हो सकता है ई थ्री घटना भी दी हो, मतलब उसकी बात कर रहा हूं, ठीक।
तो यहां से क्या होगा, फार्मूला जो हम लिखते हैं एक्चुअल जो उसका रूप होता है, मैं एक बार लिख देता हूं, क्वेश्चन करेंगे तो समझ में आ जाएगा, बिल्कुल परेशान ना होना कि क्या ही लिख रहे हैं सर। यहां पर मान लो आपसे पूछ रहा है कि E1 घटना के घटित होने की प्रायिकता जबकि ए घटना घट चुकी हो, ठीक। ए भी हमारे पास एक घटना दी गई है, E one, E two, E three, तीन घटनाएं और दी गई हैं, और ए घटना मान लो घट चुकी है, हमेशा हम ए घटना उसे ही मानेंगे जो घटना घट चुकी होगी, ठीक। नीचे लिखिए मतलब कि घटना घट चुकी है, E1 मतलब कि जिसकी प्रायिकता पूछ रहा है किस घटना की घटित होने की प्रायिकता। तो आप इसको लिखोगे, पहले क्या लिखोगे, जो ऊपर लिखा है पी ई वन, फिर इसको उल्टा कर दोगे पी ए बटे ई वन कि P E one, E one घटना घट चुकी, अब ई वन घटना घट चुकी है तो ए के घटित होने की प्रायिकता बटे में आओ, बटे में है, फिर पी ई वन जो लिखा है वो सेम चीज आ जाएगी, जो चीज ये लिखी है वो सेम ऐसे ही आ जाएगी, फिर plus P E two P A by E two, इसको तो P A by E two, फिर plus P E three P E three A by मतलब ई थ्री। ये फार्मूले का रूप है। अभी बस आप फार्मूला ये देख लो, ये फार्मूला तुम्हें याद हो जाएगा जैसे एक दो क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे, परेशान ना हो, बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इसी से क्वेश्चन हल होंगे, परेशान नहीं होना है बिल्कुल कि सर क्या ही इतना बड़ा सा लिखा हुआ है। अभी एक दो क्वेश्चंस करेंगे तो फार्मूला एकदम क्लियर हो जाएगा, दिमाग में बैठ जाएगा, परेशान ना हो। बेसिकली है क्या, इसको क्वेश्चन के माध्यम से समझते हैं। हमारे पास ये चार घटनाएं हमारे पास दी हैं और इसके अलावा ये हमसे पूछ रहा है, तो हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। जैसे एक क्वेश्चन हमारे पास है, सोलह नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इस क्वेश्चन में कह रहा है, क्वेश्चन पढ़ो कि दो थैले एक व दो दिए हैं, ठीक, दो थैले हमारे पास बेसिकली बनाते हैं यहाँ से। सबसे पहले इसमें क्या करोगे, जब भी probability का क्वेश्चन जो दिया जाएगा उसको आप ट्वेल्थ में तो ये पक्की बात है, इन क्वेश्चंस को करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है कि आप जो जो चीजें दी गई उनको एक बार आप बना लीजिए सामने, क्या क्या चीजें दी गई, इसको इस प्रकार से लिख लीजिए कि जैसे क्वेश्चन करने में, पढ़ने में, समझने में आसानी हो, ऐसे पढ़ के तुरंत क्वेश्चन करना नहीं स्टार्ट कर दीजिए। जो क्वेश्चन में दिया गया उसको प्रॉपर लिखिए कि क्या क्या दिया गया है, समझिए कि क्या क्या चीजें हमें दी गई हैं, कैसे किसको अलग अलग करके लिखना है, उस हिसाब से क्वेश्चन सॉल्व करना हम स्टार्ट करेंगे। दो हमारे पास थैले हैं, पहले थैले में क्या बात हो रही है, एक थैला ये है हमारे पास, एक थैला ये है। कह रहा है पहले थैले में हमारे पास तीन लाल और चार काली गेंदे, ठीक। दूसरा थैला है उसमें हमारे पास क्या है, दूसरे थैले में हमारे पास पांच लाल और छह काली गेंदें हैं, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। कह रहा किसी एक थैले को यादृच्छा एक गेंद निकाली जाती है, किसी एक थैले से यादृच्छा एक गेंद निकाली जाती है। हमें नहीं पता या थैला वन से भी निकाली जा सकती है, थैले टू से भी निकाली जाती है, किसी एक थैले से एक गेंद यादृच्छा निकाली गई, ठीक। अब कह रहा है जो कि लाल रंग की है, यह हमें ज्ञात है, तो जो घटना ज्ञात होगी उसे हमेशा घटना क्या लिखोगे, घटना ए। घटना ए हमें क्या दी गई है कि निकाली गई गेंद, निकाली गई गेंद लाल है, ये घटना ए है, ठीक। आगे किसकी प्रायिकता पूछ रहा है, तो इस बात की क्या प्रायिकता है कि गेंद जो है वो दूसरे थैले से निकाली गई है। तो इस बात की प्रायिकता पूछ रहा है कि जो निकाली गई गेंद है वो दूसरे थैले से निकाली गई है। तो यहां से हम घटना ई वन एक ले लेते हैं, ई वन घटना मान लेते हैं कि गेंद पहले थैले से निकाली गई है, और ई टू मान लेंगे कि गेंद दूसरे थैले से निकाली गई, गेंद पहले थैले से निकाली गई है, थैले से निकाली गई है, और ई टू हम ले लेंगे कि गेंद हमारे पास जो है वो दूसरे थैले से निकाली गई है, दूसरे थैले से निकाली गई है, ठीक। जो जो दिया था उसके हिसाब से हमने लिख लिया। अब फार्मूला बनाते हैं, कैसे फार्मूला बनेगा, इसको साइड थोड़ा सा कर देते हैं। फार्मूला क्या बनेगा, फार्मूला लिख रहे हैं, देखो कह रहा है इस बात की प्रायिकता ज्ञात करो कि गेंद दूसरे थैले से निकाली गई है। मतलब हमें ज्ञात क्या करना है कि गेंद जो है वो हमारे पास दूसरे थैले से निकाली गई, ठीक, गेंद दूसरे थैले से निकाली गई है, तो मतलब कि हमें ज्ञात करना है पी ई टू, जबकि यह हमें ज्ञात है, क्या ज्ञात है कि एक गेंद जो निकाली गई थी वह लाल है, मतलब गेंद लाल रंग की थी और उसके दूसरे थैले से निकाले जाने की प्रायिकता क्या है, ये बात हमें यहां से ज्ञात करनी है, ठीक। तो P E two upon A, ये कैसे लिखा कि गेंद दूसरे थैले से निकाली गई उसकी प्रायिकता निकालो, जबकि गेंद लाल है ये बात हमें पता है, और गेंद लाल होने की प्रायिकता हमने घटना ए मान रखी है, तो ए घटना घटित हो चुकी है, अब उसके दूसरे थैले से निकलने की क्या प्रायिकता ये निकालना है। फार्मूला वैसे ही बनाते हैं, ये क्या हो जाएगा, फार्मूला हो जाएगा सर पी ई टू बट गुणे पी ए बटे ई टू बटे में P E one P A बटे ई वन। देखो यहां से बात समझो, ये क्यों ऐसे लिख रहे हैं, अभी देखो बात क्लियर हो जाएगी। ये हो जाएगा पी ई टू और पी ए बटे ई टू। देखो अगर यहां पर दो घटनाएं दी गई, जैसे ई वन ई टू दी गई, यहां पर हमने तीन घटनाएं ली थी, अगर चार भी हो सकती हैं, पांच भी हो सकती हैं। यहां पे ऐसा हो सकता है कि दूसरे वाली घटना की बात कर रहा हूं, दूसरी घटना पूछ रहा हूं, तो पी ई टू बटे जो घट, जो प्रायिकता तुम्हें निकालनी होगी वही तुम ऊपर लिख दोगे, पी ई टू बटे ए बटे ई टू। यहां हमने ई वन लिया था तो इसलिए ई वन यहां पर, ई वन यहां पर, बाकी सारी प्रायिकताओं का गुणन यहां पर आता रहेगा, जो ऊपर लिखा है उनकी सारी प्रायिकताओं का गुणन यहां आता रहेगा। जैसे पहली घटना हो गई, ये दूसरी घटना के लिए हो गई, ये तीसरी घटना, चौथी घटना दी जाएगी तो पी ई फोर बटे गुणे में पी ई ई बटे ए, ए बटे ई फोर आ जाएगा। अगर यहां पर ये तीसरी घटना की बात करता तो यहां पी ई थ्री और यहां पर ई थ्री आ जाता। जैसे यहां दूसरी की बात करी तो इसलिए ई टू और ई टू यहां पर आ गया। अगर तीसरी की करता तो ई थ्री ई थ्री आ जाता, ई वन होता तो ई वन ई वन आ जाता। बाकी नीचे सारी ऐसे हमें लिखनी ही है, चाहे पहली घटना हो चाहे दूसरी घटना हो चाहे तीसरी, जितनी भी घटनाएं दे रखी होंगी क्वेश्चन में, इसी के अकॉर्डिंग करेंगे। इसके अकॉर्डिंग हमने फार्मूला रख लिया। अब कैसे वैल्यू रखनी है ध्यान से एक बार सुनो, सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। देखो मैंने लिखा पी ई टू बटे ए बराबर, ध्यान से देखना, P E two, P E two का मतलब क्या है, ई टू घटना क्या है, गेंद दूसरे थैले से निकाली गई है। अच्छा, थैला चुनने की प्रायिकता क्या होगी, ई वन ई टू क्या है कि पहला पहले थैले से या गेंद निकाली जा रही होगी या दूसरे थैले से निकाली जा रही होगी। तो दो थैले हैं, प्रत्येक के चुनने की प्रायिकता कितनी हो गई, एक बटे दो। कैसे, दो थैले हैं, टोटल परिणाम दो, पहले थैले से निकलने की प्रायिकता एक बटे दो, दूसरे थैले से निकलने की भी प्रायिकता एक बटे दो। समझ गए ना। तो थैला चुनने की प्रायिकता कितनी हो गई, एक बटे दो, एक बटे दो। तीन थैले होते तो एक बटे तीन, एक बटे तीन, एक बटे तीन। चार थैले होते एक बटे चार, एक बटे चार, एक बटे चार, एक बटे चार। ठीक है, तो थैला चुनने की प्रायिकता एक बटे दो और एक बटे दो। तो पी ई टू हमारे पास है क्या, थैला चुनना कि कौन सा थैले से निकाली गई है। तो दूसरे थैले के चुनने की प्रायिकता एक बटे दो गुणे पी ए बटे ई टू। ध्यान सुनना क्या है ये, ई टू क्या है, मतलब कि गेंद दूसरी घटना घट चुकी है, मतलब दूसरी घटना ई टू वाली जो घटना है वो घट चुकी है, ई टू घटना घट चुकी है मतलब गेंद दूसरे थैले से निकाली जा चुकी है, गेंद इस थैले से निकाली जा चुकी है। अब ए घटना होने की क्या प्रायिकता है, अब उसके लाल होने की क्या प्रायिकता है। अगर गेंद दूसरे थैले से निकाली जा चुकी है और उसके लाल होने की प्रायिकता पूछ रहा है तो दूसरे थैले में लाल गेंदें हैं कितनी, पांच, टोटल गेंदें कितनी है, छह पांच ग्यारह, तो पांच बटे ग्यारह। समझ गए ना, टोटल दूसरे थैले में गेंदें ग्यारह और उसके लाल होने की प्रायिकता पांच, तो पांच बटे ग्यारह हो गई पी ए बटे ई टू। नीचे आ जाओ, पी ई वन थैला चुनना एक बटे दो गुणे पी ए बटे ई वन। अब कह रहा है कि ई वन घटना घट चुकी है, पहले थैले से हमने गेंद निकाल ली है और गेंद जो निकली है वो लाल होने की प्रायिकता है, मतलब लाल गेंद निकली है तो उसकी प्रायिकता क्या है। तो पहला थैला हम चुन चुके हैं और गेंद उससे कौन सी निकली है, लाल, क्योंकि ये क्या है, क्या लिखा है, सॉरी पी ए बटे ई वन, मतलब कौन सी घटना घट चुकी है, ई वन वाली, ई वन घटना घट चुकी है मतलब पहले थैले से हमने गेंद निकाली है। अब ए घटना के घटित होने की प्रायिकता, अब उसके लाल होने की प्रायिकता क्या है, तो पहले थैले में लाल गेंदे हैं कितनी, तीन, टोटल गेंदे आठ, तो तीन बटे आठ। अब ये पी ई टू ये वाली बात तो पूरी ऊपर ही वाली आ जाएगी, एक बटे पांच और पांच बटे ग्यारह, कैलकुलेट कर लेना, यही आंसर।
मैं कैलकुलेशन नहीं करूंगा इन क्वेश्चंस में, फार्मूला और कॉन्सेप्ट आपको सिखाऊंगा, आप आंसर अपने आप निकाल लीजिएगा। बात क्लियर सभी को? ये बात सबको समझ में आ गई? कोई समस्या तो नहीं? ऐसे ही हमें सारे क्वेश्चन करने हैं। एक बार फिर से मैं समझाता हूं क्या करोगे इन क्वेश्चन में, बेस प्रमेय के क्वेश्चन से। ये फार्मूला एक बार दिमाग में डाल लो, एक दो बार तुम लिखोगे, नहीं याद होगा तो क्वेश्चंस लगाओगे याद हो जाएगा। बस क्वेश्चंस लगाओ, ये अपने आप ये फार्मूला याद हो जाएगा कि क्या हो रहा है एक्चुअल में, कॉन्सेप्ट क्या है इसके पीछे का, क्यों ये फार्मूला ऐसे रूप में लिखा जा रहा है। सबसे पहले क्या करोगे, क्वेश्चन पढ़ोगे, जो घटना तुम्हें दी जाएगी, ठीक, वो घटना तुम ए मान लोगे, बाकी घटनाएं जो है उनको E one, E two, E three, E four इसी पैटर्न से चलना, ज्यादा उसमें एक्सपेरिमेंट नहीं करना, कंफ्यूजन नहीं होगा। E one, E two, E three, E four जो मान लेना, जो और घटनाओं की बात की जा रही होगी, जिनकी घटनाओं की प्रायिकता है वो पूछ रहा होगा, ठीक है। फिर इसके बाद आप फार्मूले पर जाके ऐसे पूरा लिखना, आपका आंसर आ जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। सारे टाइप के क्वेश्चंस करेंगे, इसमें बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं। ये तो बेसिक से चल रहे हैं, मतलब सिंपल क्वेश्चन है, इस पे और छोटे छोटे क्वेश्चन करते हैं, फिर चलेंगे अच्छे क्वेश्चन की ओर। अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे तीन डिब्बों की बात हो रही है। देखो कह रहा है तीन अभिन्न डिब्बे एक दो तीन दिए गए, ठीक, तीन डिब्बे हैं हमारे पास बेसिकली। इस बार तीन डब्बे हैं, पहला डब्बा, ठीक, दूसरा डब्बा और तीसरा डब्बा, ठीक, तीन डब्बे हैं, तीन डब्बे हैं। पहले डब्बे में दो सोने के सिक्के हैं, पहले डब्बे में कह रहा है दो सोने के सिक्के हैं, दो सोने के सोने के सिक्के हैं, दो सोने के सिक्के, ठीक। दूसरे डब्बे में दो चांदी के सिक्के हैं, दो सिक्के चांदी के, दो चांदी के सिक्के हैं, ठीक। तीसरे डब्बे में क्या है, एक सोने का है और एक चांदी का है। इसमें एक सोना है, एक सोने का और एक चांदी का है, ठीक। ऐसे आपने डब्बे बना लिए। अब जो जो दी रखा है वो सब लिखते हैं। कह रहा है एक व्यक्ति यादृच्छा एक डिब्बे को चुनता है, यादृच्छा इन तीन डब्बों में एक डब्बे को चुनेगा। डब्बे के चुनने की प्रायिकता क्या हो जाएगी इस बार, एक बटे तीन, एक बटे तीन, एक बटे तीन, ठीक, कोई भी डब्बा चुनेगा। उनमें से यादृच्छा एक सिक्का निकाला जाता है, रेंडमली उसने एक सिक्का निकाला, ठीक। अब सिक्के सोने का है तो इस बात की प्रायिकता क्या है कि डिब्बे से दूसरा सिक्के भी सोने का निकले। क्या कहना, देखो बात समझो, उसने यादृच्छा एक सिक्का निकाला और सिक्का सोने का है, मतलब कौन सी घटना हमें ज्ञात है, घटना ए। घटना ए हमें क्या देखी है कि निकाला गया सिक्का सोने का है, निकाला गया सिक्का सोने का है, ये घटना ए दे रखी है। अब कह रहा है कि उस बात की प्रायिकता ज्ञात करो कि जब आप दूसरा सिक्का निकालते हैं, जब आप क्या करते हैं, उस बात की प्रायिकता उस बा, क्या कह रहा है, इस बात की क्या प्रायिकता है कि डिब्बे से दूसरा सिक्का भी सोने का निकले, कि आप दूसरी बार जब किसी डिब्बे से सिक्का निकालते हैं तो वो भी सोने का ही निकले। एक्चुअल में क्वेश्चन में क्या क्या रहा है कि जो सिक्का निकाला गया है वो दूस-, पहले डब्बे से निकलने की प्रायिकता क्या है। क्यों? क्योंकि दूसरा सिक्का भी सोने का निकलना चाहिए और दो सिक्के सोने के पहले ही डब्बे में है, इसमें तो दो चांदी के सिक्के हैं, इसमें एक सोना और एक चांदी का है। तो एक्चुअल में क्वेश्चन में यही पूछना चाह रहा है वो कि जो दूसरा सिक्का जब तुमने निकाला तो वो भी सोने का निकला, मतलब कि जो जब सिक्का तुमने दूसरा निकाला तो उसका डब्बे एक से पहले वाले डब्बे से निकलने की प्रायिकता क्या है। मतलब हमारे पास ई वन घटना यहां पर क्या है कि सिक्का पहले डिब्बे से निकला हो, सिक्का पहले डब्बे से निकला हो, पहले या इसे लिख लो, पहले डिब्बे से निकला हो, ठीक। ई टू घटना क्या है, सिक्का दूसरे डिब्बे से निकला हो, इसको को कॉपी कर देते हैं, ये ई टू घटना हो गई, ये ई थ्री घटना हो गई, सिक्का तीसरे डब्बे से निकला हो। ठीक, बात समझ गए ना क्या कहना चाह रहा है। एक्चुअल में पूछना वो यही चाह रहा है कि जो दूसरा सिक्का निकाला वो भी ई वन डब्बे से, पहली ई वन घटना से, मतलब पहले डिब्बे से निकला हो। पहले डिब्बे में दो सिक्के हैं तभी दोनों दूसरा सिक्का भी सोने का निकलेगा। एक्चुअल में पूछ वो ये रहा है कि पहले डिब्बे से सिक्का निकलने की प्रायिकता जबकि एक सोने का सिक्का निकल चुका है, एक घटना घटित हो चुकी है। प्रायिकता लिखते, इसका फार्मूला लिखते हैं, इसका थोड़ा सा फार्मूला बड़ा बनने वाला है क्योंकि तीन घटनाओं की बात हो रही है, तो इस तरफ से लिखते हैं P E one P A बटे ई वन बटे में P E one P A बटे ई वन, फिर P E two P A बटे ई टू, फिर P E three P A बटे ई थ्री। दिख रहा है ना, ये पी ए बटे ई थ्री इधर लिखा है, थोड़ा सा साइड हो जाएगा अभी, रुक जाओ एक सेकंड।
ठीक, देखो प्रायिकता मैं लिख रहा हूं सभी के। पहली देखो P E one, P E one का मतलब क्या है? पी ई वन का मतलब है कि पहला डिब्बा चुनना, पहला डिब्बा चुनना एक बटे तीन प्रायिकता, दूसरा डिब्बा चुनना एक बटे तीन प्रायिकता, दूसरा डिब्बा, तीसरा डिब्बा वो भी एक बटे तीन। पी ए बटे ई वन का मतलब क्या है कि आपने पहला डिब्बा चुना है, अब ए घटना होने की प्रायिकता मतलब निकाला गया सिक्का जो है वो सोने का हो, आपने पहला डिब्बा चुन रखा है, तो पहले डिब्बे में सिक्का कितने, सोने के सिक्के हैं कितने, दो, और उसके सोने के सिक्के निकलने की प्रायिकता मतलब कितना हो जाएगा, अरे इसकी तो प्रायिकता यार एक ही हो जाएगी ना। देखो क्या कह रहा है, देखो बात समझो, आपने पहला डिब्बा चुना और उसके सोने के सिक्का निकलने की प्रायिकता, निकाला गया सिक्का सोने का हो और पहले डिब्बे में दोनों सिक्के सोने के हैं, तो चाहे कोई भी एक सिक्का निकालोगे सोने का ही निकलेगा, मतलब इसकी प्रायिकता एक हो जाएगी। समझ गए ना कि दो सोने के सिक्के हैं पहले डब्बे में, फर्स्ट डब्बे में कितने सोने के सिक्के हैं, दो, और दोनों हमारे पास सोने के हैं। अब उसने एक सिक्का निकाला, उसके सोने के निकलने की प्रायिकता क्या है, एक है उसकी प्रायिकता, यार वो तो कंफर्म है ना कि ऐसा ही होगा, निश्चित घटना है, एक हो गई प्रायिकता। अब पी ई, ये तो हमारे पास एक बटे तीन गुणे एक ही हो जाएगा, plus P E two, P E two का मतलब क्या है कि सिक्का हमारे पास दूसरे डब्बे से निकला हो, उसकी प्रायिकता एक बटे तीन, ए बटे ई टू। अब कह रहा है सिक्का दूसरे, मतलब हमने दूसरा डिब्बा, दूसरा डिब्बा चुना हुआ है, ई टू घटना घटित हो चुकी है, मतलब सिक्का जो निकाला गया है वो दूसरे डब्बे से निकला है, अब उसके सोने की होने की प्रायिकता क्या है, उसमें दोनों चांदी के सिक्के हैं, सोने का सिक्का ही नहीं है, तो इसकी प्रायिकता जीरो है। समझ गए, ये बीच में यहाँ पे प्लस है। पी ई थ्री मतलब कि हमारे पास सिक्का जो है वो तीसरे डब्बे से निकाला गया है, अब उसके सोने की होने की प्रायिकता क्या है, एक बटे दो हो जाएगी, क्योंकि दो सिक्के हैं टोटल, उसमें एक सोने का है, तो एक बटे दो उसकी प्रायिकता हो जाएगी। कैलकुलेट कर लेना भाई, इसको कर लोगे ना, ये हमारे पास चल रहा है पी ई वन बटे ए, इसको कैलकुलेट कर लेना, वही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आसान है क्वेश्चन, ऐसा कुछ नहीं है, क्वेश्चन बिल्कुल टफ नहीं है, बस ये सब चीजें लिख लेना एक बार, इन सब चीजों को तुम लिख लोगे तो क्लियरिटी ज्यादा अच्छे से मिल जाएगी कि क्या क्या दिया गया है, और डिटेल में ऐसे ही करके आना, क्योंकि ये क्वेश्चन इस प्रकार के क्वेश्चन लॉन्ग में आएंगे यार, समझ रहे हो ना, ये क्वेश्चंस जो होंगे हमारे पास ऐसे लॉन्ग में बनेंगे, तो इसलिए ऐसे लिख के आना डिटेल में। ठीक है, चले आगे। ये हो गया हमारे पास इसका दूसरा क्वेश्चन, उदाहरण नंबर सत्रह था। अच्छे अच्छे क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं, और चलते हैं और अच्छे क्वेश्चंस देखते हैं। ये कह रहा है, प्यारा क्वेश्चन है ये भी, देखो इसकी लैंग्वेज थोड़ा बहुत अजीब सी दी गई है, पढ़ते हैं, देखो क्या कह रहा है। कह रहा है एक बहुविकल्पी प्रश्न को उत्तर देने में एक विद्यार्थी या तो प्रश्न का उत्तर जानता है या वह अनुमान लगाता है। कहने का मतलब यह है कि एक विद्यार्थी जब प्रश्न, अ, मतलब परीक्षा दे रहा है तो या तो वह प्रश्न का उत्तर जान रहा है, और अगर नहीं जानता है वो अनुमान लगाता है, मतलब तुक्का लगा देता है। ठीक, निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, तुक्का लगा दे रहा होगा।
मान ले कि उसके उत्तर जानने की प्रायिकता जो है वो तीन बटे चार है, ठीक, उसके उत्तर जानने की जो प्रायिकता है वो तीन बटे चार है, और अनुमान लगाने की प्रायिकता एक बटे चार। जब वो तुक्का मारता है तो उसकी प्रायिकता एक बटे चार है, और जब उत्तर जानता है तो उसके सही होने की प्रायिकता तीन बटे चार है। मान ले कि छात्र प्रश्न के उत्तर का अनुमान लगाने पर सही उत्तर देने की प्रायिकता एक बटे चार है। अच्छा, जब वह अनुमान लगा के उत्तर देता है, अनुमान लगाने की प्रायिकता भी एक बटे चार थी, और अनुमान लगा के जब वह उत्तर भी देता है, आंसर भी करता है, तो उसके सही होने की प्रायिकता भी एक बटे चार है, ठीक। तो इस बात की क्या प्रायिकता है कि कोई छात्र प्रश्न का उत्तर जानता है यदि यह ज्ञात है कि उसने सही उत्तर दिया है। देखो क्या कह रहा है, जो दी गई है वो बातें लिखते हैं। घटना ए लिखते हैं, घटना ए है कि उसने सही उत्तर दिया है, उसने सही उत्तर दिया है। प्रायिकता पूछी किसकी है, उसको हम ई वन घटना मान लेते हैं। क्या कह रहा है, कोई छात्र प्रश्न का उत्तर जानता है यदि यह ज्ञात है कि उसकी, उसने सही उत्तर दिया। अच्छा, तो इस बात की क्या प्रायिकता है कि कोई छात्र प्रश्न का उत्तर जानता है, मतलब यह है कि वह प्रश्न का उत्तर जानता है, इस घटना की प्रायिकता क्या है जबकि उसने सही उत्तर दिया है। अच्छा ठीक, अब इस बात की प्रायिकता पूछ रहा है कि कोई छात्र प्रश्न का उत्तर जानता है, मतलब वह क्या है, छात्र प्रश्न का उत्तर जानता है, ये हो गई ई वन घटना, इसी की प्रायिकता पूछ रहा है। ई टू अच्छा क्या हो जाएगी, ई टू घटना पता है क्या हो जाएगी, वह अनुमान लगाता है, या तो वह प्रश्न का उत्तर जानता है, वही तो दो ही घटनाएँ हैं। कह रहा है परीक्षा में विद्यार्थी या तो प्रश्न का उत्तर जानता है या वह अनुमान लगाता है। तो ई टू घटना क्या हो जाएगी, जो छात्र है वो अनुमान लगाता है, तुक्का लगाता है जिसे बोलोगे, अनुमान लगाता है। अब देखो कैसे होगा क्वेश्चन, समझते हैं एक बार। अब हमसे प्रायिकता पूछ रहा है ई वन घटना घटित होने की, जबकि <coughs> ए घटना घटित हो चुकी है, मतलब उसने सही उत्तर तो दिया है, अब छात्र प्रश्न का उत्तर जानता था, इस बात की प्रायिकता क्या है ये हमें बताना है। तो फार्मूला लिखते हैं, फार्मूला तो आपको बना ही देना है तुरंत, P E one P A बटे ई वन, उसमें कुछ सोचना ही नहीं है, वो चेंज नहीं होगा, फार्मूला सेम है। अब यहां पर हो जाएगा P E one P A बटे E one plus P E two और पी ए बटे ई टू। यहां तक अच्छा बात क्लियर है सभी को? यहां तक किसी को कोई डाउट तो नहीं लग रहा? पहले ये बताओ, यहां तक किसी को कोई समस्या लग रही हो तो बताओ, एक बार देख लो सारे लोग, सभी पूरा क्वेश्चन देख लो और फिर बताओ, फिर आगे चले।
ठीक, अब देखो, अच्छा E one, P E one का मतलब क्या है? पी ई वन का मतलब है छात्र प्रश्न का उत्तर जानता है। जब छात्र प्रश्न का उत्तर जानने की प्रायिकता वो क्या दी गई है? तीन बटे चार, तो उसकी प्रायिकता हमें दी गई है कितनी? तीन बटे चार, पी ई वन बटे ए। अब पी ए बटे ई वन का मतलब क्या है कि छात्र प्रश्न का उत्तर जानता है, ई वन घटना यह घटित हो चुकी है कि छात्र प्रश्न का उत्तर तो जानता है। अब ए घटना घटित होने की प्रायिकता क्या है? अब उसके द्वारा सही उत्तर देने की प्रायिकता क्या है? जबकि वह जानता है प्रश्न का उत्तर वह जानता है, अब उसके सही उत्तर देने की प्रायिकता क्या है? बात समझ में आ रही है? आप मान लो परीक्षा में बैठे, ध्यान सुनना, पहले मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूं क्योंकि थोड़ी सी लैंग्वेज कंफ्यूजिंग लगेगी। पी ई वन का मतलब क्या था? पी ई वन का मतलब था कि छात्र जो था वो प्रश्न का उत्तर यहां से क्या कह रहा था, छात्र प्रश्न का उत्तर जानता है, ये ई वन घटना हमने ली और इसकी प्रायिकता इसने दे कि मान ली उसके द्वारा उत्तर दे जानने की प्रायिकता तीन बटे चार है, वो तुमने डायरेक्टली लिख दी। अब छात्र अगर प्रश्न का उत्तर जानता है, फिर ए घटना उसके सही उत्तर देने की प्रायिकता क्या है? आप प्रश्न का उत्तर जानते हैं कि आपको पता है कि इसका उत्तर ये है, और फिर उसके द्वारा सही उत्तर देने की प्रायिकता क्या होगी? एक। अरे जब आप प्रश्न का उत्तर जानते ही हैं तो सही उत्तर ही देंगे ना, कोई उसमें उत्तर गलत थोड़ा देंगे, क्योंकि तुक्का तो लगा नहीं, आप प्रश्न का उत्तर जानते हैं, एकदम आपको पता है। अब उसके द्वारा प्रश्न का उत्तर सही देने की प्रायिकता कितनी हो गई? एक। तो गुणे में क्या हो जाएगा? एक, क्योंकि वो उत्तर का प्रश्न का उत्तर क्या देगा? एकदम सही देगा। पी ई वन यही हो गया तीन बटे चार into one plus P E two का मतलब क्या है कि अनुमान लगाता है, तो अनुमान लगाने की प्रायिकता एक बटे चार, ये तो लिखा ही है एक बटे चार। अब जब वह अनुमान लगाता है, ई टू घटना घटित हो चुकी है, वह अनुमान लगा चुका है, अब उसके सही उत्तर देने की प्रायिकता क्या है? अब ए घटना की घटित होने की प्रायिकता क्या है? अब उसके सही उत्तर देने की प्रायिकता क्या है? जब वह अनुमान लगाता है, तो जब वह दिया गया कि मान ले कि छात्र प्रश्न में उत्तर में अनुमान लगाता है और तब उसके सही उत्तर देने की प्रायिकता एक बटे चार है, तो ये भी एक बटे चार हो जाएगी। ये क्वेश्चन में सारी चीजें हमें गिवन थी, सिर्फ ये नहीं हमें गिवन था कि उसकी एक है, ये तो हमें अपने कॉमन सेंस से बात बतानी है कि तीन बटे चार अगर वह सही उत्तर देने की प्रायिकता है उसकी, और उसके अलावा उत्तर वह जानता है, फिर उसका सही उत्तर हो तो उसकी प्रायिकता एक होगी। इसको कैलकुलेट कर लेना, आंसर आ जाएगा, कुछ है ही नहीं यार। इन क्वेश्चन में सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये जो लिखा हुआ है कि आपने घटना ए किसे माना, ई वन किसे माना, ई टू किसे माना। एक घटना जो घटना आपको दी गई हो, E one E two E three जिनकी घटनाओं की बात कर रहा हो कि आप इसकी प्रायिकता बताओ, मतलब क्या क्या उससे संभावनाएं जो बने, उसके सबसेट जो बने एक प्रकार से, तो वो एक प्रकार से आप बनाओगे और फार्मूला लिखोगे, आंसर आ जाएगा। बस ऐसे ही क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे, आपको क्लियरिटी सारी मिल जाएगी, कुछ भी नहीं बचेगा। समझ गए सारे लोग? क्लियर है ना? कोई डाउट तो नहीं लग रहा है? चले आगे, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। चौथा हो गया।
पांचवा क्वेश्चन करते हैं, बहुत प्यारा क्वेश्चन, मजेदार क्वेश्चन है थोड़ा। देखो क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में, पढ़ो एक बार पूरा क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है कि मान लीजिए कोई लड़की एक पासा उछालती है, ठीक, एक पासा अगर उछाला जाएगा तो मान लो एक पासा उछालते हो तो क्या क्या संभावनाएं बनेगी? संभावनाओं में या तो एक आएगा, या दो आएगा, या तीन आएगा, या चार, या पांच, या छह। यही छह संभावनाएं होंगी। आपको पता है जब भी पासा उछाला जाएगा यही छह संभावनाएं होंगी। कह रहा है यदि उनमें से पांच या छह संख्या प्राप्त होती है तो वह एक सिक्का तीन बार उछालती है। यदि पांच व छह आया, एक सिक्का उछालेगी, तीन बार सिक्का उछालती है, ठीक, तीन बार वह सिक्का उछाल ली, ये मान लिया। तीन बार जब वह सिक्का उछालेगी तो टोटल केस कितने बनते हैं? दो की पावर तीन, मतलब आठ केस तो यहां पर बनेंगे टोटल। पता है आठ केस अभी लिख नहीं रहे, जरूरत पड़ेगी तो लिख लेंगे, बट आठ केस बनेंगे, पता है हमें। और तो वह एक सिक्का तीन बार उछालती है और चित्तों की संख्या की नोट करती है। जब अच्छा इस सिक्का उछालती है तो जो आठ केस बनते हैं इनमें चित्त की संख्या नोट करती है कि चित्त कितने बार आया है, ठीक। यदि उसमें से एक दो तीन चार संख्या प्राप्त हो, अच्छा पासे पर अगर एक दो तीन चार प्राप्त हो, अगर इनमें से कुछ प्राप्त हो जाए तो क्या कर रही है? तो वह एक सिक्के को एक बार उछालती है, तो वह एक सिक्के को एक बार उछालती है। यहां पर सिक्के को कितने बार उछाल रही है? एक बार सिक्का उछाला जा रहा है। अगर एक बार सिक्का उछाला जाएगा तो दो ही केस बनेंगे, या तो हेड आएगा या टेल आएगा, यही दो केस बनेंगे और कोई केस तीसरा नहीं बनेगा, ठीक। अब आगे बात सुनते हैं क्या कहना चाह रहा है। और यह नोट करती है कि उसमें से चित्त या पट प्राप्त हुआ है, या चित्त आएगा या पट आएगा, ठीक है। यदि उसे ठीक एक चित्त प्राप्त होता है, जो घटना दी गई है वो घटना ए है, ये बात प्राप्त हो गई कि उसे ठीक एग्जैक्टली एग्जैक्टली एक चित्त आया हुआ है, एक चित्त प्राप्त होता है, घटना ए जो हमें दी गई है, ठीक। तो उसके द्वारा उछाले गए पासे पर एक दो तीन चार प्राप्त होने की प्रायिकता क्या है? अच्छा, इसमें एक चीज नोटिस कर रहे हो, हमेशा कुछ पीछे की बात पूछता है, थोड़ा पीछे की बात पूछता है। कहने का मतलब यह है, जैसे अभी थैले वाले क्वेश्चन कर रहे थे, अब वो ये पूछता है कि आपने गेंद निकाल ली और गेंद वो लाल थी और फिर उसको किस थैले से निकाला गया उसकी प्रायिकता पूछ रहा है। जबकि पहले थैला दिया गया है और थैले के अंदर गेंदे हैं, तो गेंद वो पहले निकाल ले रहा है और फिर उसके पीछे की प्रायिकता पूछ रहा है कि कौन सा थैला चुना होगा तुमने। समझ रहे हैं कि मतलब कुछ उल्टी बात कर रहा है, कुछ हम लोग रिवर्स डायरेक्शन में ज्ञात कर रहे हैं। सेम ऐसा ही कुछ चल रहा है। अब उसने सिक्का पासा उछाला और पासे उछालने के बाद उसे उसने फिर सिक्का उछाला, पासा उछालने के बाद फिर सिक्का जब उछाला तो सिक्के पर जो आ रहा है वो चीज हमें पता है, और फिर पासे पर क्या आया होगा उसकी प्रायिकता पूछ रहा है, मतलब पीछे की डायरेक्शन में प्रायिकता पूछता है हमेशा वेज प्रमेय में, कि सिक्के पर जो आया वो तो हमें पता हो गया, लेकिन पासे पर क्या आया होगा जो सिक्के पर डिपेंडेंट था उसकी वजह से उस सिक्के पासे पर क्या आया होगा, तो उसकी प्रायिकता हमसे पूछ रहा होता है। यही चीजें चल रही होती है, बेसिक बात है, बस थोड़ा बताने के लिए आपको बता दिया कि घटना ए हमारे पास एक चित्त प्राप्त होता है, ये प्रायिकता उसे पता है, इसकी बात पता है उसे। कह रहा है उसके द्वारा उछाले गए पासे पर एक दो तीन चार, मतलब घटना ई वन हमने क्या मान लिया कि पासे पर क्या आया हो, पासे पर एक दो तीन चार आया हो। अच्छा ई टू घटना यहां पर क्या हो जाएगा, या पांच छह भी तो आ सकता है ना, अरे एक दो तीन छह तो टोटल घटना है ना, तो पासे पर पांच या छह आया हो, पांच छह आया हो। ठीक, लिखते हैं, फार्मूला लिखो, आंसर आ जाएगा, परेशान ना हो। देखो हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है उसके द्वारा उछाले गए पासे पर एक दो तीन चार प्राप्त होना, मतलब ई वन घटना बतानी है जबकि ए घटना घटित हो चुकी है। तो P E one P A बटे ई वन, फिर P E two P A बटे ई टू प्लस, अरे मतलब ई वन यहाँ पे लिखना चाहिए था पहले, ई वन ही लिखा जाता है भाई, ई वन लिख लो, कोई दिक्कत नहीं, वैसे ई टू लिखो चाहे ए वन लिखो। ठीक, P E two P A बटे ई टू। ठीक, देखो पी ई वन बटे ए, अब ध्यान से सुनना, P E one, P E one का मतलब क्या है, ई वन घटना पे जाओगे। ठीक, पासे पर एक दो तीन चार आया हो, अगर पासे पर एक दो तीन चार आया होगा तो पासे पर एक दो तीन चार आने का मतलब यह है कि टोटल संभावना पासे पर कितनी है, छह, कुल परिणाम कितने हैं, छह, और उनमें से एक आया हो, दो आया हो, या तीन आया हो, या चार हो, उन चार में से कुछ भी आया हो तो चार बटे छह गुणे। अब कह रहा है इवन घटना घटित हो चुकी है, अब एक ही घटित होने की प्रायिकता, मतलब पासे पर एक दो तीन चार आ चुका है, अब उसके एग्जैक्टली एक चित्त आने की प्रायिकता क्या है। अगर पासे पर एक दो तीन चार आ चुका होगा तब कह रहा है कि उस पर एग्जैक्टली एक चित्त आने की प्रायिकता क्या है। तो अगर पासे पर एक दो तीन चार आ जाता है तो वह सिक्के को कितने बार उछाल रही है, एक बार, कुल परिणाम कितने हो गए, दो, और उस पर एक चित्त आना एक बटे दो, एक पट्टा आना एक बटे दो, एक चित्त की बात कर रही है इसलिए एक बटे दो। ठीक, जब एक दो तीन चार आ गया तो उसने क्या किया, एक बार सिक्का उछाला, तो दो टोटल परिणाम, और उसमें से एक चित्त आना एक बटे दो। ठीक है, नीचे आ जाओ, ये बात तो सेम है, चार बटे छह गुणे एक बटे दो, Plus P E two, P E two का मतलब क्या है, पासे पर पांच या छह आया हो। तो पासे पर अगर पांच या छह आया होगा, तुम खुद से सोचो, पासे पर अगर क्या हुआ होगा, पांच या छह आया होगा, तो आप यहां से देख सकते हो टोटल परिणाम हमारे पास पासे में छह है और पांच या छह आना मतलब दो हमारे पास अनुकूल परिणाम है दो, और गुणे कह रहा है यहां से पी ए बटे ई टू, मतलब क्या है कि ई टू घटना घटित हो चुकी है, पासे पर पांच या छह आ चुका है, अब उस पर एग्जैक्ट एक चित्त आना है, एक घटना के घटित होने की प्रायिकता। तो एग्जैक्ट एक चित्त कब कब आता है, तीन इन आठ केसेस में, या तो एक केस होगा जिसमें पहली बार में मान लो हेड आ गया, हेड टेल टेल, फिर आ गया टेल हेड टेल, या होगा टेल टेल हेड। यही, अरे आप आठ केस बनाओगे उनमें तीन केस यही ऐसे तीन केस मिलेंगे जिसमें एग्जैक्टली एक ही हेड आया होगा, तथता एक ही केवल हेड आया होगा, यही तीन केस बनेंगे। तो टोटल केस है हमारे पास यहां पर आठ, उनमें से ये तीन केस में हमारे पास क्या है, एग्जैक्टली एक हेड आया होगा। तो यही इस बात की क्या हो जाएगी, प्रायिकता हो जाएगी। सबको बात समझ में आ गई, यही इस बात का आंसर हो जाएगा। कैलकुलेट कर लेना भाई, हम कैलकुलेट नहीं करेंगे एक भी, ये यार कर लेना तुम लोग, एलसीएम एलसीएम लेना, ज्यादा कोई ऐसा बड़ा एलसीएम नहीं, कैलकुलेट कर लेना, आंसर आ जाएगा। कर लोगे, कोई समस्या तो नहीं? बताओ, यहां तक कोई समस्या हो तो बताओ, देख लो एक बार भाई सारे लोग, सब आसान है, बस एक बार ये लिख लोगे ना, लिखने का पैटर्न सीख गए तो कोई दिक्कत नहीं होगी, सब आसानी से समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलते हैं अच्छा अगले क्वेश्चन पे। अभी दो तीन क्वेश्चन और करने हैं और अच्छे अच्छे क्वेश्चन करने हैं, ये लॉन्ग में आएंगे ऐसे क्वेश्चन, आप डिटेल में लिखना, बस ऐसे ही लिखना, इसको थोड़ा डिटेल में यही लिखना कि कैसे घटना ए बी माना है, फिर फार्मूला, इसको इनकी प्रायिकता अलग से भी पहले लिख सकते हो, फिर फार्मूले में पुट कर सकते हो, दोनों तरीके से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला कह रहे हैं बावन ताश की गड्डी में से एक पत्ता खो जाता है। हमारे पास टोटल बावन ताश के पत्ते हैं, उनमें से एक पत्ता कोई खो जाता है। अच्छा क्वेश्चन है ये। शेष पत्तों में से दो पत्ते निकाले जाते हैं, शेष जो बचे हुए पत्ते हैं उनमें से क्या कर रहा है, दो पत्ते निकाले जाते हैं। तो ईंट के पत्ता, अच्छा जो ईंट के पत्ते हैं, अच्छा बावन पत्ते थे टोटल में से, अब देखो बावन ताश की गड्डी में से एक पत्ता तो खो गया, शेष पत्तों में से दो पत्ते उसने निकाले जो कि ईंट के पत्ते थे। तो घटना ए क्या हो गई, दो ईंट के पत्ते निकलना, क्योंकि दो पत्ते निकालेंगे वो दोनों ईंट के हैं, हमें पता है, जो पता है वो घटना ए है। तो दो ईंट के पत्ते निकालना घटना ए। ठीक, आगे आओ। खो गए पत्ते ईंट के होने की प्रायिकता क्या है, ई वन क्या है कि खो गया पत्ता ईंट का है, खो गया पत्ता ईंट का है। अच्छा ई टू यहां पर क्या हो गया कि खो गया पत्ता ईंट के अलावा कोई अन्य कोई पत्ता है, लिख सकते हैं ना कि हमारे पास ईंट के पत्तों के अलावा कोई एक अन्य पत्ता खो गया हो, तो खो गया पत्ता ईंट के अलावा हो, या ईंट के अलावा कोई अन्य पत्ता खो गया हो, ईंट के अलावा कोई अन्य पत्ता खो गया हो, इसकी प्रायिकता हमें निकालनी है। यहां पे बात करते हैं आप देखो, अरे कौन रह जा रहा है भाई, देखो हमें निकालना है पी ई वन बटे ए, तो ये हो जाएगा P E one P A बटे E one, P E one P A बटे E one, P E two P A बटे ई टू। देखो बात समझना। अच्छा पी ई वन का मतलब क्या है, आप अलग से भी निकाल सकते हो। पी ई वन का मतलब क्या है, पी ई वन का जो बेसिक मतलब है कि खो गया पत्ता जो है वो हमारे पास ईंट का हो, ठीक। बावन पत्ते थे, उनमें से जो पत्ता हमारे पास खो गया वो हमारे पास कैसा होना चाहिए, जो पत्ता खो गया वो हमारे पास कैसा हो, वो हमारे पास ईंट का हो, ठीक। तो टोटल हमारे पास पत्ते हैं कितने, ईंट के पत्ते टोटल हमारे पास होते कितने हैं, तेरह पत्ते होते हैं। और उसमें से अगर हम यहाँ से क्या करें, टोटल हमारे पास बावन पत्ते होते हैं, ये तो हमें पता है कि टोटल हमारे पास बावन पत्ते होते हैं। उनमें से जो पत्ता खो गया वो ईंट का है, तो इसकी प्रायिकता तेरह बटे बावन। समझ गए ना कि तेरह ईंट के पत्ते हैं, टोटल पत्ते बावन है, और जो एक पत्ता खो गया होगा वो ईंट का होगा। ये प्रायिकता एक प्रकार से उसी की है कि इन बावन ताश के पत्तों में से एक पत्ता निकाला और उसके ईंट की होने की प्रायिकता क्या है, तो वही तेरह बटे बावन होती है। सेम उसी प्रकार से वर्क कर रहा है कि बावन पत्तों में से एक पत्ता खो गया या उसे निकाला गया या वो खो गया और वह पत्ता ईंट का था, तो वो भी प्रायिकता तेरह बटे बावन होगी, बेसिकली एक बटे चार हो जाएगी। ऐसे ही आप पी ई टू लिखो, अगर कह रहा है ईंट के अलावा कोई अन्य पत्ता खो गया हो, तो टोटल पत्ते तो हमारे पास अभी भी बावन है, अन्य पत्ते हमारे पास ईंट बावन के अलावा तेरह ईंट के पत्तों के अलावा उनतालीस पत्ते और अन्य होते हैं, तो इसकी प्रायिकता क्या हो जाएगी, ये बेसिकली हो जाएगा यहां से तीन बटे चार, तेरह तिया उनतालीस, तेरह चौको बावन, तो ये हमारे पास कितनी हो जाएगी तीन बटे चार। ये बात तो समझ गए। अब एक एक करके ये दो और निकाल लेते हैं कि पी ए बटे ई वन। अब देखो ई वन घटना घटित हो चुकी है, ई वन घटना अगर घटित हो चुकी है उसके बाद ए घटना के घटित होने की प्रायिकता क्या है, मतलब जो खो गया पत्ता है वो हमारे पास किसका है, वो हमारे पास ईंट का था।
और फिर जब दो पत्ते निकाले जाते हैं और उनके ईंट के पत्ते होने की क्या प्रायिकता है, क्योंकि एक घटना कह रही है दो ईंट के निकालने जाने वाले पत्तों की प्रायिकता। बेसिकली हमारे पास हुआ क्या, ईंट का पत्ता तो खो गया, मतलब टोटल बचे हमारे पास इक्यावन पत्ते, उनमें से दो पत्ते तुमने निकाले। अब उन दोनों की ईंट की होने की प्रायिकता क्या है, और जो पत्ता एक खो गया था वो भी क्या था, ईंट का था ना, क्योंकि इवन घटना खो गया पत्ता ईंट का है, मतलब एक ईंट का है, एक ही पत्ता खोआ है तो एक ईंट का पत्ता है। तो टोटल तेरह पत्ते थे, उसमें से एक पत्ता खो गया, मतलब बारह बटे इक्यावन। दो पत्ते निकाले, एक पत्ता यहां निकाल लिया इक्यावन, पचास, ग्यारह बटे पचास। देखो क्या लिखा यहाँ पे, टोटल बावन पत्ते थे, बावन पत्तों में एक पत्ता तो खो गया और वो भी ईंट का खो गया, टोटल बचे कितने इक्यावन। ईंट का खो गया, टोटल ईंट के पत्ते तेरह, उसमें से बचे कितने बारह। हमने दो पत्ते निकाले तो पहला पत्ता निकलने की ईंट की प्रायिकता बारह बटे इक्यावन। अब एक पत्ता तो यहाँ निकल आया तो टोटल अब इक्यावन में से अब बचे पचास, और वो ईंट का भी एक पत्ता निकल गया, अब ईंट के कितने बचे ग्यारह, तो ग्यारह बटे पचास। समझ गए। ऐसे ही अगर हम पी ए बटे ई टू निकालें, इसका मतलब क्या है कि ईंट के अलावा कोई अन्य पत्ता खो गया था, तो पत्ता तो फिर भी खो गया है, पत्ता तो अभी भी इक्यावन ही बचे, एक पत्ता तो वैसे भी खो गया है, तो पत्ते तो अभी भी इक्यावन बचे हैं, लेकिन ईंट का नहीं खोया था तो वो तेरह पत्ते पूरे हैं। अब अगली बार दोनों दो पत्ते निकाले गए ना, क्योंकि एक घटना क्या है, दो ईंट के पत्ते निकालना और एक घटना की प्रायिकता निकालना है, तो अब पचास पत्ते बचे, यहां पर बारह बचेगा, क्योंकि अब ईंट का पहला यहां पे निकाला, दूसरा यहां पे निकाला, तो बारह बटे पचास हो गया। इन सभी के मान यहां पर पुट कर दोगे, आंसर आ जाएगा। पुट तो कर ही लोगे यार, अब ये हम क्या ही कैलकुलेशन करेंगे, तुम ही करोगे। पी ई वन एक बटे चार, ए बटे ई वन ये आ जाएगा बारह बटे इक्यावन गुणे ग्यारह बटे पचास। पी ई वन हमारे पास क्या हो गई एक बटे चार, ये तो सेम चीज आ जाएगी, ए बटे मतलब बारह बटे इक्यावन गुणे ग्यारह बटे पचास प्लस फिर हमारे पास क्या हो जाएगा P E two, P E two क्या है तीन बटे चार, ये क्या है तेरह बटे इक्यावन गुणे बारह बटे पचास। ये वैल्यू रख दी है, इसको कैलकुलेट कर लेना भाई तुम लोग, सारी वैल्यू पुट कर दी है, ये वैल्यू रख के कैलकुलेट कर लेना। कर लोगे? कोई समस्या बताओ, कोई भी समस्या लग रही हो यहाँ तक तो बताओ, मैं सारे ही मैक्सिमम क्वेश्चन आपको करा दूंगा, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। बस ऐसे ही पूरा लेक्चर आप मन से देखते रहिए, सारी चीज़ें आपको क्लियरिटी मिल जाएगी। ठीक है, बारहवां क्वेश्चन ही हो गया, एक और करते हैं क्वेश्चन इसी प्रकार का। बीसवां क्वेश्चन है, ये भी प्यारा क्वेश्चन है, इसमें चार घटनाओं की बात हो रही है। इसके बाद ये ये भी बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन, ये दो क्वेश्चन और कर लेते हैं तो और अच्छे से क्लियरिटी मिल जाएगी। ये लॉन्ग क्वेश्चन है, ये सारे लॉन्ग हैं, ये ना सोचना ये सब शॉर्ट, ये सब लॉन्ग में पूछे जाएंगे, ये सारे क्वेश्चंस लॉन्ग में ही आएगा। बस ये अपनी बात है कि कौन सा क्वेश्चन किस प्रकार का क्वेश्चन आ जाए, बस इन क्वेश्चंस को लगा लेंगे तो अपने को सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, देखो कह रहा है एक डॉक्टर को एक रोगी को देखने आना है, ठीक। पहले के अनुभवों से यह माना जाता है, पहले जो अनुभव किए गए, एक्सपीरियंस किया गया, कि उसका ट्रेन, बस या स्कूटर से या किसी अन्य वाहन से आने की प्रायिकताएं हमें दी गई हैं। यदि वह ट्रेन, बस या स्कूटर से आता है तो उससे देर से आने की प्रायिकताएं भी हमें दी गई, एक बटे चार, एक बटे तीन या एक बटे बारह, परंतु किसी अन्य वाहन से आने पर उसे देर नहीं होती है। अच्छा, ट्रेन, बस, स्कूटर या किसी अन्य वाहन से, चार चीजों से वो आता है। ट्रेन, बस या स्कूटर से आता है तो उसको लेट होने के चांसेस ज्यादा है, ठीक। लेकिन अन्य वाहन से कोई आता है, अब ये अन्य वाहन कौन सा ये नहीं पता, उससे उसको देर नहीं होती है, ये बात उसने लिख रखी है, ये बात हमें पता है कि अन्य वाहन से जब आता है तो वह उसे देर नहीं होती है। यदि वह देर से आया, मतलब घटना ए जो दी गई है उसको लिखो पहले, घटना ए, वह देर से आया, ठीक, देर से आया, तो उसके ट्रेन से आने की प्रायिकता क्या है ये हमें बताना है। कह रहा है उसके द्वारा ट्रेन से आया, इवन घटना मान लिया ट्रेन से आया है, वो ट्रेन से आया। अच्छा, ई टू घटना क्या हो गई, इसमें चार तरीकों से वो आ सकता है ना, बस से भी आ सकता है, बस से आया। ई थ्री घटना क्या हो सकती है, वो स्कूटर से आया हो। ई फोर घटना क्या होगी कि अन्य वाहन से आया, क्योंकि चार चीजों से आ रही तो चारों लिख लो, अन्य वाहन से आया। वैसे अन्य वाहन से वो लेट तो नहीं आता, लेकिन लिख लेते हैं, अब यहाँ की क्लियरिटी मिल जाएगी उसे, अन्य वाहन से आया, ठीक, यहां तक बात क्लियर, वाहन, ठीक। अब देखो प्रायिकता हमसे पूछ रहा है कि वह ट्रेन से आया है, जबकि ये हमें पता है कि वह देर से आया है। वह देर से आया, उसके ट्रेन से आने की प्रायिकता क्या है, तो इसको फार्मूला तो पहले लिख ही लो, बाकी तो आपको पता ही है क्या करना है। बहुत ज्यादा है प्रायिकता है, चलो आ जाएंगी सारी, थोड़ा छोटा छोटा लिख देते हैं जिससे अच्छे से आ जाए। पी ई वन, पी ए बटे E one, P E two, P A बटे E two, P E three, P A बटे E three, P A four, E four, P A बटे ई फोर लिखते हैं। देखो पी ई वन, ई वन घटना क्या कह रही है कि वह ट्रेन से आया, ठीक, तो ट्रेन से आने की प्रायिकता, जो सब प्रायिकता हमें डायरेक्टली दी गई है, तो ट्रेन से आने की प्रायिकता दी गई है तीन बटे दस। कह रहा है वह ट्रेन से आया, उसके देर आने की प्रायिकता, देखो ई वन घटना घटित हो चुकी है कि ट्रेन से आया है और उसके देर आने की प्रायिकता, तो जब वह ट्रेन बस या स्कूटर से आता है तो उसको देर आने की प्रायिकता कम से एक बटे चार, मतलब एक बटे चार है, सब कुछ दिया हुआ है, आसान है वैसे क्वेश्चन। पी ई वन यही हमारे पास हो जाएगा तीन बटे दस गुणे एक बटे चार। पी ई टू कैसे आया, वह बस से आया, बस से आने की प्रायिकता एक बटे पांच और देर से आने की प्रायिकता एक बटे तीन, ठीक, क्योंकि बस से आया और देर से आया तो ये एक बटे तीन। पी ई थ्री प्रायिकता एक बटे दस और फिर वह देर से आया तो किससे आया है, स्कूटर से आया है, एक बटे दस हो गई प्रायिकता और उससे देर आने की प्रायिकता एक बटे बारह हो गई, प्लस पी ई फोर मतलब कि काय से आया, अन्य वाहन से आया, उसकी प्रायिकता दो बटे पांच। लेकिन जब वह अन्य वाहन से आता है, अन्य वाहन से आता है और एक घटना उसके देर से आने की प्रायिकता क्या होगी, क्योंकि वह जब अन्य वाहन से आता है तो वह कभी देर से नहीं आता है, मतलब उसकी प्रायिकता तो अगर देखी जाए तो क्या होगी, जब वह अन्य वाहन से आता है तो उसको कभी देर नहीं होती। वो कह रहा है अन्य वाहन से आने की प्रायिकता जबकि वह देर से आया हो उसकी प्रायिकता शून्य, क्योंकि ऐसा कभी नहीं होता, अनिश्चित घटना शून्य आता है। तो बस यही इतनी बात थी, आंसर हो जाएगा, कैलकुलेट कर लेना, आंसर आ जाएगा, ठीक, क्योंकि यहाँ लिखा ना किसी अन्य वाहन से उस से आने पर उसे देर नहीं होती, कोई देर नहीं होती, टाइम से आ जाता है। कैलकुलेट कर लेना, आंसर आ जाएगा। सिंपल था, बस चार घटनाएं थी, कुछ थोड़ा बड़ा बनाने की कोशिश की थी, बाकी क्वेश्चन आसान दे रखा था, सब चीजें डायरेक्टली दे रखी थी उसने, ऐसा कुछ घुमाया नहीं था इस क्वेश्चन में। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। ये आज का अंतिम क्वेश्चन है, इसके बाद क्लास फिनिश करेंगे। तो थोड़ी सी लंबी थी क्लास, मतलब इतना लंबी भी नहीं थी, फिर भी काफ़ी टाइम से निपट गई। अगर दो प्रश्नावली है कम ना होती, क्योंकि इसके बाद भी दो प्रश्नावली प्रश्नावली थी पहले, अब तो कम हो गई। तो लेक्चर अप्रॉक्स दो ढाई घंटे का रहने वाला है, ढाई घंटे के अप्रॉक्स। तो सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी। मैंने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिए, ये अंतिम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इसको और देख लेते हैं, समझ लेते हैं, फिर कर चलते हैं आगे, ठीक है। कह रहा है किसी विशेष रोग को सही निदान के लिए रक्त की जांच निन्यानवे परसेंट असरदार है। ठीक, देखो बात समझो, इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से पढ़ना। देखो कह रहा है किसी विशेष रोग को सही निदान की रक्त जांच जो होती है वो 99% असरदार होती है। अच्छा, कोई एक रोग होता है और रोग की जब रक्त की जांच की जाती है, उस रोग में रोगी मान लो गया और उसने रक्त की जांच कराई तो 99% असरदार, मतलब कि सही रिजल्ट देता है, 99% रक्त की जांच सही आती है। कहने का मतलब ये, जब वह वास्तव में रोगी उस रोग से ग्रस्त होता है, किंतु जीरो दशमलव पांच बार, पांच परसेंट बार किसी स्वस्थ व्यक्ति को रक्त जांच करने पर निदान गलत रिपोर्ट देता है। अच्छा, कह रहे जब वह वास्तव जब मतलब ये ऊपर वाली घटना दी गई थी कि कोई विशेष रोग की सही निदान के लिए 99% असरदार होती है जब वास्तव में रोगी रोग से ग्रस्त होता है। मतलब कोई रोगी अगर, बात समझो क्या हो रहा है कि कोई रोगी अगर जाता है और रोगी अगर हॉस्पिटल में गया और उसने रक्त की अपनी जांच कराई, तो जब वह रोगी अपने रोग की जांच कराता है तो 99% चांस होता है कि रोग जो जांच उसने कराई वो जांच का रिजल्ट असरदार, मतलब सही रिजल्ट आया हो, ठीक। मतलब 99% सही रिजल्ट देता है, 1% में वो गलत रिजल्ट दे देता है। अगर रोगी को 1% गलत रिजल्ट देगा तो क्या गलत रिजल्ट देगा? 99% में तो वो यह पता लगा लेता है रक्त से, क्योंकि रोगी व्यक्ति गया है, 99% रोगी व्यक्ति का पता कर लेता है जब रक्त की जांच करके 99% चांस रहते हैं कि उसने सही जांच करी कि हाँ ये व्यक्ति रोगी था। 1% गलत चांस का मतलब क्या है कि उसने ये बता दिया कि ये रोगी रोगी नहीं है, मतलब स्वस्थ है ये व्यक्ति, ठीक। 1% वो केस होगा इसके साथ में, मैं भी लिखूंगा, अभी क्लियरिटी मिल जाएगी उससे। किंतु जीरो पांच पांच जीरो पांच जीरो दशमलव पांच परसेंट बार किसी स्वस्थ व्यक्ति की रक्त जांच करने पर निदान गलत देता है। ऐसे ही कोई अगर स्वस्थ स्वस्थ व्यक्ति जाता है, हेल्दी व्यक्ति अपना पहुंचता है, जो जिसको कोई बीमारी नहीं वो पहुंचता है और उसने रक्त की जांच कराई तो 0.5% में वो गलत रिपोर्ट देता है। गलत रिपोर्ट देने का मतलब क्या है? स्वस्थ व्यक्ति अगर जांच कराता है और उसे गलत रिपोर्ट मिलती है, मतलब कि उसको यह कह दिया जाता है कि वह व्यक्ति बीमार है। जबकि 99.5% चांस में उसको सही रिजल्ट मिलती है, क्योंकि 0.5% केवल गलत मिल रही, मतलब 99.5% पर उसे एक सही मिलता है कि नहीं ये व्यक्ति स्वस्थ है, लेकिन 0.5% में कह देता है कि वह रोगी है, गलत रिजल्ट दे देता है। यदि किसी जन समुदाय में 0.1% लोग उस रोग से ग्रस्त हैं, ठीक, तो वह प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि कोई यादृच्छिक चुना गया व्यक्ति उस रोग से ग्रस्त होगा यदि उसके रक्त की जांच में यह बताया गया कि वह उसे कि वह उसे एक यह रोगी है, मतलब सिंपल सी बात है कि वह एक रोगी है। देखो क्या हो रहा है, पहले बात मैं लिखता हूं, ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। ऐसा एक क्वेश्चन और दिया गया है, ये उदाहरण है, ऐसे एग्जाम्पल में भी दिया गया। एग्जाम्पल मैं चाहूंगा कि तुम लोग एक बार लगाओ, उसको लग जाएगा। इसको पहले समझ लो हो क्या रहा है। हमारे पास दो प्रकार के व्यक्ति हैं, एक तो रोगी व्यक्ति जा रहा है जांच कराने के लिए, एक स्वस्थ व्यक्ति जा रहा है। जब रोगी व्यक्ति जाता है तो कह रहा है कि 99% में रक्त जांच सही रक्त जांच होती है, सही रिजल्ट मिलता है उसको। सही रिजल्ट का मतलब यहां पर समझ रहे हो ना, सही रिजल्ट का मतलब यहां पर यह है कि जब रोगी जांच कराने गया तो उसे सही में यह बताया गया, नहीं उसको यह सही में पता चला कि जो उस मतलब उसने जांच कराई है वो सही जांच कराई है, सही रिपोर्ट मिलती है, रिजल्ट छोड़ इसको रिपोर्ट बोलो, सही रिपोर्ट उसे मिलती है 99% केस में कि वह रोगी था। मतलब 1% में ऐसा हो जाता है, 1% क्या हो जाता है कि उसे गलत रिपोर्ट मिलती है।
गलत रिपोर्ट। ठीक, जब स्वस्थ व्यक्ति जाता है तो क्या होता है, जब ये स्वस्थ व्यक्ति गया तो किस कह रहा है जीरो दशमलव पांच प्रतिशत उसे गलत रिपोर्ट मिलती है, जीरो दशमलव पांच प्रतिशत गलत रिपोर्ट मिलती है और निन्यानवे दशमलव पांच परसेंट सही मिलेगी। इसका मतलब यही हुआ, ये दिया नहीं गया, यह बाय डिफॉल्ट दिया है, सही रिपोर्ट मिलेगी। ठीक, ये बात तो हमने यहां से इतनी बातें तो हमने पता करा ली जो हमें क्वेश्चन में गिवन था उसके अनुसार। ठीक, अब यहां से बात समझो, कह रहा है उस जन समुदाय में जीरो दशमलव एक परसेंट लोग रोग से ग्रस्त हैं, मतलब जो रोगी व्यक्ति हैं वो ज्यादा नहीं है, जीरो दशमलव एक प्रतिशत लोग रोग से ग्रस्त हैं, मतलब कि निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत लोग जो हैं वो स्वस्थ हैं। कह रहा है ना कि उस जन समुदाय में जीरो दशमलव एक परसेंट लोग कैसे हैं, रोगी हैं, तो मतलब यही हो गया कि निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत लोग कैसे हैं, सही है। अब घटनाएं लिखते हैं जो घटनाएं हमें दी गई हैं, इसको ऐसा करते हैं, थोड़ा सा छोटा करते हैं, इसको नीचे ले, ठीक। घटना ए लिख रहे हैं जो घटना हमें ज्ञात है, घटना ए, क्वेश्चन पढ़ो, क्या घटना ए है जो हमें ज्ञात है। कह रहा है तो क्या प्रायिकता है कि कोई यादृच्छिक चुना गया व्यक्ति उस रोग से ग्रस्त होगा यदि उसके रक्तचाप में यह बताया गया कि उसे रोग है। मतलब क्या है, एक घटना ये होगी कि रक्त जांच में हमने ये बता दिया कि यह रोगी व्यक्ति रोगी है, मतलब घटना ए हमारे पास क्या है कि व्यक्ति रोगी है, ये हमें बात पता है, जांच के माध्यम से हमें पता है, जांच से ये तो लिखा है कि उसके रक्त की जांच में, जांच में यह बताया गया, गया कि व्यक्ति रोगी है। ये बात घटना ए है। इवन घटना क्या है, हमें प्रायिकता जिसकी निकालनी है, किसकी निकालनी है कि कोई यादृच्छिक चुना गया व्यक्ति उस रोग से ग्रस्त है, कि रो, जो व्यक्ति है वो रोग से ग्रस्त है, व्यक्ति रोग से ग्रस्त है। और ई टू घटना क्या होगी, व्यक्ति स्वस्थ है। दूसरी घटना तो बची यही कि व्यक्ति स्वस्थ है। मैं लिखता हूं पी ई वन बटे ए बराबर P E one P A बटे E one P E one P A बटे E one plus P E two P A बटे ई टू।
मैं लिख रहा हूं पी ई वन का मतलब, अच्छा यहां पर क्या है, पी ई वन का मतलब यह है कि व्यक्ति रोग से ग्रस्त है। व्यक्ति रोग से ग्रस्त कितने, इसने लिखा था जन्म समुदाय में 0.1% रोग, ये ये लोग जो थे वो रोग से ग्रस्त थे। तो रोग से ग्रस्त 0.1% है, परसेंट है तो इसे 100 से भाग करोगे तो 0.001 आ जाएगा, ठीक, क्योंकि परसेंट में दी गई है प्रायिकता। परसेंट को जब हम 0.1 है तो इसको 100 से तुम भाग करोगे तो 0.001 हो जाएगी, ठीक, दो जीरो के बाद, तो इसलिए 0.001 लिख लिया। अब कह रहा है कि E1 घटना घटित हो चुकी है, ए घटना की घटित होने की प्रायिकता, मतलब ये बात हमें पता है कि व्यक्ति रोग से ग्रस्त है। अब एक घटना की जांच में भी यही पता हो कि व्यक्ति रोगी है, हमें यह बात तो पता है कि व्यक्ति रोगी है, तो व्यक्ति रोगी है तो कहां पर आ जाओगे, इस पहले वाले चार्ट पे। ये बनाना बहुत इंपॉर्टेंट, अगर ये बनाओगे नहीं, ऐसे लिखोगे नहीं, तो हमें नहीं लगता है कि क्वेश्चन इतनी आसानी से हो जाएगा कि आप डायरेक्टली समझ पाओ। इसने कह दिया कि व्यक्ति रोग से ग्रस्त है, E1 घटना है, तो E1 घटना घटित हो चुकी है कि व्यक्ति रोग से ग्रस्त है, तो यहां पर आगे, क्योंकि यहां पर तो स्वस्थ व्यक्ति है, यहां पर रोगी है। अब कह रहा है कि जांच में भी यही पता चला हो कि व्यक्ति रोगी है, तो जांच में भी पता चला हो व्यक्ति रोगी है तो उसमें सही केस पता हो, मतलब 99% हमें पता चला कि व्यक्ति रोगी था, सही था, ये बात रिपोर्ट सही दी इसने। तो 99% ऐसे केस हैं जहां पर हमें यह भी पता चल जाता है कि व्यक्ति रोग से ग्रस्त था और उसकी सही रिपोर्ट आई, यही बात तो हो गई। तो ऐसे ही हम यहां पर क्या लिखेंगे, यहां पे डायरेक्टली आप पुट करोगे वैल्यू, तो ये हमारे पास कितनी हो जाएगी, 99% है, इसको भी परसेंट से उसमें लिख लेते हैं, तो 0.99, ये बात तो ऐसी आ जाएगी 0.001 गुणे 0.99 प्लस, अब आओ P E two, P E two का मतलब क्या है, व्यक्ति स्वस्थ है, तो स्वस्थ होने की प्रायिकता 99.9, तो यहां से कितनी आ जाएगी, 99.9% क्या होता है कि व्यक्ति हमारे पास स्वस्थ होता है, तो 0.3 बार 9 हो जाएगा, 9 9 9 गुणे। अब कह रहा है कि अगर पी ई टू बटे ए, मतलब ये बात है कि व्यक्ति स्वस्थ है और फिर एक घटना की घटित होने की प्रायिकता, व्यक्ति तो हमारे पास स्वस्थ है लेकिन जांच में यह बताया गया हो कि व्यक्ति रोगी है, तो मतलब यह है कि जांच में गलत रिपोर्ट आई हो, स्वस्थ व्यक्ति है लेकिन जांच में उसे गलत रिपोर्ट मिली, मतलब 0.5 उसकी प्रायिकता दी गई, तो जीरो दशमलव कितनी है, 5 है ना, तो 0.05 ये इसकी प्रायिकता हो जाएगी। ठीक, थोड़ा सा इधर शिफ्ट कर लेते हैं। क्वेश्चन ऐसा कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा समझने की जरूरत है, बाकी तुम लोग कर लोगे। आगे कैलकुलेट कर लेना, आंसर आ जाएगा, यही है आंसर, इसको कैलकुलेट कर लेना, आंसर आ जाएगा। समझ गए, कोई दिक्कत तो नहीं? मैं इस क्वेश्चन को एक बार रिपीट कर देता हूँ, प्यारा क्वेश्चन था, ये आंसर हो गया।
देखो ऐसा हो रहा था क्वेश्चन में कि हमारे पास अस्पताल में दो प्रकार के लोग जा रहे हैं, एक तो रोगी है, एक स्वस्थ है। स्वस्थ वाला भी जांच कराने जा रहा है कि उसे हो सकता है उसे ये लग रहा हो कि हमारे पास कि वो गया जांच कराने और हो सकता है कि उसको कोई बीमारी हो, उसे थोड़ा ये लगे कि नहीं जांच करा लें पता चल जाए, नहीं इसे ब्लड जांच करा लेते हैं, ब्लड रिपोर्ट ले लेते हैं कि सही चल रहा है सब कुछ नहीं। तो एक रोगी व्यक्ति है, एक स्वस्थ व्यक्ति है। जब रोगी व्यक्ति जाता है जांच कराने, ठीक, तो रोगी व्यक्ति जब जांच कराने पहुंचता है तो उसकी निन्यानवे परसेंट रिपोर्ट सही आती है। निन्यानवे परसेंट सही आती रिपोर्ट मतलब क्या है कि जब रोगी ने जांच कराई तो उसे उसकी बीमारी का पता चले, क्योंकि पहले से रोगी व्यक्ति गया था तो उसकी बीमारी का उसे पता चल जाना ही उसकी सही रिपोर्ट है। और एक परसेंट में गलत रिपोर्ट आना कि रोगी व्यक्ति गया और उसको बोल दिया गया नहीं तुम बेटा सही हो, तुम कोई दिक्कत नहीं, गलत रिपोर्ट उसकी आ गई। जब सही व्यक्ति जाता है तो जीरो दशमलव पांच परसेंट में उसे गलत रिपोर्ट मिलती है। सही व्यक्ति गया और उसे यह बोल दिया गया जीरो दशमलव पांच परसेंट केस में कि तुम बीमार हो यार, तुम्हारी रिपोर्ट सही नहीं है। लेकिन निन्यानवे दशमलव पांच परसेंट में सही बताया गया कि तुम सही हो बेटा, तुम कोई दिक्कत नहीं, तुम स्वस्थ हो एकदम निन्यानवे दशमलव पांच परसेंट। रोगी व्यक्ति जो किसी मोहल्ले में रहते हैं, किसी प्रॉपर मोहल्ले के लोग जा रहे हैं, उस मोहल्ले में जो रोगी व्यक्ति रहते हैं वो जीरो दशमलव एक प्रतिशत लोग केवल रहते हैं। निन्यानवे दशमलव नाइन परसेंट लोग स्वस्थ वहां रह रहे हैं, मतलब मैक्सिमम लोग स्वस्थ रह रहे हैं, निन्यानवे परसेंट नाइन लोग तो स्वस्थ हैं, जीरो परसेंट एक परसेंट लोग रोगी हैं। अब क्या हुआ, उन दो मतलब उस मोहल्ले से एक व्यक्ति चुना गया और व्यक्ति चुना गया तो यह बात पता है कि उसकी जांच में, उसकी जांच से चुना गया, उसकी जांचें सब सारी जांचें रखी तो उनमें से एक जांच उठाई गई और जो जांच उठाई गई तो एक प्रकार से एक व्यक्ति चुना गया और जांच उठाने पर उसमें देखा गया कि व्यक्ति की जो हमारे पास रिपोर्ट है उसमें व्यक्ति कैसा है, व्यक्ति रोगी है। जांच से यह पता है कि यह व्यक्ति रोगी है। वो हो सकता है स्वस्थ भी हो, वो हो सकता है रोगी भी हो, क्योंकि स्वस्थ में भी गलत रिपोर्ट आ रही मतलब वो रोगी हो सकता है, और रोगी में भी सही रिपोर्ट आ रही मतलब कि वो रोगी हो सकता है। ठीक, तो जो जांच उठाई गई तो एक घटना में पता थी कि वह रोगी है। अब कह रहा है उसकी प्रायिकता क्या है कि जो हमारे पास चुना गया व्यक्ति है वो रोगी भी है, मतलब जांच जो उठाई है वो तुमने सही जांच उठाई है, वो रोगी भी है। ठीक, तो ई वन घटना हमारे पास हो गई व्यक्ति रोग से ग्रसित है, और ई टू हो गई कि व्यक्ति नहीं हमारे पास ग्रस्त नहीं है, मतलब स्वस्थ व्यक्ति है, और जांच में यह बताया गया कि व्यक्ति रोगी था। ठीक, फिर हमने फार्मूला रखा, आंसर आ जाएगा। अब आप जो बातें मैंने बोली है इन बातों के आधार पर तुम पढ़ोगे तो आपको ये सारी वैल्यू समझ में आ जाएंगी। ये वैल्यू यहाँ पर ही सारी रखी हुई है, समझ गए ना। स्वस्थ रिपोर्ट का मतलब क्या है, ये रिपोर्ट पढ़ने का मतलब क्या है। ठीक है, यहां तक बात सबको क्लियर। यही था तक हमारे पास आज का One Shot क्लास हम लोग फिनिश कर रहे हैं। हम लोगों ने probability class 12th के सारे One Shot फिनिश कर लिए भाई, ट्वेल्थ के सारे सारे फिनिश हो गए भाई।
है। तो सभी को एक बार मैं ऑल द बेस्ट बोल देता हूँ कि जिसका भी जो एग्ज़ाम है, कुछ बिहार बोर्ड से हैं तो उनके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि उनका एग्ज़ाम अभी है, तो सभी को ऑल द बेस्ट मैं बोल देता हूँ कि बहुत प्रॉपर, बहुत अच्छे से, जिसको भी किसी भी चैप्टर में डाउट हो आप एक बार ये सारे One Shot जरूर कंप्लीट कर लेना। इसी चैनल पे सारे One Shot आपको अवेलेबल मिल जाएंगे। टेंथ के भी One Shot अवेलेबल हैं, लेकिन ट्वेल्थ आप लोग ट्वेल्थ में हैं तो आप लोग ट्वेल्थ के सारे One Shot यहाँ से आपको मिल जाएंगे। तो ट्वेल्थ के आप जो भी चैप्टर में आपको डाउट हो एक बार उनका One Shot देखिए कैसे करना है इनको, दस बारह दिन में कैसे तैयारी होती है। देखो दस बारह दिन में कोई ऐसा नहीं होता कि सब कुछ पढ़ लेता है, दस बारह दिन की ही ये तैयारी होती है कि वो क्या करता है कि पूरा One Shot एक दो घंटे में पूरा One Shot चैप्टर, उस चैप्टर में उसे डाउट लगता है कि नहीं प्रायिकता चैप्टर ऐसा है सर, इसमें हमें थोड़ा डाउट लग रहा है, इसमें थोड़ा भी कम कॉन्फिडेंस है। कम कॉन्फिडेंस का मतलब होना है कि इसमें हमें इतनी अच्छी पकड़ नहीं लग रही। तो आप पूरा One Shot आपने कवर किया, साथ पहले पूरा One Shot देख डालिए, पूरा देख डालिए मन से शिद्दत से, जो जो क्वेश्चन लगाए एक एक क्वेश्चन डिट्टो लगाइए और उनको समझ लीजिए, बाई कॉन्सेप्ट समझ लीजिए। फिर आप अपने मन से कुछ क्वेश्चंस उठाइए, जो बुक के मैंने सारे तो नहीं लगवाए होंगे, कुछ क्वेश्चन छूट गए होंगे, या आपके पास कोई डिफरेंट बुक है, या कोई अनसॉल्व आपने रखा है, या कोई आपके पास PYQs की बुक रखी है, पुराने क्वेश्चन पेपर की बुक रखी है, आप कोई भी उठाइए और फिर आप क्वेश्चन लगाना उनसे स्टार्ट करिए। तो आपको लगेगा कि नहीं कि हाँ कॉन्फिडेंस आ गया है। और कोई ऐसी चीज़ नहीं होगी जो किसी भी चैप्टर में मैंने मिस करी होगी कि सर ये कॉन्सेप्ट आपने नहीं बताया, इसका क्वेश्चन ये पिछले साल पूछा गया था या उसके पिछले साल पूछा गया था या अनसॉल्व में दिया गया है या यहाँ पे दिया गया। सारे कॉन्सेप्ट कवर हैं बोर्ड के हिसाब से आपके, ठीक है। स्टेट बोर्ड का जो भी एग्जाम आप किसी बोर्ड से पढ़ते हो, अब यूपी से, एमपी से, बिहार से, राजस्थान से, छत्तीसगढ़, किसी बोर्ड से पढ़ते हो, उसके लिए नहीं परेशान होना। मैंने इसी प्रकार का One Shot ये सारे डिजाइन किए कि जाकि सारे बोर्ड्स की यहाँ पे probability कवर हो जाए, ठीक है। और बाकी जो हमारी लाइव क्लासेस चल रही हैं वहाँ हम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर ही रहे हैं लगातार, एमसीक्यू टाइप, लॉन्ग क्वेश्चन, जो भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन हमें मिल जाते हैं कि ये चीज़ अभी थोड़ी मिस हो गई है, इस क्वेश्चन का और टॉपिक इसका करा दिया जाए, वो मैं लाइव में आपको करा ही रहा हूँ, ठीक है। तो सभी लोग मन से One Shots कंप्लीट कर लो, कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि कैसा लगा आपको One Shot. मिलते हैं लाइव क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।